अस्सलाम वालेकुम, आपके अपने चैनल kahaniinn में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं एक Complete Novel के साथ हाजिर खिदमत हूँ जिसका नाम है Yeh Hansta Hua Mausam। इसके राइटर हैं Rashida Riffat। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। मोबाइल फोन पर क्या चिंघाड़ता हुआ अलार्म सेट किया था सवेरा साहबा ने। अलार्म बजने पर माहा की आंख खुली थी। उसने बेड पर अपने साथ घोड़े गधे बेच कर सोती सवेरा का शाना पकड़कर झिंझोड़ा। सवेरा की बच्ची, तुम्हारा सेट किया हुआ अलार्म बज रहा है, उठ जाओ। और वो सवेरा ही क्या जो इरादा बांधने और अलार्म लगने के बावजूद इतनी सवेरे उठ सकती। करवट बदलकर फिर सो गई। माहा ने उसे कहरबार निगाहों से घूरा, फिर हाथ बढ़ाकर उसके सिरहाने पड़ा मोबाइल उठाकर ऑफ कर दिया। तकिए पर सर रखकर उसने दोबारा सोने की कोशिश की, लेकिन पांच दस मिनट तक करवटें बदल कर आखिर उठ ही गई। बीस मिनट बाद वो दोबारा सोने की कोशिश कर रही थी। दिल को इत्मीनान था कि आज फजर की नमाज अदा कर ली है, बाकी चार नमाजें तो वो और सवेरा बाकायदगी से पढ़ती थी। बस फजर के वक्त कमबख्त शैतान खूब वरगलाता था और फिर सुबह उठकर बीबी जान की खुशमगी निगाहों का सामना भी जरूर करना पड़ता था। बीबी जान का ख्याल आया तो सोचा कि एक चक्कर उनके कमरे के सामने लगाकर अपना जागना रजिस्टर करवा दिया जाए। माहा ने दोबारा दुपट्टा नमाज के स्टाइल में बांधा, फिर बेडरूम से बाहर निकली। बीबी जान के कमरे का दरवाजा खुला था और वो अपनी तस्बीह हाथ में लिए बैठी थी। हस्बे तवक्का उसे गुजरता देखा तो आवाज देकर बुलाया, सुबह बखैर बीबी जान। उसने उन्हें अदब से मुखातिब किया। खैरियत तो है, आज इतनी सुबह कैसे उठ गई? नमाज के लिए उठी थी, नमाज पढ़कर प्यास लगी, फ्रिज में से ठंडे पानी की बोतल लेने जा रही थी, उसने वजाहत दी। अच्छा, उठ गई हो तो चाय बना लो। बीबी जान के कहने पर माहा उस घड़ी को कोसने लगी जब उसने बीबी जान के सामने से गुजरने का फैसला किया था। कुछ नींद तो उनकी शक्ल देखकर उड़ गई थी और बाकी चाय बनाकर उड़ जानी थी। दो कप चाय और ज्यादा देर मत लगाना। बीबी जान की बात सुनकर वो फिर मुड़ी थी। मेरा इतनी सुबह चाय पीने का मूड नहीं है, मैंने नमाज पढ़कर दोबारा सोना था, आपको बनाकर ला देती हूँ, उसने उन्हें रसानियत से आगाह किया। तुम्हारा ख्याल है कि मैं सुबह सवेरे तुम्हें अपने साथ चाय पीने का शर्फ बख्श रही हूँ? बीबी जान ने जैसे मजाक उड़ाया, या कम से कम उसे तो ऐसा ही लगा। वैसे तो वो मुस्कुरा रही थी।
फिर इकट्ठे दो कप चाय खुद ही पिएंगी क्या? उसने चिढ़कर पूछा। बीबी जान फिर मुस्कुरा दी, लेकिन वो उसे नहीं देख रही थी। उनकी निगाहों का महवर कोई और था। माहा उनकी निगाहों का ताकुब करते हुए पलटी और दरवाजे में इस्तादा मुगीस को देखकर हैरान रह गई थी। मुगीस भाई, आप कब आए? कोफ्त पर खुशी ने गलबा पा लिया था। कितने दिनों बाद मुगीस की आमद हुई थी। अभी कुछ देर पहले ही पहुंचा हूँ। बैग रखा, फिर मस्जिद चला गया। हरगिज अंदाजा न था कि इतने सवेरे तुमसे मुलाकात हो जाएगी। मुगीस ने प्यार से उसका सर थपथपाया था। फुप्पो को क्यों साथ नहीं लाए? और निदा, सारा, तलहा कैसे हैं सब? निदा के तो प्रैक्टिकल्स भी खत्म हो गए। कम अज कम उसे तो साथ ले आते और अपनी आमद की कोई इतला भी नहीं दी। मुझे पहले पता होता तो इस निदा की बच्ची से कहती, माहा, चाय का कहा था तुमसे, बातें बाद में कर लेना। बीबी जान ने टोका तो वो मुंह बनाकर चुप हो गई। चाय नहीं, नाश्ता, बहुत जोरों की भूख लगी है बीबी जान, मुगीस ने बेतकल्लुफी से फरमाइश की थी। नाश्ता? फरमाइश बीबी जान से हुई थी। होश माहा बीबी के उड़े। इस घर में नाश्ते का कोई खास रिवाज न था। सवेरा तो वजन बढ़ने के खौफ से नाश्ता करती ही ना थी। माहा ब्रेड जैम और दूध के ग्लास से काम चला लेती थी। दो हफ्ते बाद डैड घर आते तब नाश्ते पर खूब एहतमाम होता था, लेकिन ये एहतमाम रहमत बुआ करती थी। डैडी देर से सोकर उठते थे। रहमत बुआ तब तक आ चुकी होती थी, बल्कि जिन दिनों डैडी आए हुए होते वो जल्दी आ जाती थी। रोजाना बीबी जान का नाश्ता भी रहमत बुआ के आने के बाद बनता था। हालांकि बीबी जान नाश्ते में सिर्फ एक चपाती ही लेती थी। सवेरा कॉलेज जाने से पहले बारहा उनकी चपाती पकाने की पेशकश कर चुकी थी। इतने सवेरे उठती हैं आप और इतनी देर में नाश्ता करती हैं। टेढ़ी मेढ़ी सही एक चपाती तो मैं भी आपको डालकर दे सकती हूँ। रोटी का गोल होना इतना भी जरूरी नहीं बीबी जान। रोटी का गोल होना हरगिज भी बहुत जरूरी नहीं बेटी जान, लेकिन साफ सुथरे हाथों से रोटी का पकना उतना ही जरूरी है। इन जंगलियों जैसे बढ़े हुए नाखूनों से पेड़ा बनाओगी, फिर इन्हीं हाथों से तवे पर रोटी डालोगी। तुम्हारे ख्याल में ऐसी रोटी मेरे हलक से उतर सकती है? इतनी तेज आंच पर जब तवे पर रोटी डाली जाती है ना बीबी जान, तो सारे जरासीम मर जाते हैं। सवेरा की बेचारी सी शक्ल देखकर माहा को बहन पर तरस आ जाता और वो फौरन उसकी मदद को आती। मुझे मुर्दा जरासीम खाने में भी कोई दिलचस्पी नहीं। जाओ, मेरा सर ना खाओ, जाकर अपने कॉलेज की तैयारी करो। बीबी जान बेजारी से कहती, तुम निहार मुंह बीबी जान का सर क्यों खाती हो? कमरे में आकर माहा बहन पर बिगड़ती।
वो हमारी दादी है माहा, सवेरा जैसे उसे याद दिलाती। सौतेली दादी, माहा मुंह बनाती। सवेरा उसे काट खाने वाली निगाहों से घूरती, गोया कह रही हो शर्म से डूब मरो। हाँ, लेकिन मुझे अपनी सगी दादी से भी बढ़कर प्यारी हैं। माहा झट अपनी पोजीशन क्लियर करती। बीबी जान का वजूद हमारे लिए छतनार दरख्त की मानंद है माहा, वरना सोचो अगर हमें सौतेली दादी के बजाय अपनी सौतेली माँ के साथ जिंदगी गुजारनी पड़ती तो क्या बनता हमारा। आलू का भरता, माहा जैसे झुरझुरी लेकर कहती। अब ये आलू कहाँ से आ गया? सवेरा बहन को घूरती। डैडी के किचन से। नौशाबा आंटी को आलूओं से कितना शगफ है, भूल गई क्या? नाश्ते से लेकर रात के खाने तक हर डिश में आलू जरूर ही शामिल होते हैं। तुम बात को कहाँ से कहाँ ले जाती हो? सवेरा चिढ़ जाती और वो वाकई बात को कहाँ से कहाँ ले जाती थी। मुगीस भाई नाश्ते की फरमाइश किए बैठे थे। बीबी जान तंजिया निगाहों से उसके चेहरे के तासुरात मुलाहिजा कर रही थी और वो जाने क्या कुछ सोचे जा रही थी। मैं आपको नाश्ता करवा सकती हूँ मुगीस भाई, अगर आपका नाश्ता उबले हुए अंडे, दूध के ग्लास या सेंके हुए टोस्ट और ऑमलेट पर मुश्तमिल हो, लेकिन जैसा हैवी नाश्ता आप करना पसंद करते हैं वो तो मैं कयामत तक नहीं बना सकती, उसने साफ गोई से कहा था। तुम्हारी शादी के लिए मैं कयामत तक इंतजार नहीं करूंगी, इससे पहले कुछ घरदारी सीख लो तो अच्छा है। बीबी जान उसका जवाब सुनकर तिलमिला गई थी। गजब खुदा का, अगले घर जाकर ससुराल वालों के सामने अंडा उबाल कर दूध का ग्लास भरकर रख देंगी। लो जी, हो गया नाश्ता। नाक तो मेरी ही कटेगी ना कि दादी ने कुछ ना सिखाया। उन्हें सख्त ताव चढ़ गया था। अंडा और दूध मुकम्मल गिजा है बीबी जान। वो माहा ही क्या जिस पर बीबी जान की तिलमिलाहट का असर हो जाए। उसने खिलखिलाते हुए उनकी मालूमात में इजाफा किया। मुगीस दोनों दादी पोती की नोक झोंक सुनकर बहुत मुश्किल से मुस्कुराहट जब्त किए बैठा था, मगर जब बात ज्यादा बढ़ती देखी तो सीज फायर करवाए बिना न रह पाया। तुम नाश्ता बनाने की जहमत ना करो माहा, वो जो तुम्हारी सहर खेज आपी हैं अब तक तो यकीनन जाग चुकी होंगी, उनकी मदद ले लो। मुगीस ने तो लहजे को बहुत सरसरी सा बनाकर कहा था, लेकिन माहा ने शरारती अंदाज में उसे देखा। वो मुगीस की नाश्ते की ख्वाहिश का पस मंजर जान चुकी थी। वो जो मेरी सहर खेज आपी है ना मुगीस भाई, उनकी नाइट ड्यूटी थी, वो अभी तक घर नहीं लौटी हैं। उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और ये खबर सुनकर मुगीस की तो जैसे भूख ही उड़ गई। अच्छा, मैं एक दो घंटे की नींद ले लूं, वैसे भी बहुत थकावट हो रही है। रहमत बुआ के हाथ के बने खस्ता करारे पराठों से ही नाश्ता करेंगे। मुगीस ने थके हारे अंदाज में जमाई ली थी। माहा मुस्कुरा दी और बीबी जान ला ताल्लुक से अंदाज में तस्बीह पढ़ने लगी थी।
माहा और सवेरा कॉलेज से घर लौटी तो मुख्तलिफ खानों की इश्तिहा अंगेज खुशबू घर में फैली हुई थी। बच्चियों, आ गई हो तो जल्दी से कपड़े बदल कर दस्तरखान लगाने में मेरी मदद करो। किचन में से रहमत बुआ ने झांक कर उन्हें पुकारा था। अभी आए रहमत बुआ, दोनों ने मुस्तादी से जवाब दिया था और जब दस्तरखान सज गया तो बीबी जान अपने लाडले नवासे के साथ आन मौजूद हुई। रहमत, पुदीने की चटनी नहीं बनाई क्या? बीबी जान ने दस्तरखान पर तायराना निगाह टाल कर पूछा था। ये रही पुदीने की चटनी। उसी लम्हे सवेरा पुदीने की चटनी समेत हाजिर हो गई थी। पुदीने की चटनी की कमी महसूस कर ली आपने बीबी जान, और किसी की कमी का एहसास नहीं हुआ क्या? माहा जो मुगीस की जानिब मुतवज्जा थी और पहले उसकी मुतलाशी निगाहें और फिर उनसे छलकती मायूसी को महसूस कर चुकी थी, बीबी जान को मुखातिब किए बिना न रह पाई। मुगीस ने सर उठाकर माहा को देखा। उस लड़की की जीदारी से वो हमेशा ही मुतासिर होता था। बीबी जान ने अलबत्ता पोती को पशमगी निगाहों से घूरा था। अस्पताल से आकर भूखी प्यासी सो गई होंगी हनिया आपी, लंच के लिए तो बुला लें उन्हें। माहा ने उन्हें मुखातिब किया। बीबी जान की तेवरियों पर बल पड़ गए थे। वो मेहमान नहीं है कि जोहराने पर बाकायदा दावतनामा देकर मदऊ किया जाए। खाने का वक्त है, उसे खुद इस वक्त दस्तरखान पर मौजूद होना चाहिए। और जहां तक ताल्लुक है अस्पताल से वापस आकर सोने, बीबी जान की बात अधूरी ही रह गई थी। अस्सलाम वालेकुम, धीमे से लहजे में सबको सलाम करके दस्तरखान पर बैठने वाली शख्सियत हनिया की ही थी। वालेकुम अस्सलाम, जवाब मुगीस की जानिब से ही आया था, जिसकी आंखें हनिया को देखकर जगमगाने लगी थीं। कैसी हैं डॉक्टर साहबा, हाउस जॉब कैसी चल रही है? मुगीस ने शगुफ्तगी से मुस्कुराते हुए पूछा था। फाइन, आप सुनाएं, घर में सब कैसे हैं? खाला जान, निदा, तलहा वगैरह? हनिया ने भी रस्म निभाई थी। ये और बात कि उसने मुगीस की तरफ देखने से गुरेज किया था। उसकी जज्बे लुटाती निगाहों का सामना करना हनिया के बस की बात न थी। तुमने नोट किया सवेरा, जब दोपहर को मुगीस भाई हनिया आपी को देख रहे थे तो यूं लग रहा था जैसे उनकी आंखों में सौ सौ वॉट के बल्ब जल रहे हों। रात सोते वक्त माहा ने बहन को मुखातिब किया था। मुगीस भाई को जज्बे लुटाने में इतनी फजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए। सौ वॉट के बल्ब के बजाय एनर्जी सेवर से भी तो काम चलाया जा सकता था ना। सवेरा ने कहकर खुद ही अपनी बात का लुत्फ लिया। वो भी कभी कभार माहा की तरह बेतुकी बात कर ही देती थी। तुम्हारे ख्याल में मुगीस भाई और हनिया आपी की लव स्टोरी का क्या अंजाम होगा? बीबी जान अपने लाडले नवासे के साथ हनिया आपी की शादी कर देंगी? माहा को जाने क्या खदशा सताया कि पूछ बैठी।
lovestory तो ना कहो स्टूपिड, बेचारी हनिया आपी तो मुगीस भाई को नजर उठाकर देखती तक नहीं। सवेरा ने हनिया की पोजीशन वाज़ेह की। देखने के लिए मुगीस भाई कम है क्या? मोहब्बत भरी नरम नरम निगाहों से हनिया आपी को देखे चले जाते हैं। बेचारी हनिया आपी तो पलकों की लर्जिश और दिल की धड़कन को संभालने में ही हलकान हुए रहती हैं। माहा ने क्या दुरुस्त नक्शा खींचा था। मेरे ख्याल में तो मुगीस भाई और हनिया आपी की शादी में कोई रुकावट आड़े नहीं आएगी। मुगीस भाई बीबी जान के लाडले नवासे हैं तो हनिया आपी नवासी। फुप्पो भी अपनी भांजी को खूब चाहती हैं। मुनासिब वक्त आने पर दोनों शादी के बंधन में बंध जाएंगे। सवेरा सदा की खुशफहम थी, लेकिन माहा का उससे मुत्तफिक होना जरूरी न था। मुगीस भाई बीबी जान के सौतेले नवासे हैं और हनिया आपी उनकी सगी नवासी। लेकिन बीबी जान को मुगीस भाई से बढ़कर कोई प्यारा नहीं और बेचारी हनिया आपी से तो वो सौतेलों से बढ़कर सुलूक करती हैं। वो हरगिज मुगीस भाई की शादी हनिया आपी से नहीं होने देंगी। ये तुम हर बात में सगे सौतेले की बहस मत छेड़ा करो, मेहरबानी होगी तुम्हारी। सवेरा हस्बे तवक्का चिढ़ गई थी। माहा ने ना इकरार किया ना इनकार, महज हंस पड़ी थी। मौसम के तेवर अचानक बदले थे। दोपहर तक सूरज अपनी ताबनाक शुआएं बिखेर रहा था और दोपहर ढलते ही आसमान पर चार सिमत से घटाएं उमड़ आईं। इतना जबरदस्त मौसम हो रहा है मुगीस भाई, आज तो आपको हमें आउटिंग पर लेकर जाना पड़ेगा। माहा उसे ढूंढती हुई स्टडी रूम तक आई थी। ऐसे खतरनाक मौसम में बीबी जान बाहर निकलने की इजाजत देंगी? मुगीस ने मुस्कुराते हुए सवाल किया। माहा सोच में पड़ गई। सही कह रहे हैं मुगीस भाई, बीबी जान भी बाहर जाने की इजाजत नहीं देंगी और हनिया आपी भी हमारे साथ चलने पर मुश्किल से राजी होंगी। सिर्फ मैं और सवेरा तो क्या खाक एंजॉय करेंगे। उसने मायूसी से गर्दन हिलाई। अगर तुम डॉक्टर साहबा को राजी करो तो मैं बीबी जान से इजाजत ले सकता हूँ। मुगीस बखुशी उसके बिछाए जाल में फंसा था। तो चलें, आप बीबी जान से बात करें और मैं हनिया आपी से। वो खुशी खुशी स्टडी रूम से बाहर जाने लगी, मगर फिर एकदम मुड़ी थी। लेकिन मुगीस भाई, हम बाहर पुरतकल्लुफ डिनर भी करेंगे, उसने याद दिलाया था। Why not, sure. Mughis शगुफ्तगी से मुस्कुराया था। माहा मुस्कुराते हुए पलट गई थी। एक भरपूर शाम गुजार कर और मजे का डिनर करने के बाद रात गए वो घर लौटे थे। माहा ने मौसम एंजॉय किया था, सवेरा ने डिनर और मुगीस ने डॉक्टर साहबा की उठती गिरती पलकों से लुत्फ उठाया था।
वो कामनी सी लड़की महज उसकी नज़रों की तपिश से ही घबरा जाती थी। मुगीस जब भी यहाँ आता, दिल में ठान कर आता कि इस बार ना सिर्फ़ वो हनिया को हाल दिल सुनाएगा, बल्कि उसकी राय और रजामंदी भी मालूम करके रहेगा। दिल को ये यकीन तो था कि मोहब्बत के इस सफ़र में वो अकेला नहीं है, लेकिन दिमाग अपनी पूरी तसल्ली के लिए हनिया का जबानी इकरार भी सुनना चाहता था। वो बिज़नेस के झमेलों से थोड़ी सी फुर्सत पाते ही डेढ़ दो महीने बाद यहाँ भागा चला आता था। बीबी जान की बेपाया मोहब्बतें, सवेरा माहा की मोहब्बत भरी शोखियाँ, शरारतें उसे सरशार कर देती। लेकिन डॉक्टर साहबा की एक झलक देखने के लिए भी घंटों इंतज़ार करना पड़ता। जब तन्हाई मयस्सर होती तो डॉक्टर साहबा दस्तयाब ना होती और जब उनकी झलक देखने को मिलती तो बात करने का मौका मयस्सर ना आता। दो तीन दिन बाद वो हाल दिल सुनने और सुनाने की तशना आरजुओं समेत घर लौट जाता। इस बार भी यही हुआ था। हाँ अलबत्ता माहा की मेहरबानी से उसे हनिया को बड़ी फुर्सत से देखने का मौका मिला था। उसे हरगिज़ अंदाज़ा न था कि माहा भी उतनी ही फुर्सत से उसकी सरगर्मी मुलाहिजा कर रही है। आखिर माहा ने उसे मैसेज किया था, फ़िलहाल खाने पर तवज्जो दें मुगीस भाई, आप ना खुद खा रहे हैं ना हनिया आप ही को खाने दे रहे हैं। सवेरा सारी टेबल का सफाया कर देगी। मुगीस मैसेज पढ़कर मुस्कुराया और डॉक्टर साहबा को छोड़कर खाने की तरफ़ मुतवज्जा हुआ था। मुगीस के जाने के दो दिन बाद ही डैडी आ गए थे। माहा दोपहर को कॉलेज से आने के बाद जो सोई तो दोपहर ढलने पर उसकी आँख खुली थी। बीबी जान के नज़दीक इतनी देर तक सोना नहुसत शुमार होता था। वो उनकी नाराज़ नज़रों का सामना करने के लिए खुद को तैयार करती लाउंज में आई थी, मगर सामने ही सोफे पर डैडी को बैठे देखकर खुशी से उछल पड़ी थी। आपने तो अगले हफ़्ते आना था। वो उनके खुले बाजुओं में समा गई थी। सवेरा पहले ही उनसे जुड़ी बैठी थी। कैसा है मेरा बच्चा? डैडी ने उसकी पेशानी पर मोहब्बत भरा बोसा दिया था। इससे पेशतर वो कोई जवाब देती, सामने से नौशाबा आंटी आती दिखाई दी। माहा के चेहरे की मुस्कुराहट यकलख्त सिमटी थी। उसे हरगिज़ अंदाज़ा न था कि डैडी के इस ट्रिप पर उनकी मिसेस भी उनके हमरा होंगी। अस्सलाम वालेकुम आंटी। डैडी से अलग होते हुए उसने ठंडे ठार लहजे में नौशाबा आंटी को सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम। जवाब में उन्होंने भी किसी गर्म जोशी का मुजाहरा करने के बजाय महज सलाम का जवाब देने पर इक्तफा किया था। हालाँकि कितने महीनों बाद उनकी मुलाकात हो रही थी।
मैंने आपके कपड़े सूटकेस से निकाल दिए हैं उस्मान, आप फ्रेश हो लें। नौशाबा आंटी ने डैडी को मुखातिब किया। वो उनके पास उनकी बेटियों का वजूद बमुश्किल बर्दाश्त करती थीं। सवेरा और माहा के चेहरे फीके पड़े थे। मैंने अपनी बेटियों की शक्ल देख ली है नौशाबा। मैं ऑलरेडी फ्रेश हो चुका हूँ। डैडी ने अपने इर्द गिर्द बैठी बेटियों को दोबारा अपने बाजुओं में भरा था। नौशाबा आंटी बिना कुछ कहे वापस पलट गई थी, लेकिन अगले ही पल बीबी जान लाउंज में दाखिल हुई थीं। बाप की जान छोड़ो और जाकर किचन देखो, रहमत जा चुकी है। रात का खाना तुम दोनों ने बनाना है। उन्होंने दोनों की समातों पर बम गिराया था। दोपहर को रहमत बुआ ने इतने मजे के आलू अंडे बनाए थे। मैं सालन में मजीद दो अंडे उबाल कर डाल देती हूँ। क्यों डैडी? माहा ने बीबी जान के बजाय डैडी की राय लेने को तरजीह दी थी। नौशाबा आंटी को आलुओं से बनी हर डिश बेहद मरगूब है। माहा बोली, उसका डैडी के पास से उठने को दिल ही न कर रहा था। बीबी जान ने खश्म की निगाहों से घूरा तो सवेरा जल्दी से उठ खड़ी हुई। मैं चिकन हांडी बना लेती हूँ, ठीक है ना बीबी जान? आओ माहा, तुम भी मेरी हेल्प करवा दो, उसने माहा से कहा। वो बुरा सा मुंह बनाते हुए उठ गई थी। दोनों के लाउंज से चले जाने के बाद डैडी और बीबी जान एक दूसरे की जानिब देखकर मुस्कुरा दिए। सवेरा की मुझे हरगिज फिक्र नहीं, लेकिन माहा बहुत मूडी है। उसके मिजाज का बचपना मुझे डराता है। बस मेरी तो यही दुआ है कि अल्लाह इन दोनों को मेरी जिंदगियों में अपने घर बार का कर दे। वो अपनी दोनों पोतियों से जिस कदर मर्जी सख्ती से पेश आती, लेकिन दोनों में उनकी जान थी। तभी नौशाबा आ गईं। हनिया माहा और सवेरा से बड़ी है, आपने उसके मुताल्लिक कुछ नहीं सोचा? बात मामूली लेकिन अंदाज कतरे चुभता हुआ और जताता हुआ था। बीबी जान के दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर मसल दिया। एक पल के लिए वो खामोश हुई थीं। फिर चंद सानियों के तवक्कुफ के बाद उन्होंने बहुत पुरसुकून और हमवार लहजे में जवाब दिया, हनिया एक समझदार माँ की समझदार बेटी है। माँ ने अपने मुस्तकबिल का फैसला अपनी मर्जी से किया था तो बेटी भी यकीनन उसकी राह पर चलेगी। हक इंसान अपनों पर जता सकता है और मेरे अपनों की फहरिस्त में हनिया शामिल नहीं है। ये कहते हुए बीबी जान का दिल डूब डूब कर उभरा था, लेकिन उनके चेहरे पर दिली तासुरात का अक्स तक न था। बीबी जान, उस्मान फकत यही कह पाए। बीबी जान को तो वो कुछ न कह सके, अलबत्ता नौशाबा को जरूर जता दिया था। हनिया भी मेरे लिए मेरी बेटियों जैसी ही है नौशाबा, उसके लिए भी जो सोचना है हमने ही सोचना है। वो चेहरे पर इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट सजा कर रह गई थी।
रात बहुत अजियतनाक और तकलीफ दे थी। नौशाबा ने तो महज एक बात कहती थी, मगर जैनब खातून के दिल पर लगे घाव फिर से हरे हो गए थे, बल्कि शायद उन जख्मों पर तो कभी खुरंट जमा ही न था, लेकिन जब भी वो अपने जिगर के टुकड़े की निशानी से बेएतनाई बरतती, दिल का दर्द सवा हो जाता। वो सारी रात बिस्तर पर करवटें बदलती रहीं और औराक ज़िंदगी नज़रों के सामने फड़फड़ाते रहे। उनकी शादीशुदा ज़िंदगी का पहला बाब शादी के महज चार साल बाद ही बंद हो गया था और ये चार साल उनकी ज़िंदगी के अजियतनाक साल थे। वो पाँच भाइयों की इकलौती बहन थी। मैके में शहजादियों की सी ज़िंदगी गुजारी। माँ बाप ने तो अपने तई उनके लिए शहजादा ही ढूंढा था, लेकिन उस शहजादे का साथ उनकी ज़िंदगी को कठिनाइयों से इबारत करता गया। बेतहाशा दौलतमंद घराने से ताल्लुक रखने वाले जुबैर शाह इंतहाई अखलाकी गिरावट का शिकार थे। एक नेक और पारसा औरत बीवी बनकर उनकी ज़िंदगी में शामिल हुई, तब भी उनकी आदतों में कोई सुधार न आया, बल्कि वो अपनी बुराइयों का अक्स अपनी बीवी की जात में भी तलाश करते रहते। जैनब खातून हर वक्त उनके शको शुबे की जद में रहती। वो उन्हें अजियत देने के लिए नित नए हरबे आजमाते। मशरकी औरत होने के नाते शौहर को छोड़ने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता था। वो सिर्फ़ शौहर के राह रास्त पर आने की दुआ करती रहती। शादी के सवा साल बाद मलीहा ने उनकी गोद में आँख खोली तो नाकाबिले बर्दाश्त होती ज़िंदगी फिर से जीने के काबिल लगने लगी। लेकिन मनमोहनी सूरत वाली बेटी पाकर भी जुबैर शाह की रविश न बदली। उन्हें बेटी की जात से भी कतन कोई दिलचस्पी न थी, बल्कि ससुराल वाले भी बेटी की पैदाइश के बाद उनकी जात से बिल्कुल लाताल्लुक हो गए। बेटी को जन्म देकर जैनब ने उन सबको मायूस किया था। अब जुबैर शाह को जैनब पर हर तरह का जुल्म सितम रवा रखने की खुली छूट थी। जैनब तो सब्र शुक्र के साथ ज़िंदगी के दिन गुजार रही थी, लेकिन जुबैर शाह की ज़िंदगी के दिन पूरे हो गए थे। पता नहीं कसरत मैनौशी का नतीजा था या कोई और वजह। बहरहाल डॉक्टरों ने इंतकाल का सबब हरकत कल्ब बंद होना ही बताया था। जैनब को पता ही न चलता था कि आजमाइश शुरू हुई है या खत्म हुई है। वो बेटी को सीने से चिमटाए वापस माँ बाप की दहलीज पर आ गई। माँ तो उनकी शादी के बाद उसकी शादीशुदा ज़िंदगी का हाल देखकर अपने गम समेत मनो मिट्टी तले जा सोई थी। बूढ़े बाप ने अपनी बाहें वा करके बेटी के साथ नवासी को भी समेटा था। भाई अपनी अपनी ज़िंदगी में मगन थे। भाभियों का रवैया बहुत बुरा न सही, मगर बहुत अच्छा भी न था। जैनब मदहोश होकर आइंदा ज़िंदगी के मुतालिक सोचे चली जाती। खटा टोप अंधेरे के सिवा उन्हें कुछ दिखाई न देता। लेकिन अभी उनके दामन में कुदरत ने इतनी खुशियाँ डालनी थी कि दामन छोटा पड़ जाना था। उनके लिए नजीब रजा का रिश्ता आया था।
अब्बा जान के दोस्त के भांजे थे। बीवी तीसरे बच्चे को जन्म देते हुए दौरान सचकी इंतकाल कर गई थी। बच्चा भी जांबर ना हो सका था। नजीब खाते पीते घराने से ताल्लुक रखते थे। उनका रिश्ता जैनब के घर वालों को नेमत गैर मुतरकबा लगा, लेकिन जैनब दोबारा शादी का जुआ खेलने की हिम्मत खुद में ना पाती थी। फिर बूढ़े बाप ने बहुत प्यार और लजाजत से उन्हें जमाने की ऊंच नीच समझाते हुए फैसला कबूल करने की इस्तदा की थी। भाई तो फैसला कर ही चुके थे। वो नजीब रजा के संग रुखसत होकर नजीब हाउस आ गईं। मलिहा को उनकी भाभियों ने ये कहकर अपने पास रख लिया था कि शादी के शुरू के दिनों में मलिहा का उनके साथ रहना मुनासिब नहीं। चंद दिन बाद वो नजीब रजा की इजाजत से मलिहा को अपने साथ ले जाएं। मंजली भाभी की ये बात सुनकर वो हक्का बक्का रह गई थीं। उन्हें तो बताया गया था कि नजीब रजा को उनकी बच्ची अपनाने पर कोई ऐतराज नहीं। सूरत हाल की नजाकत को समझती ही नहीं हो। उनके एहतजाज पर मंझली भाभी तड़क कर बोली थी और वो वाकई खामोश हो गईं। दिल में बहुत सी बदगुमानियां और खदशात छुपाए वो दुल्हन बनकर नजीब हाउस पहुंची थी। ये नजीब की और उनकी पहली नहीं बल्कि दूसरी शादी थी। घर में रिश्तेदार और मेहमान मौजूद थे, लेकिन शादी वाले घर जैसी कोई गहमा गहमी और रौनक नहीं थी। बिना कोई रस्म किए उन्हें नजीब रजा के कमरे में पहुंचा दिया गया। नजीब अपने दोनों बच्चों को उनके पास लेकर आए थे। तीन साला मिदहत और उससे बड़ा उस्मान। वो तो तकरीबन उनकी मलिहा का ही हम उम्र था। बच्चे बहुत प्यारे और मुहस्सब थे। शर्माते हुए वो अपनी नई अम्मी से अपना तारुफ करवा रहे थे और तभी नजीब ने उन्हें मुखातिब किया, मैंने तो आपके बच्चों से आपको मिलवा दिया, आप मेरी बेटी से मुझे कब मिलवाएंगी? कहाँ है मलिहा, बुलाइए उसे। उन्होंने मुलायम लहजे में जैनब को मुखातिब किया। जैनब ने बेयकीनी से सर उठाकर उन्हें देखा। उन्हें लगा उन्हें सुनने में गलती हुई है। दूर परे की उनकी एक फुप्पी जो रिवाज के मुताबिक उनके हमरा आई थी और इस वक्त भी उनके पास बैठी थी, उन्होंने दूल्हे मियाँ का सवाल सुनकर कुछ गड़बड़ाते बौखलाते हुए वजाहत देना चाहिए। नजीब मियाँ, कुछ दिनों बाद मलिहा भी आ जाएगी। दरअसल नई नई शादी और फिर। नजीब रजा ने फूफी की पूरी बात सुनी भी ना थी। उन्होंने मिथत और उस्मान को अपनी नई अम्मी से बातें करने की हिदायत की और खुद जरा देर की गैर हाजिरी की माजरत करते हुए उठकर चले गए। जैनब सोच भी न सकती थी कि वो कहाँ गए होंगे। डेढ़ घंटे बाद उनकी वापसी हुई थी। वो अकेले नहीं थे, मलिहा उनके हमरा थी। कुछ हैरान परेशान घबराई घबराई सी मलिहा का हाथ पकड़कर वो उसकी माँ के पास लेकर आए। जैनब के पास बोलने के लिए अल्फाज न थे। वो हैरान होकर उस फरिश्ता सिफ्त इंसान को देखे जा रही थी। नजीब मलिहा का उसके बहन भाई से तारुफ करवाने लगे और जब तीनों बच्चे उनके बेडरूम से मुल्हिक बहुत प्यारे अंदाज में डेकोरेट किए बेडरूम में सो गए, तब नजीब अपनी नई नवेली दुल्हन के पास आए थे।
हम अब मेच्योर हो गए हैं, इसलिए मैंने अपने बेडरूम को सजाने के बजाय बच्चों का कमरा नए सिरे से डेकोरेट करवाने को तरजीह दी। मैं चाहता था कि आज के हवाले से हमारे बच्चों के दिलों में खुशगवार यादें बाकी रहें। बच्चे अपने नए खिलौने और कमरे की डेकोरेशन देखकर बहुत खुश हुए हैं। नजीब उन्हें मुस्कुराते हुए आगाह कर रहे थे। उन्होंने रिवायती शौहरों की तरह सुहागरात बीवी को हुकूक फ़राइज पर कोई लेक्चर न दिया, हत्ता कि उन्होंने ये नसीहत तक करना ज़रूरी न समझा कि वो उनके बच्चों को अपना बच्चा समझें, और शायद ये नसीहत बिल्कुल गैर ज़रूरी थी। नजीब ने उनसे कोई डिमांड करने से पहले खुद एक अमल कर दिखाया था। जब वो मलिहा के बाप बन गए थे तो ज़ैनब मिदहत और उस्मान की माँ क्यों ना बनती? वो शख्स जिसको शादी की पहली रात उन्होंने महबूब का दर्जा दे दिया था, उसके बच्चों से उन्हें क्यों कर प्यार ना होता? वो उन्हें अपनी कोख से जने बच्चे लगते थे। वो अपनी ममता अपने तीनों बच्चों पर बेदरेग लुटाती थी और नजीब रजा एक बहुत अच्छे बाप ही न थे, बल्कि वो एक बहुत अच्छे इंसान थे। ज़ैनब को लगता वो हर गुजरते दिन के साथ उनके इश्क में मुब्तला होती जा रही हैं। वो शख्स उन्हें इतनी मोहब्बत, इतनी इज़्ज़त, इतना मान, इतनी अपनाइत देता था कि ज़ैनब को अपनी खुशनसीबी पर रश्क तो आता था, पर यकीन न आता। ससुराली रिश्तेदारों में महज उनकी एक बड़ी नंद थी, जो शादीशुदा थी और करीबी शहर में ब्याही हुई थी। आपा भी ज़ैनब के लिए रिवायती नंद ही साबित हुई थी। उन्हें ज़ैनब के किए गए हर काम पे एतराज़ होता। मलीहा के लिए नजीब की मोहब्बत और इल्तफात भी उन्हें बहुत खटकता। और तो और वो मिदहत और उस्मान को भी ज़ैनब से परगश्ता करने की अपनी सी कोशिश करती रहती। अलबत्ता मिदहत और उस्मान अपनी बीबी जान के खिलाफ एक लफ्ज सुनने पर तैयार न होते। पहले शौहर की वफात के बाद जब ज़ैनब ने मलीहा के साथ चंद बरस अपने मैके में गुजारे तो उनके भाइयों के बच्चों की देखा देखी नन्ही मलीहा भी उन्हें बीबी कहने लगी थी और फिर माँ के लिए यही नाम उसकी जबान पर चढ़ गया। मिदहत और उस्मान ने भी उनके लिए मलिहा वाला तर्ज तखातुब अपनाया था। अब वो मलिहा, मिदहत और उस्मान की बीबी जान थी। उस शख्स की संगत में ज़िंदगी हर कदम पर अपनी रानाइयाँ मुनकशफ करती जा रही थी। वो हर घड़ी खुदा का शुक्र अदा करते न थकती और जब कभी आपा बी की आमद होती तो ज़ैनब कुछ सहम जाती। वो हैरान होती थी कि एक माँ के जने दो बहन भाई एक दूसरे से इतने मुख्तलिफ़ कैसे हो सकते हैं। आपा भी अपने कयाम के दस बारह दिनों में ज़ैनब को जिच करने की हर मुमकिन कोशिश करती थी। उनके कामों में जी भर कर मीन मेख निकालती। सारा दिन उन्हें अपने और अपने बच्चों के कामों में उलझाए रखती और इन बातों के बावजूद जब ज़ैनब की पेशानी पर बल पड़ते ना देखती तो उनकी अपनी पेशानी पर बल पड़ जाते। वो नजीब और उनकी पहली बीवी की मोहब्बत के किस्से बहुत ज़ौक शौक से ज़ैनब की समातों में उंडेलती। एक दिन ज़ैनब ने उन्हें मुस्कुराते हुए कह ही दिया।
मैं अच्छी तरह जानती हूँ आपा भी कि नजीब रूही से किस कदर मोहब्बत करते थे। नजीब तो सरापा मोहब्बत है आपा भी। मैं खुश नसीब हूँ कि नजीब की मोहब्बत का एक हिस्सा मुझे भी मिला और नजीब बेवफा भी नहीं। वो आज भी रूही की कब्र पर बाकायदगी से हाजिरी देते हैं और उसे याद भी करते हैं। बस मुझसे शादी के बाद इतना फर्क आया है कि वो रूही को तन्हाई में याद नहीं करते, अपनी फीलिंग्स मुझसे शेयर करते हैं और अल्लाह का मुझ पर खास करम है कि मुझे रूही से बिल्कुल जलापा नहीं। जब उसकी निशानियां मेरी आंखों की ठंडक हैं, वो खुद मुझे क्यों बुरी लगेगी? ये मुफस्सिल जवाब सुनकर आपा बी की तबीयत साफ हो गई थी, लेकिन फिर भी वो घर की पुरसुकून फिजा में हलचल मचाने की फितरत से बाज न रह सकती थीं। वक्त अपनी रफ्तार से आगे सरकता रहा। नजीब हाउस की रौनकें उसी तरह कायम थीं। बच्चे अब बड़े हो गए थे। ज़ैनब और नजीब की अपनी जवानी रुखसत हो गई थी। अब वो अपने जवान होते बच्चों को देखकर सरशार होते थे। मलीहा, मिदहत और उस्मान तीनों बहन भाई एक दूसरे पर जान छिड़कते थे। ज़ैनब अपने आशियाने की रौनकें देखकर खुदा का शुक्र अदा करते न थकती। बच्चे बड़े होने के बाद आपा भी अब यहाँ इतने तवातर से न आ पाती थीं कि उनके अपने बच्चों की पढ़ाइयों के शेड्यूल आड़े आते थे। लेकिन गुजरते वक्त ने उनकी आदतों और मिजाज पर कोई असर न डाला था। उनके बच्चों का मामू के यहाँ आकर खूब दिल लगता था, लेकिन ज़ैनब ने नोट किया था कि उनकी तीनों बेटियां मिजाज के एतबार से आपा बी पर ही गई थीं। हाँ, सबसे बड़ा और इकलौता बेटा ओवैस सब में मुख्तलिफ था। वो बहुत कम गो, धीमे मिजाज और सुलझी हुई आदतों का मालिक था। मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रहा था। नजीब अपने भांजे को बेहद चाहते थे और नजीब की शबाहत रखने वाला उनका भांजा ज़ैनब को भी अच्छा लगता था। लेकिन ज़ैनब के वहमो गुमान में भी ना था कि आपा भी अपने लायक फायक और खूबरू बेटे के लिए उनकी मलीहा का हाथ मांगेंगी। मलीहा का मास्टर्स का फाइनल ईयर चल रहा था। उसकी बेतहाशा खूबसूरती के सबब उसके लिए बहुत से रिश्ते आए हुए थे, लेकिन नजीब का कहना था कि वो पढ़ाई का सिलसिला मुकम्मल होने तक इस बारे में नहीं सोचेंगे। उन्हीं दिनों आपा बी ने नजीब को अपने पास बुलवाया। ओवैस से छोटी फरहाना के रिश्ते की बात चल रही थी और आपा भी चाहती थी कि नजीब भी लड़के और उसके घर वालों से मिलकर अपनी राय दें। नजीब अपने हमराह ज़ैनब को भी ले गए थे। उन्हें भी लड़का पसंद आया था। घर वाले भी माकूल लगे। नजीब की राय में उनकी भांजी के लिए ये रिश्ता मुनासिब तरीन था।
बस आप अल्लाह का नाम लेकर हाँ कीजिए और बात पक्की होने की मिठाई लेकर आप खुद हमारे यहाँ आएंगी। कितने दिनों से आपका वहां का चक्कर नहीं लगा, नजीब ने बहन से मोहब्बत भरा शिकवा किया। एक हाँ मैंने तुम दोनों के मुंह से भी सुननी है, फिर जितनी कहोगे मिठाई खिला दूंगी। आपा बी ने मुस्कुराते हुए उन्हें मुखातिब किया। दोनों ने नासमझी से उन्हें देखा। फरहाना पांच बरस छोटी है वैसे, पहले तो उसी के सर पर सहरा सजाऊंगी ना, उन्होंने पास बैठे बेटे को मोहब्बत से देखते हुए कहा। बिलाशुबा इकलौते बेटे में उनकी जान थी। उवैस उनकी बात सुनकर कदरे झेंप गया था। उसने फौरी तौर पर उठने की कोशिश की, लेकिन आपा बी ने उसका हाथ पकड़कर बिठा लिया। ये मेरा पगला सा बेटा तुम्हारी मलीहा का तलबगार बना बैठा है, हालांकि इसके लिए एक से बढ़कर एक रिश्ता मौजूद है। इसी की ख्वाहिश पर तुम्हारे आगे झोली फैला रही हूँ। देखते हैं मायूस लौटाओगे या हमारी बात का मान रखते हुए हाँ कर दोगे। आपा बी का रिश्ता मांगने का अंदाज कदरे अजीब था, लेकिन ज़ैनब और नजीब के लिए तो उनकी बात ही इतनी गैर मुतवक्का थी कि वो अंदाज पर गौर ही न कर पाए। वो दोनों अपनी अपनी जगह हैरान बैठे थे। किस सोच में पड़ गए हो तुम दोनों? कहीं ना कहीं तो मलीहा की शादी करनी है ना, फिर मेरे उवैस में क्या कमी है? देखा भाला बच्चा है तुम्हारा, फिर मलीहा के इश्क में गोडे गोडे डूबा हुआ है, रानी बना कर रखेगा उसे। आपकी बात हमारे लिए इतनी अचानक और गैर मुतवक्का है आपा भी कि सच माने तो हम हैरान ही रह गए हैं। नजीब ने अपनी खामोशी की तौजीह पेश की थी। मैं जानती हूँ भैया, अपनी बीवी के अबरू के इशारे के बगैर एक लफ्ज नहीं कहोगे तुम। ज़ैनब, मैं तुम ही से बात कर लेती हूँ, आखिर को तुम्हारी बेटी है। नजीब खुद को लाख उसका बाप कहे, कोई खूनी रिश्ता तो नहीं है ना मलीहा का नजीब के साथ? अगर नजीब की बेटी होती तो फिर मैं रिश्ता ना मांगती, बल्कि अपना फैसला सुनाती। अपने भाई पर कम से कम इतना तो भरोसा है मुझे, मेरे फैसले के आगे सर तस्लीम खम कर देता, एक लफ्ज न बोलता आगे से। आपा ने ज़ैनब को घेरने की कोशिश की और वो इस कोशिश में कामयाब भी हुई थीं। आप कैसी बातें कर रही हैं आपा भी? मिदहत की तरह मलीहा भी नजीब की बेटी है और नजीब मलीहा की जिंदगी का हर फैसला करने का अख्तियार रखते हैं। ज़ैनब आपा बी की बात सुनकर तड़प ही तो गई थी। चलो भाई, तुम्हारी बीवी ने तो सारा अख्तियार तुम्हें ही दे दिया, फिर बताओ क्या जवाब है तुम्हारा? आपा भी नजीब की तरफ मुतवज्जा हुई। उवैस मेरा भांजा है आपा भी, मुझे औलाद की तरह अजीज है, पढ़ा लिखा है, काबिल है, खूबसूरत है। मेरी खुशकिस्मती कि आपने अपने लायक फायक बेटे के लिए मेरी बेटी का हाथ मांगा, लेकिन फिर भी सोचने और फैसला करने के लिए थोड़ा सा टाइम। सारी बातें तो तुमने खुद ही कह दी। मेरा बेटा खूबरू है, तालीम याफ्ता है और सबसे बढ़कर ये कि तुम्हारी बेटी को दीवानगी की हद तक चाहता है, बिल्कुल वैसे जैसे तुम अपनी बीवी को चाहते हो। तुम्हारा भांजा भी तुम्ही पर पड़ा है। पलकों पर बिठा कर रखेगा तुम्हारी बेटी को। बस अब किसी लेकिन वेकिन की गुंजाइश नहीं। मुझे तुम्हारे मुंह से हाँ ही सुननी है। आपा बी का अंदाज कताइयत भरा था। नजीब ने सवालिया निगाहें बीवी के चेहरे पर गाड़ी। ज़ैनब जानती थी कि नजीब को इस रिश्ते पर कोई ऐतराज ना होगा। ऐतराज तो खुद उन्हें भी ना था। उवैस हर लिहाज से बेहतरीन लड़का था, बस आपा बी के मिजाज से डर लगता था। लेकिन किसी अनजान जगह और अजनबी लोगों में मलीहा का रिश्ता तय करती तो कोई गारंटी तो ना थी कि वहां ससुराली रिश्ते हम मिजाज मिल सकते। फिर आपा भी बार बार कह रही थी कि उवैस मलीहा को पसंद करता है। अब भी वो बहुत बेताब निगाहों से मामू मामी के चेहरे तक रहा था। ज़ैनब ने सिर्फ चंद लम्हों के लिए सोचा था, फिर धीरे से मुस्कुराते हुए नजीब को गर्दन हिलाकर हाँ कहती, ठीक है आपा भी, आज से मलीहा आपकी बेटी हुई। नजीब ने मुस्कुराते हुए बहन को मुखातिब किया। वापसी के सफर में नजीब बहुत सरशार थे। उवैस हर लिहाज से बेहतरीन लड़का है, इंशाअल्लाह हमारी मलीहा बहुत खुश रहेगी उसके साथ। घर बैठे कुदरत ने क्या बेहतरीन बर भेज दिया हमारी बेटी के लिए। खुशी नजीब के चेहरे से छलक रही थी। मुझे तुम्हारा भी शुक्रिया कहना है ज़ैनब, तुमने मेरी बहन के सामने मेरा मान रखा। मैं जानता हूँ आपा बी के मिजाज की वजह से तुम्हारे जहन में कुछ खदशात ने जन्म लिया होगा, लेकिन हर ससुराल में थोड़ी बहुत ऊंच नीच तो होती है। अगर मियाँ बीवी में आपस में मोहब्बत और अंडरस्टैंडिंग हो तो ये बातें बेमायनी हो जाती हैं। तुमने भी तो सारी जिंदगी आपा बी से समझौता किया है, सिर्फ मेरी खातिर। इंशाअल्लाह मलीहा भी उवैस के साथ बहुत खुश रहेगी। नजीब बोल रहे थे और ज़ैनब उन्हें मोहब्बत पांच निगाहों से देख रही थीं। उवैस वाकई मलीहा के लिए बेहतरीन इंतखाब है। रही बात आपा बी के मिजाज की, तो अब उनके मिजाज में पहले वाली सख्ती नहीं रही, वक्त के साथ और बदल जाएंगी। उन्होंने नजीब को तसल्ली दी। आपा बी का मिजाज बदले ना बदले, मुझे मलीहा पर पूरा भरोसा है। हमारी बेटी बहुत समझदार है, आपा बी के घर आसानी से एडजस्ट कर लेगी। नजीब के लहजे में मलीहा के लिए बहुत सामान और प्यार छुपा था। ज़ैनब मुस्कुरा दी। उनके वहमो गुमान में भी ना था कि उनकी समझदार बेटी अन करीब अपने बाप का मान तोड़ने वाली है। घर जाकर उन्होंने अपनी दानिश में तो मलीहा को उसकी बात तय हो जाने की खुशखबरी सुनाई थी। उनका ख्याल था कि उवैस की पसंदीदगी एक तरफा नहीं होगी।
आपा भी मलीहा के लिए ओवैस की जिस दीवानावार चाहत का तज़किरा कर रही थी, मलीहा यकीनन ओवैस की चाहत से वाकिफ होगी। वो दोनों हम उम्र थे। जब कभी ओवैस यहाँ आता, मलीहा और उस्मान उसकी आमद पर बहुत खुश हो जाते थे। तीनों की खूब दोस्ती थी। इकट्ठे महफिलें जमती, सैर सपाटे को इकट्ठे निकलते। ओवैस ने यकीनन कभी ना कभी तो मलीहा से हाल दिल कहा होगा। ज़ैनब को इस बात का पूरा यकीन था, जब ही तो उन्होंने मुस्कुराते हुए मलीहा को मुखातिब किया था। मेरी बेटी ने तो माँ से अपने दिल का हाल छुपा लिया था, लेकिन माँ औलाद के दिल की ख्वाहिश से कैसे बेखबर रह सकती थी? आपा भी ने ओवैस के लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा है और तुम्हारे बाबा जान ने उन्हें हाँ कह दी है। ओवैस तो ऐसे खुश हो रहा था जैसे उसे हफ़्ते अकलीम की दौलत मिल गई हो। बहुत खुशकिस्मत है मेरी बेटी, जो इतने चाहने वाले शख्स का साथ मिला है। ज़ैनब ने मोहब्बत पाश निगाहों से बेटी का चेहरा देखते हुए उसे आगाह किया था। लेकिन चंद सेकंड बाद ही उन्हें एहसास हो गया कि बेटी के चेहरे पर तासुरात हरगिज ऐसे नहीं हैं, जैसे किसी खुशी की खबर सुनने के बाद होने चाहिए। वो आँखें फाड़े हैरानी से उन्हें तक रही थी। अगर ये सिर्फ़ हैरत भरे तासुरात होते तो भी गनीमत था। उसके चेहरे से तो शदीद दुख झलक रहा था। आपने फुप्पो को हाँ भी कह दी? यूँ अचानक मुझसे पूछे बगैर ही बीबी जान वो दुख से चूर लहजे में पूछ रही थी। हमारे ख्याल में ये रिश्ता हर लिहाज से बेहतरीन था। नजीब सोचने के लिए कुछ मोहलत लेना चाह रहे थे, लेकिन आपा भी ने ऐसी जल्दी मचाई कि हमें हाँ कहते ही बनी। फिर हमें यकीन था कि तुम्हें इस रिश्ते पर कोई ऐतराज नहीं होगा। उन्होंने प्यार से बेटी की ठोड़ी छुई। आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? मलीहा ने सरसराते लहजे में उन्हें मुखातिब किया। ज़ैनब ने चौंक कर बेटी को देखा। वो ये समझ रही थी कि मलीहा अचानक ये खबर सुनकर हक्का बक्का रह गई है, लेकिन उसके तासुरात तो नाकाबिले फहम थे। उवैस की पसंदीदगी पर यह रिश्ता जुड़ा है। वो बहुत चाहता है तुम्हें। उन्होंने इस बार भी मुस्कुराने की कोशिश करते हुए बेटी को आगाह किया। और मैं क्या चाहती हूँ? ये जानने की आप लोगों ने सहमत भी नहीं की। आँसू अब मलीहा के गाल भिगो रहे थे। अब हक्का पक्का होने की बारी ज़ैनब की थी। मुझे ओवैस से शादी नहीं करनी बीबी जान, हरगिज नहीं, किसी कीमत पर नहीं। आप बस फुप्पो को इनकार कर दें। तुम आपा बी की वजह से इनकार मत करो, ओवैस का सोचो, वो कितना चाहता है तुम्हें। ज़ैनब ने उसे दोबारा ओवैस की चाहत याद दिलाई थी। लेकिन मैं ओवैस को नहीं चाहती बीबी जान, मैं किसी और को चाहती हूँ। मलीहा ने उनके हवासों पर बम गिराया था।
इसके आगे एक लफ्ज मत कहना मलीहा, चुप हो जाओ। ज़ैनब उसकी बात सुनकर सख्त मदहोश हो गई थी, लेकिन मलीहा चुप नहीं रही थी। वो तो किसी मुनासिब मौके का इंतजार करते करते पहले ही बहुत देर कर चुकी थी। उसने माँ को सब कुछ बता डाला। आशिर उसका क्लास फेलो था। दोनों एक दूसरे को टूट कर चाहते थे। दोनों का ख्याल था कि जब आशिर पढ़ाई मुकम्मल करके अपने पाँव पर खड़ा हो जाएगा, जब मलीहा के वालदैन के आगे दस्ते सवाल बुलंद करेगा। मलीहा के तो वहम गुमान में भी न था कि यूं अचानक उसकी बात ही पक्की कर दी जाएगी। वो माँ के सामने बिलक बिलक कर रो पड़ी थी। उन्हें बता दिया था कि आशिर उसके लिए क्या हैसियत रखता है और ये कि वो आशिर के बगैर जिंदगी गुजारने का सोच भी नहीं सकती। अगर तुम्हें अपने बाप की इज्जत का जरा सा भी ख्याल है तो अपनी मोहब्बत से दस्तबरदारी अख्तियार करना पड़ेगी। तुम्हारे बाबा अपनी बहन को जबान दे चुके हैं। उवैस बहुत अच्छा लड़का है, अपने दिल को जितना जल्दी समझा लो तुम्हारे हक में उतना ही अच्छा होगा। ज़ैनब ने उसे कतई अंदाज में बावर करवा दिया था। मलीहा बस रोती ही रही थी। ज़ैनब का ख्याल था कि मलीहा आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल से कॉम्प्रोमाइज कर लेगी, लेकिन उन्हीं दिनों आपा बी की तरफ से बाकायदा रस्म करने का शोशा छोड़ दिया गया। तुम तो जानते हो नजीब कि आजकल उवैस के ताया पाकिस्तान आए हुए हैं, जल्द ही उनकी अमेरिका वापसी मुतवक्का है। उवैस के अबू चाह रहे हैं कि बड़े भाई की मौजूदगी में उवैस की मंगनी की रस्म अदा हो जाए। हम कल ही तुम्हारी तरफ आ रहे हैं। फरहाना के ससुराल वाले भी हमारे साथ होंगे। तुम्हारी तरफ से उनकी खातिर मदारत में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। मेरी बेटी के ससुराल का मामला है, आपा बी ने पहले ही जता दिया था। आप फिक्र ही ना करें आपा बी, सब कुछ आपकी ख्वाहिश के मुताबिक अंजाम पाएगा। नजीब ने बहन को तसल्ली दी, फिर बीवी को बहन के फोन के बारे में बताया था। ज़ैनब सुनकर सख्त परेशान हो गई थी। अभी तो मलीहा पहले धचके से ही नहीं संभली थी। आपा बी की उकाबी निगाहें मलीहा की उजड़ी शक्ल देखकर कुछ भांप ही न लें। क्या हुआ बीबी, तुम तो परेशान ही हो गई। मैं हूं ना तुम्हारे साथ, सारे इंतजामात करवाना मेरी जिम्मेदारी। नजीब ने उनकी परेशान शक्ल देखकर यही नतीजा अखज़ किया था कि वो तकरीब के इंतजामात की वजह से परेशान हैं, सो फौरन उन्हें अपनी मदद का भरपूर यकीन दिलवाया। ज़ैनब ने बदिक्कत मुस्कुराते हुए असबात में गर्दन हिला दी। मिदहत और उस्मान भी बहन की मंगनी की खबर सुनकर पुरजोश अंदाज में अपनी तैयारियां करने लगे थे। उस्मान तो मलीहा से छेड़छाड़ भी कर रहा था, लेकिन मलीहा उसके छेड़ने पर बुरी तरह रो ही तो पड़ी।
अरे बाबा, सिर्फ मंगनी करने आ रही हैं फुप्पो, अभी से तुम्हें रुखसत करवा के साथ थोड़ी ले जाएंगी। उस्मान ने बहन को बाजू के हल्के में लेकर तसल्ली दी। भाई, आप आप ही को बिला वजह तंग कर रहे हैं, इस मौके पर लड़कियों को रोना आ ही जाता है। बहन की मुतवक्का जुदाई से मिदहत की अपनी आंखें भर आई थीं। ज़ैनब का दिल मलीहा की शक्ल देखकर डूब रहा था। अगर ये बेवकूफ लड़की पहले ही अपने दिल के हाल से आगाह कर देती तो ये नौबत दरपेश ना आती। नजीब रोशन ख्याल शख्स थे, वो बेटी की पसंद को सनद कबूलियत बख्श सकते थे, लेकिन अब कुछ भी होना नामुमकिन था। रात को तन्हाई पाते ही ज़ैनब फिर मलीहा को समझाने चली आई थी। अपने आप को संभालो मलीहा, आपा भी तुम्हारी शक्ल देखकर खटक ही ना जाएं। अब भी वक्त है बीबी जान, आप बाबा को कहें कि वो फुप्पो को इनकार कर दें। मलीहा उनसे रोते हुए चिमट गई थी। बेवकूफी की बातें मत करो मलीहा, उन्होंने डपटते हुए उसे खुद से अलग किया। मैं आशिर के सिवा किसी और के साथ जिंदगी गुजारने का सोच भी नहीं सकती, वो बिलक बिलक कर रोई थी। ज़ैनब ने एक जोरदार तमाचा उसके गाल पर रसीद किया था। आज के बाद मैं आशिर का नाम तुम्हारे मुंह से ना सुनूं, समझो मर गया है वो तुम्हारे लिए। मलीहा की जज्बातियत का शायद यही इलाज था। उसे दृष्टि से टपटते हुए वो कमरे से चली गईं। अगला तुलू होने वाला दिन उनकी जिंदगी का स्याह तरीन दिन था। मलीहा के गाल पर थप्पड़ मारने की बहुत कड़ी सजा भुगतनी पड़ी थी उन्हें। आपा भी ढेरों मेहमानों के हमरा बहुत धूमधाम से मंगनी की रस्म करने पहुंच चुकी थी। मलीहा सुबह बगैर बताए यूनिवर्सिटी के लिए निकल गई थी। आप क्यों फिक्र करती हैं बीबी जान, आप ही जल्द आने का कहकर गई हैं। मिदहत की जबानी ही उन्हें मलीहा के यूनिवर्सिटी जाने का पता चला था और उसने ही उनकी परेशानी भांप कर तसल्ली दी थी। हालांकि उसे अंदाजा भी न था कि माँ के दिल में किन खदशात ने जन्म लिया है। वो सिर्फ यही सोच सकी थी कि वो मेहमानों की आमद और कामों के दबाव की वजह से परेशान हैं। घरेलू कामकाज में बिल्कुल अनाड़ी होने के बावजूद उस रोज मिदहत ने उनका हाथ बटाने की हर मुमकिन कोशिश की थी। उस्मान ने भी आज अपने इंस्टीट्यूट से छुट्टी की थी। आपा भी और उनके मेहमानों का इस्तकबाल करने के लिए सभी जी जान से मसरूफ थे, लेकिन ज़ैनब का दिल खदशात का शिकार था। उनकी निगाहें बार बार घड़ी की तरफ उठ रही थीं। आपा भी अपने ससुराली अजीजों और दीगर मेहमानों के हमरा पहुंच चुकी थीं, लेकिन मलीहा का नामो निशान तक न था। मेहमानों की तरफ से पहला सवाल मलीहा के मुताल्लिक ही किया गया था। वो लोग उवैस की मंगेतर देखने के आरज़ूमंद थे। मलीहा यूनिवर्सिटी गई है, बस आती ही होगी, ज़ैनब ने अपने फक पड़ते चेहरे पर जबरदस्ती की मुस्कुराहट लाते हुए बताया था। ये भी खूब रही ज़ैनब, आज के दिन भी बेटी को यूनिवर्सिटी भेज दिया, कुछ तो सोचा होता। आपा भी ने सबके सामने ही नाराजगी का इजहार किया।
आज उसका बहुत ज़रूरी टेस्ट था, बस अब पहुँचने ही वाली होगी, उन्होंने दिल की ख्वाहिश को लफ्जों में ढाल कर जवाब दिया। दिल यही राग अलाप रहा था कि काश जल्दी से मलिहा आ जाए और उनके तमाम खदशात गलत साबित हों। घड़ी की सुइयाँ आगे सरकती जा रही थीं और उनका दिल अंदर ही अंदर डूबता जा रहा था। सुबह से भाग दौड़ और कामों में मसरूफ नजीब को भी अब पता चला था कि मलिहा घर पर मौजूद नहीं है। तुम्हें आज मलिहा को यूनिवर्सिटी नहीं भेजना चाहिए था जैनब। आपा भी सख्त खफा हो रही हैं और वो खफा होने में हक बजानिब हैं। मेहमानों से घर भरा पड़ा है, तकरीब के सब इंतजामात मुकम्मल हैं और मलिहा घर पर मौजूद नहीं। नजीब उनसे नाराजी से गोया हुए। बस आती ही होगी, वो घड़ी पर निगाहें जमा कर धीरे से बोली थी। नजीब को उनका अंदाज कुछ गैर मामूली लगा था। वो कुछ ठिठके तो थे, लेकिन अपना वहम समझकर नजरअंदाज कर गए। अच्छा अब तुम भी तैयार हो जाओ। आपा भी को देखा है कैसे जर्क पर कपड़े पहने हैं आज। दूल्हा की माँ है तो दुल्हन की माँ को भी किसी से कम तो नहीं लगना चाहिए ना। अपनी कुछ लम्हों वाली बात का असर जायल करने को वो हल्के फुल्के अंदाज में गोया हुए। जैनब ने सर उठाकर शौहर को देखा। उन्होंने जैसे नजीब की बात सुनी ही नहीं थी। उनकी निगाहें फिर घड़ी की तरफ़ उठी। आम दिनों में मलिहा इस वक्त तक घर आ चुकी होती थी। आज के दिन मलिहा की घर से गैर मौजूदगी का सिर्फ़ एक ही मतलब था। वो वैस से मंगनी करना ही न चाहती थी। एक दिन पहले वो उसे थप्पड़ मारकर ये समझे बैठी थी कि उन्होंने मलिहा को बावर करवा दिया है। माँ बाप के किए हुए फैसले को हतमी फैसला समझे। मलिहा ने बहस मुबाहिसे के बजाय मंजर से गायब होकर उनके फैसले को चैलेंज कर दिया था। बेटी की प्लानिंग उनकी समझ में आ गई थी। उनका जी चाह रहा था कि वो भी कोई सुलेमानी टोपी पहनकर मंजर से गायब हो जाएँ। नजीब जाने क्या बोल रहे थे। उन्होंने खाली खाली निगाहों से नजीब को देखा। ये फरिश्ता सिर्फ़ शख्स उनका शौहर ही नहीं, उनका महबूब भी था। मलिहा को सगे बाप से बढ़कर चाहा उसने और उनकी बेटी ने इस चाहत का क्या अच्छा जवाब दिया था। क्या वो आज के बाद नजीब से निगाहें मिला पाएँगी? वो बेदम सी होकर बेड पर बैठी थी। क्या हुआ जैनब? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? नजीब ने पूछा, तभी उस्मान दाखिल हुआ। वो भी घबराया हुआ और परेशान था। बीबी जान, अभी मलिहा की एक दोस्त का फोन आया है। उसने ये बताने के लिए फोन किया था कि कल भी यूनिवर्सिटी में स्ट्राइक है, कोई क्लास नहीं होगी। जब मैंने उससे कहा कि मलिहा तो आज भी यूनिवर्सिटी गई है तो वो कह रही थी कि आज भी स्ट्राइक के सबब कोई क्लास नहीं होनी थी। उस्मान ने परेशानी के आलम में माँ को आगाह किया। वो चुपचाप बेटे की शक्ल तकती रही।
मैं खुद यूनिवर्सिटी जाता हूँ और प्लीज़ ये स्ट्राइक वाली बात पप्पू के सामने मत कीजिएगा। पहले ही उनका मूड सख्त ऑफ़ है। पता नहीं क्या मामला है, मलीहा यूनिवर्सिटी गई ही क्यों? और फिर अब तक लौटी क्यों नहीं? उस्मान की परेशानी उसके चेहरे से छलक रही थी। मुझे माफ़ कर दे नजीब। जैनब ने यकलख्त नजीब के सामने हाथ जोड़ दिए थे। वो अब ज़ारो कतार हो रही थीं। उनके आसाब मजीद बोझ बर्दाश्त करने के काबिल न थे। उन्हें ये बोझ नजीब के कंधों पे मुंतकिल करना ही था। मलीहा जानबूझकर आज के दिन घर से बाहर निकली है। वो अभी वापस नहीं आएगी और पता नहीं वापस आएगी भी या नहीं। नजीब परेशानी के आलम में उनके करीब आए थे, जब उन्होंने रोते हुए उन्हें आगाह किया। क्या कह रही हो जैनब? नजीब उनकी बात सुनकर हक्का बक्का रह गए थे। पास खड़े उस्मान का हाल भी कुछ मुख्तलिफ़ न था। वो वैसे मंगनी नहीं करना चाहती थी, अपने क्लास वालों को पसंद करती थी। मैंने बहुत समझाया बहुत समझाया उसे। मार कर भी देख लिया। क्या खबर थी यूँ बदला लेगी मुझसे? अपनी चंद दिन की मोहब्बत माँ बाप की इज़्ज़त से ज़्यादा कीमती लगी उसे। वो हमें रुसवा कर गई नजीब। जैनब बुरी तरह रो पड़ी थी। उनके जुड़े हाथ जो नजीब ने अपनी गिरफ्त में ले लिए थे, यकलख्त वो गिरफ्त कुछ ढीली पड़ी थी। सामने आपा भी खड़ी थी। कहर बरसाती निगाहों से जैनब को घूर रही थी। मैं यही सुनगुन लेने आई थी कि बंद कमरे में कौन सा ड्रामा हो रहा है। अरे मैं तो पहले ही खटक गई थी कि दाल में कुछ काला है। ऐसी मुर्दनी छाई हुई थी इसके चेहरे पर। उन्होंने नफरत से रोती हुई जैनब को देखा था। इस हराफा माँ की बेटी से इसी तरह के करतूत की तवक्का थी। सारी उम्र मेरे भाई पर जादू किए रखा। बीवी के सिवा उसे कुछ नज़र ही ना आया। बेटी ने वैसा ही सहर मेरे बच्चे पर फूंक डाला। बावला हो गया वो उसकी चाहत में। कहता था, मर जाऊँगा। मलिहा के सिवा किसी से शादी ना करूँगा। दिल पर जब्र करके सिर्फ़ उसकी खुशी की खातिर तुम्हारे आगे दामन फैलाया। अब बताओ, क्या करूँ मैं? जिन पच्चीस लोगों को अपने साथ लाई हूँ, उन्हें क्या जाकर बताऊँ कि लड़की अपने किसी यार के साथ फरार हो गई? फुप्पो, प्लीज़, आगे एक लफ्ज नहीं। उस्मान ने अपने अंदर उमड़ती इश्तियाल की लहर को बहुत मुश्किल से कंट्रोल करते हुए उन्हें टोका। ये महज बीबी जान का खदशा है कि मलिहा वापस नहीं आएगी। मैं उसे ढूँढने जा रहा हूँ। वो वहीं यूनिवर्सिटी में ही होगी। उस्मान का लहजा पुर यकीन था। ना भाई, हमें तो तुम माफ़ करो। जानते बूझते किसी ऐसी लड़की को अपने बेटे के गले का तौक नहीं बनाऊँगी मैं। शादी के बाद अपने आशना के साथ फरार हो गई तो? खुदा के लिए आपा भी चुप हो जाएँ। नजीब ने उनके सामने बाकायदा हाथ जोड़ दिए थे। दिमाग अभी जैनब की बताई गई बात के सदमे से निकला न था कि आपा भी ने अलग हंगामा शुरू कर दिया था।
हाँ भाई, चुप भी आपा भी को ही करवाओ। अपनी बीवी से क्यों नहीं पूछते कि पहले ये मुंह में क्यों घुंघनियां डाले बैठी रही? अगर पहले मुंह से फूट देती तो काहे को आज हम यूं रुसवा होते? अब बताओ, अपने साथ आए मेहमानों से क्या कहूं जाकर? अरे मेरी तो बेटी के ससुराली भी साथ आए हैं, कितने फख्र और मान से आई थी सबको लेकर अपने भाई के घर। क्या पता था भाई के घर जाकर आपके मेहमानों के सामने मैं हाथ जोड़कर माजरत कर लेता हूँ, इसके सिवा और क्या कर सकता हूँ मैं? नजीब थके हारे अंदाज में बोले थे। ज़ैनब ने तड़प कर शौहर को देखा। आपा बी की तेवरियों के बल कम न हुए थे। सूरत हाल उनके लिए भी कम परेशान कुन नहीं थी। अपने ससुराल वालों और बेटी के मुमकिना ससुराल के सामने होने वाली सुबकी का तसव्वुर ही उनके लिए सुहाने रूह था। उन्होंने मलीहा का रिश्ता सिर्फ और सिर्फ उवैस की मलीहा के लिए दीवानगी देखकर मांगा था, लेकिन अब उन्होंने तनफ्फुर से सोचा, नजीब और ज़ैनब चाहे उनके सामने माथा रगड़ डालें, वो कभी मलीहा को उवैस की जिंदगी में शामिल नहीं करेंगी, लेकिन मेहमानों के सामने सुबकी का तसव्वुर उनके लिए खासा परेशान कुन था। कुछ देर इंतजार कर लें फुप्पो, इंशाअल्लाह मलीहा आ जाएगी। माँ का सुता हुआ चेहरा और बाप का परेशान चेहरा देखकर उस्मान ने ही दोबारा अपनी फूफी को मुखातिब करने की हिम्मत की। बस उस्मान, आपा बी ने बहुत नखवत से अपना हाथ फिजा में बुलंद किया। सब कुछ जानते बूझते अपने बेटे की जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। मुझे तो मलीहा वैसे भी पसंद ना थी, सिर्फ उवैस की जिद ने मुझे मजबूर कर दिया था। अब जब उवैस को सूरत हाल का इल्म होगा तो अपनी हिमाकत का एहसास भी हो जाएगा। लेकिन मैं जब आज तुम्हारे घर अपने बेटे की मंगनी की रस्म करने आई हूँ तो रस्म करके ही जाऊंगी। आपा बी की इस बेसरोपा बात पर सबने ही उन्हें उलझ कर देखा था। मिदहत मेरी भतीजी है, मेरा अपना खून। उवैस राजी ना हुआ था, वरना मैं तो तुमसे पहले मिदहत का रिश्ता ही मांगना चाह रही थी। आज मैं मिदहत की उंगली में उवैस के नाम की अंगूठी पहनाऊंगी। आपा बी ने मिदहत का रिश्ता न मांगा था, बल्कि अपना फैसला सुनाया था। ज़ैनब ने तड़प कर उन्हें देखा। मिदहत तो अभी बहुत छोटी है आपा बी, उवैस की और उसकी उम्रों में भी बहुत फर्क है। वो तो मैं तुमसे मुखातिब नहीं हूँ ज़ैनब। उन्होंने तनफ्फुर से ज़ैनब की बात काटी। हाँ नजीब, बताओ, घर आई बहन को जलील करके वापस भेजोगे या मुझे मिदहत को अंगूठी पहनाने दोगे? वो नजीब से मुखातिब हुई थी। नजीब के चेहरे पर बरसों की थकन सिमट आई थी। ज़ैनब मुल्तजी निगाहों से शौहर को देख रही थी। काश वो आपा बी को इनकार में जवाब दे दें। मिदहत तो अभी बहुत छोटी थी। उनकी कम उम्र बेवकूफ सी बेहद हसास तबीयत वाली बेटी, जिसको एफएससी में दाखिला लिए चंद माह ही हुए थे, डॉक्टर बनना जिसका जुनून था, उवैस भी जिसके छोटी बहनों की तरह ही लाड उठाता था। आपा भी एक कैसा बेजोड़ रिश्ता जोड़ना चाह रही थी। वो निगाहों ही निगाहों में शौहर को कुछ बोलने से बाज रखना चाह रही थी, लेकिन नजीब ने उनकी सिमत देखा ही ना था।
आप मिथत को अंगूठी पहना दें आपा भी, मुझे कोई ऐतराज नहीं। उन्होंने संजीदा और सपाट से अंदाज में जवाब दिया था। आपा भी शादा और फरहा वापस मुड़ गई थीं। ये आपने क्या कर दिया नजीब? मिथत जहनी तौर पर इस रिश्ते को मैंने जो किया, मेरे पास उसके सिवा कोई ऑप्शन ही ना था जैनब। नजीब ने शाकी अंदाज में उनकी बात काटी थी। वो चुप की चुप रह गईं। तुम्हें मलिहा की पसंदीदगी के मुतालिक मुझे लाइल्म नहीं रखना चाहिए था। वो किसी को पसंद करती है, ये कोई बड़ा इशू नहीं। अगर मुझे पहले इल्म होता तो मैं उवैस के रिश्ते पर हामी ही ना भरता। मुझे भी पहले नहीं पता था नजीब, ज़ैनब ने तड़प कर उनकी बात काटी थी। आज से पहले तो इल्म हो चुका था ना ज़ैनब, तुमने फिर भी मुझे बताना गवारा न किया। नजीब उनसे बेपनाह खफा लग रहे थे। ज़ैनब उन्हें बेबसी से देख कर रह गईं। जिस शौहर की आंखों में जिंदगी भर अपने लिए मोहब्बत देखी थी, उनकी सर्द मेहर निगाहें सहना ज़ैनब के बस से बाहर था। जो कुछ हुआ वो उसके लिए मलिहा को नहीं बल्कि ज़ैनब को कसूरवार समझ रहे थे। अगर मामला पहले उनके इल्म में आ जाता तो वो सलीके स्वभाव से आपा बी को इनकार कर सकते थे। हालांकि आपा बी ने फिर भी तूफान ही मचाना था। लेकिन अब जब वो अपने ससुराल वालों के अलावा अपनी बेटी के होने वाले ससुरालियों समेत भाई के घरान पहुंची थीं, नजीब चाहकर भी उन्हें खाली हाथ नहीं लौटा सकते थे। दिल पर पत्थर रखकर उन्होंने मिथत और उवैस के रिश्ते के लिए हाँ कर दी थी। ज़ैनब चुपचाप आंसू बहाने लगी थी। नजीब ने रुककर बीवी के आंसू पोंछने की जरूरत महसूस न की। वो कमरे से बाहर चले गए थे। पीछे उस्मान मां को साथ लगाए तसल्ली देने लगा था। जिस वक्त आपा भी हैरान परेशान और हवास बाख्ता सी मिथत को अंगूठी पहना रही थी, मलिहा घर वापस लौटी थी। वो भी हैरत भरी निगाहों से मां को तकने लगी। ज़ैनब ने उसकी जानिब से मुंह फेर लिया। सच यही था कि वो अपनी बेटी की शक्ल तक ना देखना चाहती थी। इससे पहले मलिहा पर किसी और की नजर पड़ती, उस्मान बहन का हाथ पकड़कर एक तरफ ले गया। आपा भी रस्म करके बहुत मसरूर अंदाज में वापस लौटी थी, लेकिन नजीब हाउस में जैसे मर्द का समा था। मिदहत को तो अभी तक सारी सूरत हाल का ठीक से इल्म भी ना हो सका था। नजीब ने महज उससे इतना कहा था कि आज उसे अपने बाप की इज्जत की खातिर लब सिए रखने हैं और जो कुछ हो रहा है उसे होने देना है। कम उम्र और कम अकल सी मिदहत की समझ में ये बात आ गई थी। उसने बाप का मान और इज्जत रख ली थी। वो दिल में मचलते सवालों को जबान पर ना लाई थी। आपा बी ने उसे अंगूठी पहनाई और उसने पहन ली। ज़ैनब का दिल उसकी सादत मंदी पर धाड़े मार कर रो रहा था। मलिहा ने साबित कर दिया था कि वो नजीब को अपना बाप समझती ही नहीं। समझती होती तो मिदहत की जगह वो बैठी होती। नजीब ने सारी उम्र उनकी बेटी की कितने प्यार से परवरिश की और वो उस प्यार को अपना हक समझकर वसूल करती रही।
अपनी चंद रोजा मोहब्बत उसे बाप की इज्जत से कीमती लगी थी। हमेशा सर उठाकर चलने वाले नजीब के कंधे आज कितने झुके झुके लग रहे थे। ज़ैनब खुद में उनसे निगाहें मिलाने की हिम्मत न पा रही थी। उवैस उम्र में मिथत से दस ग्यारह साल बड़ा था। रात को मलीहा डरते डरते उनके पास आई थी। मुझे माफ कर दें बीबी जान, बाय गॉड, आज जो हुआ मैं ऐसा हरगिज ना चाहती थी। उसने माँ को सफाई देने की कोशिश की। ज़ैनब ने उस पर तनफ़्फ़ुर भरी निगाह डाली। आशिर का एक्सीडेंट हो गया था बीबी जान, वरना मैं उसके गले में आंसुओं का गोला सा अटका था। माँ की खामोश नफरत भरी निगाहें उसका दिल चीर रही थीं, फिर भी वो वजाहत देने की अपनी सी कोशिश किए गई। आप मेरा यकीन करें, अगर आप ये समझ रही हैं कि मैं मंगनी से बचने की खातिर इतनी देर घर से बाहर रही तो ये गलत है। हालात ही कुछ ऐसे हो गए थे, आशिर को होश आने से पहले मेरा किसी और तरफ ध्यान ही न गया, वरना मैंने सोचा था कि मैं आज चुपचाप आपा बी से अंगूठी पहन लूं, बाद में मैं बाबा को सारी हकीकत बता देती। आपने तो मेरी बात सुनी ही ना थी। बाबा यकीनन मेरा साथ देते हुए ये रिश्ता खत्म कर देते। अपनी दानिस्त में वो सफाई पेश कर रही थी। ज़ैनब का चेहरा गुस्से से सुर्ख पड़ गया था। जब तुमने ये सोच ही रखा था कि तुम्हारी खातिर तुम्हारा बाप अपने कौल से फिर जाएगा तो फिर मलाल क्यों कर रही हो? जो होना था आज हो गया। मंगनी टूटना तुम्हारे नजदीक मजाक था, फिर तुम्हारे बाप का शमला नीचा ना होता। शुक्र है आज मिथत ने कुर्बानी देकर हमें जलील होने से बचा लिया। तुमने तो अपने बाप को रुसवा करने में कोई कसर ना छोड़ी थी। वो बोलते बोलते हाँफ गई थी। गुस्से की शिद्दत से उनके लब कपकपा रहे थे। मलीहा उन्हें बेबसी से देखे जा रही थी। और मैं बेवकूफ हूँ जो बार बार नजीब को तुम्हारा बाप कहकर मुखातिब कर रही हूँ। तुम्हारी रगों में तो जुबैर शाह जैसे कमजर्फ शख्स का खून दौड़ रहा है, आज साबित हो गया। ज़ैनब, बस एक लफ्ज मजीद मत कहना। नजीब न जाने किस लम्हे कमरे में दाखिल हुए थे। उन्होंने बीवी को इंतहाई नागवारी से टोका। वो यकलख्त चुप हो गई थी। नजीब मलीहा की जानिब मुतवज्जा हुए जो खफत और शर्मिंदगी के जेर असर उंगलियां चटका रही थी। तुम उस लड़के से कहो कि मुझसे आकर मिले, बल्कि अपने घर वालों के साथ आए। अगर मुझे लोग मुनासिब लगे तो मैं तुम्हारी ख्वाहिश पूरी कर दूंगा। उन्होंने मलीहा को कतरे नरमी से मुखातिब किया। सॉरी बाबा, सॉरी फॉर एवरीथिंग। मलीहा उनसे बेसाख्ता लिपट कर ज़ारो कतार रोने लगी। उन्होंने धीरे से उसका सर थपथपा कर खुद से अलग किया। ज़ैनब अजीब से महसूसात में घिर गई थीं। मलीहा कमरे से चली भी गई, फिर भी वो शौहर से नजरें ना मिला पा रही थीं।
मलीहा का कसूर इतना बड़ा नहीं है। गलती मेरी थी कि उससे पूछे बिना उसकी ज़िंदगी का फैसला कर दिया। लेकिन काश ज़ैनब, जब तुम्हें मामले का इल्म हो गया था तो तुम मुझे बेखबर ना रखती। तुम मलीहा को दोष दे रही हो, लेकिन तुमने खुद मुझे उसका बाप समझा ही नहीं। अगर तुम मुझे हकीकत हाल से बाखबर कर देती, चाहे दो दिन पहले ही सही, तो वो ना होता जो आज हुआ। ज़ैनब ने खामोशी से शौहर का शिकवा सुना था। वो जवाब में कुछ ना बोली। उनके पास बोलने के लिए कुछ बचा ही ना था। मलीहा ने उन्हें शर्मिंदगी के मुस्तकिल अजाब में मुब्तला कर दिया था। मिदहत के लबों पर भी चुप लग गई थी। वो मलीहा के लिए उवैस की चाहत से बखूबी आगाह थी। बाप की इज़्ज़त के खातिर वो इस बेजोड़ और अनचाहे रिश्ते में बन तो गई थी, लेकिन उसका जहन इस हकीकत को कबूल ही न कर पा रहा था। बाबा ने ये मेरे साथ क्या कर दिया बीबी जान? उवैस भाई तो मेरे लिए बिल्कुल भाइयों जैसे हैं। उवैस भाई मलीहा आपी को दीवानों की तरह चाहते हैं। उनकी शरीक सफ़र मलीहा आपी को ही बनना चाहिए था। बाबा ने तुम अपने बाबा को बार बार क्यों दोष दे रही हो मिदहत? ज़ैनब ने आजरता लहजे में बेटी की बात काटी। ये सब मलीहा का किया धरा है, वो किसी और को पसंद करती है। उनके लहजे में बरसों की थकन थी। उवैस भाई से ज़्यादा आपी को कौन चाह सकता है भला? आपने कभी उवैस भाई को मलीहा आपी की जानिब तकते हुए देखा है बीबी जान? उनकी आँखों में कंदीलें सी जलने लगती हैं। मुझे हैरत होती है कि उवैस भाई के जज्बों की तपिश मलीहा आपी तक क्यों नहीं पहुँची। मिदहत हैरान हो रही थी और ज़ैनब उससे बढ़कर हैरान थी। वो तो मिदहत को कम अकल और बेवकूफ़ सा समझती थी। उसे तो इस चीज़ की भी खबर थी जिससे पूरा घर बेखबर था। उवैस भाई की दीवाना वार चाहत मलीहा आपी से अपना आप मनवा ही लेती। मैं सब कुछ जानते पूछते कैसे उवैस भाई की ज़िंदगी में शामिल हो सकती हूँ? मिदहत आँखों में आँसू भर कर माँ से वो सवाल कर रही थी, जिसका उनके पास कोई जवाब न था। नजीब ने मलीहा से कहा था कि वो आशिर को उनसे मिलवाने ले आए। आशिर अगले ही रोज नजीब हाउस पहुँच गया था। नजीब के कहने के बावजूद ज़ैनब उससे न मिली थी। उनकी बेटी ने उनका इतना दिल दुखाया था कि अब बेटी के लिए दिल खुद ब खुद पत्थर बन गया था। नजीब ने आशिर को सनद कबूलियत बख्श दी थी। अच्छा लड़का है आशिर, सुलझी हुई शख्सियत का मालिक, मुहज़्ज़ब और तालीम याफ्ता। माँ बाप फौत हो चुके हैं। वालदैन की इकलौती औलाद है। उनके इंतकाल के बाद बेवा खाला ने उसकी परवरिश की है। माली लिहाज से फैमिली बैकग्राउंड मज़बूत नहीं है, लेकिन लड़का पढ़ा लिखा है, ज़हीन, फिर आगे पढ़ने की लगन है।
इंशाअल्लाह मलिहा उसके साथ अच्छी जिंदगी गुजारेगी। नजीब बीवी के बगैर पूछे उन्हें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। वो जैसा भी है, मुझे उससे कोई सरोकार नहीं। मेरे बस में होता तो आज उसे अपने घर की दहलीज पार न करने देती। ज़ैनब मलिहा का कसूर बख्शने पर तैयार न थी। मसाइल का हल निकालने के लिए हकीकत पसंद बनकर सोचना पड़ता है ज़ैनब बेगम। औलाद की गलती चाहे जितनी मर्जी बड़ी हो, वालदैन का ज़र्फ उससे भी बड़ा होना चाहिए। नजीब ने उन्हें रसानियत से मुखातिब किया। ज़ैनब चंद लम्हों के लिए खामोश हो गई थी। मिदहत बहुत परेशान है। वो जानती है ओवैस मलिहा को चाहता था। वो ओवैस और अपने दरमियान जुड़े नए रिश्ते को ज़हनी तौर पर कबूल नहीं कर पा रही। उन्होंने धीरे से नजीब को मुखातिब किया। इस बार चंद लम्हों के लिए खामोश होने की बारी नजीब की थी। उसे समझाइए, वक्त गुजरने के साथ सब कुछ सही हो जाएगा। ओवैस समझदार लड़का है, वो अपने तर्ज अमल से खुद ही मिदहत के दिल में छुपे खदशात खत्म कर देगा। भांजे के मुताल्लिक नजीब हद से ज्यादा खुशगुमान थे। ज़ैनब ने दिल में दुआ की थी कि उनकी खुशगुमानी दुरुस्त साबित हो। मलिहा के पेपर्स खत्म होने के साथ ही आशिर की खाला शादी की तारीख लेने आ गई थी। आशिर पार्ट टाइम जॉब पहले ही कर रहा था। उसकी जहानत और तालीमी काबिलियत की बिना पर शहर के मशहूर प्राइवेट कॉलेज में लेक्चररशिप की ऑफर हुई थी। तनख्वाह ठीक ठाक थी। आशिर ने ऑफर कबूल कर ली थी, लेकिन उसे उम्मीद थी कि वो बहुत जल्द सरकारी मुलाजमत भी हासिल कर लेगा। नजीब ने आशिर की खाला को उनकी ख्वाहिश के मुताबिक शादी की तारीख दे दी थी। ज़ैनब भी बेटी से कब तक खफा रहती। बेशक उनके और मलिहा के दरमियान झिझक और सर्द मेहरी की अजीब सी फिजा कायम थी। झिझक मलिहा की जानिब से और सर्द मेहरी उनकी जानिब से। लेकिन अब बेटी की मुतवक्का जुदाई के ख्याल से उनका दिल पिघल सा गया था। वो शादी की तैयारियां करने लगी थी। मिदहत भी अपना गम पसे पुश्त डालते हुए बहन की खुशी में दिल से शरीक थी। उस्मान जिम्मेदार भाई का सबूत देते हुए सब काम अपनी निगरानी में करवा रहा था। किस धूमधाम से उनकी बेटी विदा होने जा रही थी। ज़ैनब की आंखें एहसास तशक्कुर से भीग भीग जाती, लेकिन जाने क्यों उनका दिल किसी अनहोने खदशे से डर रहा था और वो अनहोनी होकर रही। शादी से ठीक बीस दिन पहले आपा बी की आमद हुई थी। वो बेहद जलाली मूड में थी। चुप चुपाते मलिहा की शादी की तारीख रख ली और मुझे खबर तक न होने दी।
एक दो रोज में कार्ड लेकर मैं आपके पास आने ही वाला था आपा भी, नजीब ने उन्हें रसानियत से मुखातिब किया, जबकि जैनब नंद के तेवर देखकर इंतहाई खाइफ हो रही थी। जाने वो अब क्या कहने वाली थी। माना मलीहा से मेरा कोई रिश्ता नहीं, ना ही मुझे उसके किसी मामले में बोलने का हक है, लेकिन मिदहत तो तुम्हारे घर मेरी अमानत है। तुम अपनी बीवी की बेटी को धूमधाम से रुखसत करने लगे हो तो मुझे मेरा कसूर बताओ, हमें इंतजार में क्यों लटका रखा है? मुझे मलीहा के साथ मिदहत की रुखसती चाहिए। आपा बी ने कतई अंदाज में अपना मुतालबा भाई के सामने रखा। लेकिन आपा भी यूं अचानक? नजीब सही मायनों में उनकी बात सुनकर गड़बड़ा गए थे। क्यों? मलीहा की शादी यूं अचानक तय नहीं की तुमने? वो चहक कर बोली थी। मलीहा पढ़ाई से फारिग हो चुकी है आपा भी, शादी के लिए उसकी यही उम्र मुनासिब है, जबकि मिदहत तो अभी इंतहाई कम उम्र है। आपकी ख्वाहिश पर मैंने उसकी मंगनी तो कर दी, लेकिन मैं अभी उसकी शादी नहीं कर सकता। नजीब ने ठहरे ठहरे लहजे में बहन को मुखातिब किया। बहुत खूब, यानी मेरी ख्वाहिश पर तुमने बेटी की मंगनी की? आपा भी इस्तेहसाइया अंदाज में हंसी थी। अरे ये क्यों नहीं कहते कि तुम्हारी बीवी की बेटी ने जिल्लत का जो गढ़ा तुम्हारे और मेरे लिए खोदा था, उससे बचने की खातिर तुम मेरी तजवीज पर राजी हुए। इसके सिवा तुम्हारे और मेरे पास कोई रास्ता बचा था क्या? वो चहक कर पूछ रही थी। गुजरी बातों को दोहराने से क्या हासिल आपा भी, रिश्ते आसमानों पर बनते हैं। ओवैस का जोड़ मिदहत से ही लिखा गया होगा। मिदहत मेरे पास आपकी अमानत है, लेकिन आप खुद सोचें, क्या शादी के लिए उसकी उम्र मुनासिब है? फिर अभी उसकी तालीम भी अधूरी है। नजीब अपने असली नरम लहजे में बहन को समझाने की कोशिश कर रहे थे। और मेरे बेटे के मुताल्लिक क्या कहते हो? क्या उसकी शादी के लिए यही मुनासिब उम्र नहीं है? मिदहत की पढ़ाई खत्म होने के इंतजार में मैं उसे बूढ़ा कर दूं? दोनों की उम्रों में जितना फर्क है वो तो खत्म होने से रहा। मेरी जगह पर तुम अपने आप को रखकर सोचो। उवैस मेरा इकलौता बेटा है, उसके सर पर सेहरा सजाने का अरमान कब से मेरे दिल में दबा है। सौ बीमारियां मेरी जान को चिमटी हैं। मैं आज हूँ कल रहूं ना रहूं। तुम चाहते हो बेटे की शादी का अरमान मेरे सीने में दबे का दबा ही रह जाए। आपा बी ने यकलख्त टोन बदली थी। उनकी आंखों से गिरते आंसुओं ने नजीब को बौखला दिया था। आपका कहना बजा है आपा भी, लेकिन मुझे थोड़ी सी मोहलत तो दे दें। मेरा बिजनेस आजकल डाउन जा रहा है। दो बच्चियों की बैक वक्त शादी की तैयारियां, वो भी इतने शॉर्ट नोटिस पर। पहले जहन में होता तो। नजीब ने परेशान होकर बात अधूरी छोड़ी थी।
आपा भी ने ज़ैनब पर एक कटीली निगाह डाली। वो शर्मिंदगी से ज़मीन में गड़ सी गईं। नजीब ने उनसे माली मुश्किलात का तज़किरा तक न किया था। वो बहुत धूमधाम से मलीहा की शादी की तैयारियाँ करने में मसरूफ थे। अब भी आपा भी प्रेशर ना डालती तो शायद ये बात उनके मुँह से ना निकलती। मैं तुम्हारी बहन हूँ नजीब, तुम्हारी मुश्किलात समझ सकती हूँ मेरे भाई। मेरी वजह से इन मुश्किलात में इजाफा हो, ये मुझे हरगिज़ गवारा नहीं। तुम सिर्फ़ मलीहा की शादी के खर्चे पूरे कर लो। वो गैरों में जा रही है, वहाँ तुम्हारी नाक ऊँची रहनी चाहिए। जबकि मिदहत तो मेरी अपनी भतीजी है, मेरा अपना खून, वो मुझे दो जोड़ों में भी कबूल है। मेरा तुमसे कोई मुतालबा नहीं, बस तुम मुझे खाली हाथ ना लौटाओ, मुझे भी मिदहत की रुखसती की तारीख दे दो। आपा भी इस बार बहुत लजाजत से भाई को मुखातिब कर रही थीं। ज़ैनब उनके पल पल बदलते रंग देखकर हैरत से साकित थीं। नजीब भी बहन के आगे बेबस सा होकर खामोश हो गए थे। जिस तरह तुमने मुझे अपना जानकर मेरे सामने अपना मसला रखा, मुझ दुखियारी की ज़िंदगी में भी सुकून नहीं है। अब मैं तुमसे क्या छुपाऊं कि सिर्फ़ और सिर्फ़ ओवैस की खातिर मैं तुम्हारे सामने झोली फैलाने पर मजबूर हुई हूँ, वरना मैं काहे को शादी की इतनी जल्दी मचाती। मेरा बेटा इस औरत की बेटी के शोक में गम से दीवाना हुआ पड़ा है नजीब। अंधी मोहब्बत करता था वो मलीहा से। ये जानकर कि मलीहा किसी और को पसंद करती है, उसे ऐसा धचका लगा है कि वो अपने आप से बेगाना हो गया है। मिदहत ही है जो शादी के बाद मेरे टूटे बिखरे बेटे को समेट सकती है। मुझे मायूस ना लौटाओ नजीब। बहन न समझो, ये समझो कि एक दुखी माँ तुम्हारे पास फरियाद लेकर आई है। आपा बी ने नजीब के आगे अपने हाथ जोड़ दिए थे। ज़ैनब खामोशी से कमरे से उठकर चली गईं। वो ज़िंदगी में कभी भी इतनी शर्मिंदगी से दो चार ना हुई थी। उनकी बेटी ने उनके शरीक सफ़र को किस इम्तिहान में डाल दिया था। मलीहा के लिए गुस्से और नाराज़गी के जो जज्बात सरासर पड़े थे, वो नफरत बनकर उभर आए। मलीहा टेलीफोन पर किसी से बात कर रही थी। उसके चेहरे पर फूटती शफक बता रही थी कि फ़ोन आशिर का है। ज़ैनब का जी चाहा अपनी बेटी का खुशी से तमतमाता चेहरा थप्पड़ों से सुर्ख कर दें। उसकी खुदगर्जी और एहसान फरामोशी की वजह से बाप के कंधे वक्त से पहले झुक गए थे। छोटी बहन बेकसूर मसलूब होने जा रही थी। ज़ैनब जानती थी नजीब का फैसला क्या होगा। वो बहन के आंसुओं के आगे हार गए थे। मलीहा के साथ मिदहत की रुखसती की तारीख भी दे दी गई थी। मिदहत जो अपनी किस्मत को हालात के धारे पर छोड़ते हुए सारी सोचों को जहन से झटक कर मलीहा की शादी में गाए जाने वाले गीतों की प्रैक्टिस कर रही थी, उसे अपनी शादी की खबर मिली तो वो शश्तर रह गई थी। बाबा ने एक बार फिर फुप्पो की बात मान ली, मेरे लिए कोई स्टैंड नहीं लिया। मैं तो खुद को ये सोच सोच कर तसल्ली देती थी कि ओवैस भाई खुद ही ये रिश्ता तोड़ देंगे।
मेरी खुशगुमानी थी कि कुछ न कुछ ज़रूर ऐसा हो जाएगा कि इस अनचाहे बंधन से मेरी जान छूट जाएगी। लेकिन बाबा तो मुझे जानते बूझते कुएँ में धकेल रहे हैं। आखिर क्यों बीबी जान? वो बाप से शाकी होकर माँ के सीने में सर छुपाए सिसक रही थी। ज़ैनब उसके क्यों का क्या जवाब देती? बस मुस्महिल अंदाज में उसके सर के बालों में उंगलियाँ फेरती रहीं। भले से आपा भी ने कह दिया था कि उन्हें मिदहत कपड़ों के दो जोड़ों में भी कबूल है, लेकिन नजीब ने इस पेशकश को रस्मी ही लिया था। उन्होंने ज़ैनब को माकूल रकम थमा कर मिदहत के जहेज की तैयारी शुरू करने का कहा था। दो चार दिन तक और रकम का इंतज़ाम हो जाएगा। आप फ़िलहाल कपड़े और क्रॉकरी खरीदें, जेवर और फर्नीचर उसके बाद ले लेंगे। ज़ैनब ने शौहर की सिमत देखा। वो जानती थी नजीब आजकल किस कदर परेशान हैं। मिदहत की शादी के अचानक फैसले पर भी और दो दो शादियों के अखराजात की वजह से भी। उन्होंने अपना जेवर लॉकर में से निकलवा कर नजीब को देना चाहा था। ये जरा पुराने डिज़ाइन का है, वरना बच्चियों को यही चढ़ा देते। आप इसे फरोख्त करके शादी के दूसरे खर्चे निपटा लें। ये जेवर आप अपनी बहू के लिए रख लें, शादियों के खर्चे निपट जाएँगे, आप फ़िक्र न करें। नजीब ने उन्हें मुस्कुराकर मुखातिब किया, मगर ज़ैनब किसी तौर शर्मिंदगी के असर से बाहर नहीं निकल पा रही थीं। सच तो ये था कि वो खुद में इस आला ज़र्फ शख्स से निगाहें मिलाने का हौसला न पाती थीं, जिसने कभी ये जताया तक न था कि मलीहा की वजह से फैमिली किस कदर क्राइसिस में मुब्तला हो चुकी है। नजीब की लाडली मिदहत बाप से शाकी और खफा थी। उस्मान भी एक दो बार उनसे उलझ चुका था कि उन्हें आपा बी की इमोशनल ब्लैकमेलिंग के आगे सर नहीं झुकाना चाहिए था। नजीब के लिए औलाद की ये खफगी और नाराज़गी बहुत तकलीफ़ दे थी। ज़ैनब नजीब के चेहरे से उनके दिल का हाल पा जाती थी। ऐसे में ज़ैनब का अपना दिल बहुत कर लाता था। उन्हें इस सब की जिम्मेदार अपनी मलीहा लगती थी। अगरचे घर में कोई दूसरा मलीहा को मौरिद इल्ज़ाम ना ठहरा रहा था और ये चीज़ ज़ैनब की पशेमानी और शर्मिंदगी में मजीद इजाफा कर रही थी। उन्होंने रद्द अमल के तौर पर मलीहा से दोबारा बेगानगी भरा रवैया अपना लिया था। मलीहा खुद भी शर्मिंदा थी, माँ से माफ़ी मांगना चाहती थी, लेकिन उन्हें न मलीहा से कोई सरोकार था, ना उसकी माफ़ी से। वो माइयों के जर्द जोड़े में मलबूस मिदहत को सीने से चिमटा कर आँसू बहाती थी और पास बैठी मलीहा माँ को मुंतजिर और प्यासी निगाहों से तकती रह जाती। दो जोड़ों में मिदहत को ब्याह कर ले जाने का दावा करने वाली आपा बी ने मुतालबा किया था कि मिदहत और मलीहा की रुखसती अलग अलग दिन रखी जाए। वो शहर के बेहतरीन होटल में दोनों बहनों की रुखसती के इंतजामात कर चुके थे।
ऐन मौके पर इस फरमाइश से नजीब परेशान हो गए। किस मुश्किल से इस अचानक शादी के खर्चे का बंदोबस्त किया था। होटल के अगले रोज की दोबारा बुकिंग करवाना, डबल खर्चा पड़ता सो पड़ता होटल वालों ने भी माजरत कर ली थी। शादियों का सीजन था। एक और शादी के लिए पहले ही होटल की बुकिंग हो चुकी थी। भाग दौड़ के बाद बहुत मुश्किल से एक औसत दर्जे के मैरिज हॉल की बुकिंग मिल सकी थी। शहर के बेहतरीन होटल में आशिर बारात लेकर आया था और पूरी धूमधाम से मलीहा उसके संग रुखसत हो गई। अगले रोज आपा बी ने ओवैस की बारात लेकर आना था। बारात किसी बहुत दूर दराज शहर से नहीं आनी थी। डेढ़ दो घंटे की मुसाफत थी, लेकिन घड़ी की सुइयां आगे सरकती जा रही थी और बारात का कोई नामो निशान न था। नजीब बार बार आपा भी को फोन कर रहे थे, लेकिन वहां से कोई फोन न उठा रहा था। मिदहत ब्यूटी पार्लर से तैयार होकर आ चुकी थी। निकाह ख्वां मौजूद थे, मेहमानों से पंडाल भरा हुआ था और अब तो सभी इस ताखीर का सबब दरियाफ्त कर रहे थे। शादी ब्याह में ऐसी देर सवेर कभी कभार हो ही जाती है। ये ज्यादा तशवीश की बात नहीं थी। ज्यादा फिक्र इस बात की थी कि दूल्हा वालों से राब्ता ही मुमकिन न हो रहा था। फिर आखिर आपा बी का फोन आया था। वो फोन नहीं था, नजीब के लिए मौत का परवाना था। उवैस घर छोड़कर कहीं चला गया है नजीब, मेरा इकलौता बेटा, मेरी जिंदगी भर की पूंजी। हाय हाय, मैं किससे फरियाद करूं? उस हराफा मलीहा की वजह से हुआ है ये सब। जाने क्या जादू पढ़कर फूंका था उसने मेरे बेटे पर। दीवाना हो गया है वो इसके पीछे। कहता था मलीहा नहीं तो कोई नहीं, और मिथत तो हरगिज नहीं। मैं समझती थी शादी के बाद इश्क का भूत सर से उतर जाएगा, लेकिन वो तो अपनी बात का पक्का निकला। सुबह से घर से गायब है, कोई अता पता नहीं। हम बर्बाद हो गए नजीब, तबाह हो गए। आपा भी बैन कर रही थीं। नजीब ने बिना कुछ कहे फोन बंद कर दिया। उनके चेहरे की रंगत खतरनाक हद तक सर्द पड़ चुकी थी। पास खड़ी जैनब ने घबराकर उनके शाने पर हाथ रखा। नजीब ने टूटे फूटे अल्फाज में उन्हें आपा बी की गुफ्तगू से आगाह किया था। फिर वो सीने पर हाथ रखकर झुकते चले गए। वो रात जैनब के लिए कयामत की रात थी। आज भी उस रात का तसव्वुर करके वो पहरों रोती थी। वो जिंदगी से भरपूर शख्स, उनके सर का सायबान, उनका शरीक सफर, जवानी की बहारें गुजार लेने के बावजूद वो इस वक्त भी कितना वजी और खूबसूरत था। बच्चे कहते थे, बाबा तो हमारे बड़े भाई लगते हैं। उस शख्स को जैनब ने टूट कर चाहा था और वो चाहे जाने के ही लायक था।
सरापा मोहब्बत, सरापा खुलूस मुरव्वत, वो शख्स अब आईसीयू में पड़ा, ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहा था। ज़िंदगी लम्हा बलम्हा उससे रूठती जा रही थी और उसके चाहने वालों के दिल शिद्दत गम से फटे जा रहे थे, मगर कोई कुछ करने पर कादिर न था। शिद्दत गम से आपा भी भी निढाल थी, मगर वो ज़ैनब की समातों में जहरीले फिक्रे उंडेलने से बाज न आ रही थीं। वो कह रही थी कि अगर नजीब को कुछ हुआ तो जिम्मेदार ज़ैनब और मलीहा होंगे। अगर मलीहा उवैस से रिश्ते पर राज़ी हो जाती, मंगनी वाले रोज गायब ना होती तो ये सब कुछ ना होता। जो अब हुआ था, तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे का दिल उजाड़ा और मेरे भाई की ज़िंदगी उजाड़ी। मेरा भाई आस्तीन में सांप पालता रहा। हाय मेरा भाई, मेरा शहजादों जैसा भाई, कैसे लाचार होकर बिस्तर पर पड़ा है। आपा भी तड़प तड़प कर रो रही थी और फिर वहीं उवैस भी आ गया था। जाने उसे किसने नजीब रजा के हार्ट अटैक की इत्तला दी थी। वो खुद शर्मिंदा, निठाल और मुस्महल था और जब ज़ैनब की बार बार की इल्तिजाओं के बाद डॉक्टर्स ने उन्हें और उस्मान को जरा देर के लिए नजीब के पास जाने की इजाज़त दी थी तो आपा भी भी उवैस का हाथ पकड़कर ज़बरदस्ती अंदर घुस गई थी। नजीब को अगरचे होश आ गया था, लेकिन हालत अब भी तशवीशनाक थी। देखो नजीब, उवैस आ गया है, तुम जल्दी से ठीक हो जाओ, फिर अपने हाथों से अपनी मिदहत को उवैस के साथ रुखसत करना। आपा भी भाई का माथा चूम कर रो पड़ी थी और जब डॉक्टर के नाराज़ होने पर ना चाहते हुए उन्हें नजीब के पास से हटना पड़ा था, तब नजीब ने नकाहत भरे लहजे में ज़ैनब और उस्मान को मुखातिब किया। मेरे बाद गुस्से और जज्बात में कोई गलत फैसला मत करना। मिदहत ने उवैस के नाम का जोड़ा पहन लिया था। दुनिया ये बात कभी नहीं भूलेगी। उस्मान जज्बाती और ना समझ है और ज़ैनब, तुम भी सदा घर की चार दीवारी में रही हो। दुनिया को परखने की सलाहियत तुम में भी नहीं। अजनबी और अनजान लोगों को आजमाने के बजाय उवैस को एक मौका और दे देना। आगे मेरी मिदहत का नसीब। अल्लाह आपका साया हमारे सरों पे कायम रखे। आप ठीक हो जाएँ, बाकी बातें बाद में देखी जाएँगी। ज़ैनब उनके हाथ थाम कर सिसक पड़ी थी। वो नहीफ आवाज़ में मजीद कुछ कह रहे थे, लेकिन वो आवाज़ समात के काबिल न थी। नजीब की हालत बता रही थी कि उनकी ज़िंदगी की लौ बुझने वाली है और महज चार घंटे के बाद ज़ैनब के बदतरीन खदशात सच हो गए। ज़िंदगी का साथी साथ छोड़ गया था। पहाड़ जैसा गम सीना चीर रहा था, लेकिन उन्हें नजीब की निशानियों के लिए खुद को संभालना पड़ा था। नजीब की लाडली मिदहत बाप के बिछड़ने पर होशो हवास खो बैठी थी। लंबा चौड़ा उस्मान माँ के सीने में सर छुपाकर बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रो रहा था।
रोने वालों में मलीहा भी शामिल थी। शिद्दत गम से वो भी निढाल हुई जा रही थी, लेकिन उसकी माँ दूसरी औलादों की तरह उसे अपने सीने से चिमटा कर चुप न करवा रही थी। ज़ैनब का बस चलता तो वो मलीहा को नजीब का चेहरा तक न देखने देती और ये काम ज़ैनब से पहले आपा ने कर लिया था। तुम अपना मनहूस चेहरा लेकर दफा क्यों नहीं हो जाती? मेरा भाई तुम्हारी वजह से अपनी जान से गया है। वो मलीहा पर धाड़ी थी। मेरे बाबा की मौत की जिम्मेदार आप हैं पुप्पो, मुझे दोष मत दें। गम की शिद्दत से मलीहा के हवास भी साथ छोड़ रहे थे। वो चिल्लाई तो उसकी आवाज आपा भी से भी ज्यादा बुलंद थी। मक्कार, हराफा, पहले मेरे बेटे को अपने इश्क के जाल में फंसाया, फिर उसे आपा बी की बात सुनकर मलीहा मजीद बिफरी थी। मुझ पर बोहतान मत लगाएं, आपकी इन्हीं उल्टी सीधी बातों की वजह से मेरी माँ मुझसे बदगुमान हो गई है। आप और आपके बेटे की वजह से हमारी फैमिली बर्बाद हो गई। मेरे बाबा को आपने इतना इमोशनल ब्लैकमेल किया कि उनके आसाब जवाब दे गए। रही सही कसर आपके बेटे ने पूरी कर दी। मैंने तो महज मंगनी से इनकार किया था ना, वो बारात वाले दिन घर से भाग गया। मेरे बाबा ये सदमा सहार ही न सके। मेरी छोटी बहन की जिंदगी बर्बाद करने में आपने कोई कसर नहीं छोड़ी। आप बहुत जालिम हैं, बहुत जालिम हैं आप, मलीहा चिल्ला रही थी। ज़ैनब से मजीद बर्दाश्त न हुआ और वो उसका हाथ पकड़कर खींचती हुई दूसरे कमरे में ले गई। नजीब ने तुम पर जितनी मोहब्बत और शफकत लुटाई है उसका ही लिहाज कर लो। खुदा के लिए मैयत का घर तमाशा गाह ना बनाओ, रहम करो हमारे हाल पर। उन्होंने मलीहा के आगे दोनों हाथ जोड़ दिए थे। बीबी जान, मलीहा ने तड़प कर उन्हें देखा था। मैं तुमसे कलाम नहीं करना चाहती थी। इस घर से चली जाओ मलीहा, मैं दोबारा तुम्हारी शक्ल तक नहीं देखना चाहती। बीबी जान, आप मुझे घर से निकाल रही हैं? मलीहा सिसक पड़ी थी। तुम्हें इज्जत से रुखसत कर चुके हैं हम, पूरी धूमधाम से, तुम्हारे हक से कहीं ज्यादा देकर। नजीब ने तुम्हें तुम्हारे मुंतखब करदा शख्स के साथ तीन दिन पहले रुखसत कर दिया है। जाओ मलीहा, अपने घर, अपनी मोहब्बत के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजारो। इस घर में बसने वाले बेसाहिबान तो हो ही चुके, तुम हमें दुनिया के सामने मजीद रुसवा करने पर तुली हो। ज़ैनब बोलते बोलते निढाल हो गई थी। मलीहा कुछ न बोली थी, बस सदमे और बेयकीनी से माँ को देखती रही। दुनिया के सामने मिदहत की शादी में ताखीर का सबब नजीब को होने वाला हार्ट अटैक था।
तुमने वो भरम भी तोड़ दिया। मेरी मासूम बच्ची पर रहम खाओ। तुम्हारी हठधर्मी की सजा मिदहत को भुगतना पड़ी थी। जाने आगे भी उसके नसीब में क्या लिखा है। नजीब के लबों पर आखिरी वक्त तक मिदहत का नाम था। वो मिदहत की फिक्र लिए दुनिया से रुखसत हुए और उसका सबब तुम हो मलिहा, तुम हमारी जिंदगियों से दूर चली जाओ। मैं जीते जी तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहती। ज़ैनब ने कर्ब से आंखें मीच ली थीं। मलिहा फटी फटी निगाहों से माँ को देखती रही, फिर मुंह पर हाथ रखकर अपनी घुटी घुटी चीखें रोकती तेजी से कमरे से निकल गई थी। उसने माँ के कहे की लाज रख ली थी। उस दिन के बाद उसने दोबारा नजीब हाउस की दहलीज पार न की। नजीब के चहलम के बाद आपा भी सादगी से मिदहत को उवैस के संग रुखसत करवा के ले गई थी। हालांकि उस्मान इस शादी पर राजी न था। इस किस्से को यहीं खत्म कर दें बीबी जान, मिदहत अभी बहुत कम उम्र है, उसके सामने पूरी जिंदगी पड़ी है। हम मिदहत के लिए कोई अच्छा सा बंदा और माकूल सा घराना ढूंढ लेंगे। बाबा जिंदगी की आखिरी सांसों में मायूसी की इंतहा पर थे। हमें उनके खदशात की बुनियाद पर मिदहत की जिंदगी का फैसला नहीं करना चाहिए। उस्मान माँ को कायल कर रहा था। ज़ैनब ने मोहब्बत से बेटे को देखा। वो कितना जिम्मेदार और समझदार हो गया था, लेकिन मिदहत को भाई की बात से इत्तफाक न था। आप बाबा के जिन खदशात का जिक्र कर रहे हैं वो दुरुस्त साबित होंगे या गलत, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं, लेकिन वो अल्फाज मेरे बाबा की वसीयत थे। मेरी जिंदगी का फैसला मेरे बाबा कर गए हैं भाई, और मुझे बाबा का किया गया हर फैसला कबूल है। ज़ैनब ने बेसाख्ता मिदहत की पेशानी चूम ली। दिल में कहीं हुक सी भी उठी थी। काश उनकी मलिहा भी बाप के कहे की लाज रख लेती। पछतावे की ये अन्नी शायद हमेशा ही उनके सीने में गड़ी रहनी थी। अगर शादी के बाद मिदहत खुशगवार इज़दवाजी जिंदगी बसर करती तो शायद जिंदगी के किसी मोड़ पर वो मलिहा का कसूर माफ कर ही देती, लेकिन मिदहत की जिंदगी में आजमाइश और कठिनाइयों के सिवा कुछ न था। उवैस ने नजीब के इंतकाल के बाद एहसास शर्मिंदगी में मुब्तला होकर मिदहत को जीवन साथी बना तो लिया था, लेकिन मिदहत को कभी भी तवज्जो और मोहब्बत के काबिल न समझा। आपा भी जब तक हयात रही भतीजी का ख्याल रखने की अपनी सी कोशिश की। उनके इंतकाल के बाद उनके घर की अनान इक़्तिदार उनकी बेटियों के हाथ में आ गई। उवैस से पांच बरस छोटी फरहाना जो शादी के बाद ससुराल वालों से लड़ झगड़ कर मैके आन बैठी थी और कुछ अरसे बाद उसका मियाँ भी उसके पास आ गया था। घर का एक पोर्शन उनके ज़ेर तसर्रुफ था।
फरहाना से छोटी नरगिस भी बहन के नक्श कदम पर चली थी। उसका ख्याल था कि उसका मियाँ भी उसके बहनोई अरशद भाई की तरह उसकी मोहब्बत में गिरफ़्तार होकर दौड़ा चलाएगा, लेकिन वो अरशद की तरह काठ का उल्लू साबित न हुआ। उसने नरगिस को तलाक देकर दूसरा ब्याह रचा लिया था। सबसे छोटी नौशाबा शादी करने पर तैयार ही न होती थी। मिथत के घर पर उसकी नंदों का राज था। शौहर उससे लाताल्लुक और बेनियाज। घर में मिथत की हैसियत काम करने वाली मुलाजमा की ही थी। वो कम उम्र थी, अपने से बड़ी उम्र की नंदों के रोब में आसानी से आ जाती। मुगीस की पैदाइश के वक्त मिथत मरते मरते बची थी। कम उम्री और कमजोरी। गायनाकोलॉजिस्ट ने केस लेने से ही इनकार कर दिया था। जैनब मिथत को अपने यहाँ ले आई थी। वो उसकी हालत देखकर रोती थी। उस्मान भी पेचोताब खाता था। बच्चा पैदा हो जाए फिर मिथत को वापस नहीं भेजेंगे। अगर वो अपना बच्चा लेकर जाना चाहेंगे तो शौक से ले जाएं। लेकिन जब मुगीस की पैदाइश हुई थी, भांजे की शक्ल देखकर उस्मान के अपने दिल में प्यार भरे जज्बात उमड़ आए। वो सिर्फ उवैस का बच्चा थोड़ी था, वो मिथत का भी तो बेटा था। मिथत तो ऑपरेशन के बाद कितने दिन तक हिलने जुलने से कासिर थी। मुगीस को उसकी नानी और मामू ने ही संभाला था, इसलिए वो हमेशा से ननियाल का लाडला तरीन बच्चा रहा। मिदहत की हालत संभली तो फरहाना और उसका मियाँ उसे लेने आ गए थे। उसे जाना ही था, चली गई। घर में अब भी उसकी हैसियत वही थी। बस मुगीस के बाद जिंदगी जीने के काबिल लगने लगी थी। वक्त कुछ और आगे सरका तो जैनब ने उस्मान की शादी का इरादा बांधा। नजीब का कारोबार तो उनके इंतकाल के बाद ठप होकर रह गया था। उस्मान ने बहुत मेहनत और जिद्दोजहद से नए सिरे से काम का आगाज किया था। दरमियान का अरसा बहुत तंगी तुर्शी में गुजरा था, लेकिन अब घर के माली हालात फिर से मुस्तहकम होने लगे थे। जैनब ने बेटे के लिए लड़की ढूंढना शुरू ही की थी कि उसने माँ को अपनी मर्जी से आगाह कर दिया। बेला उसके दोस्त की बहन थी। पहली निगाह में ही जैनब के दिल को भी भा गई। वो बहुत हंसमुख और मिलनसार लड़की थी। नजीब हाउस के सन्नाटे को खत्म करने के लिए ऐसी ही लड़की चाहिए थी। जैनब हंसी खुशी बेला को उस्मान के संग रुखसत करवा कर नजीब हाउस ले आई थी, लेकिन शादी में मिदहत की नंदों के तेवर उन्हें बहुत उखड़े उखड़े लगे। उन्होंने खदशे से धड़कते दिल से बेटी से इस बारे में इस्तफसार किया था। आप क्यों फिक्र करती हैं बीबी जान, अल्लाह का शुक्र है, खैर खैरियत से भाई की शादी निपटी। दरअसल फरहाना बाजी वगैरह की ख्वाहिश थी कि मैं उस्मान भाई को नौशाबा से शादी पर राजी करूं, बल्कि शायद ये नौशाबा की अपनी भी ख्वाहिश थी। मैंने उनकी बात को ज्यादा सीरियसली लिया ही नहीं, बस इसलिए सबके मूड ऑफ थे। मिथत ने आराम से बताया था। तूने पहले क्यों ना बताया मिथत? जैनब की आंखों में आंसू आ गए थे। जाने मिथत की आजमाइशें कब खत्म होना थी, ससुराल में अब उसके साथ कैसा सलूक होना था, वो बखूबी वाकिफ थी।
क्या हो गया है बीबी जान? क्या हम अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़िंदगी जी ही नहीं सकते? फुप्पो की फैमिली ने सारी ज़िंदगी हमारी जिंदगियों पर हक जताने और उन्हें खराब करने के सिवा किया ही क्या है? ये खुदगर्जी है कि इस बार मैंने बहादुरी दिखाई, उन लोगों के दबाव को कबूल नहीं किया। बेला भाभी बहुत अच्छी हैं। अल्लाह मेरे भाई भाभी को ढेरों खुशियाँ दिखाए। मिदहत अपने किए पर मुतमईन थी। ज़ैनब नम आँखों से बेटी को देख कर रह गईं। बेला वाकई बहुत अच्छी थी। उसके दम से नजीब हाउस के दरो दीवार फिर से मुस्कुराने लगे थे। अल्लाह ने बेला को यके बाद दीगरे दो बेटियों से नवाजा था, सवेरा और उससे दो बरस छोटी माहा। बीबी जान को अपनी नटखट और शरारती सी पोतियाँ दिलो जान से अज़ीज़ थीं, लेकिन हर माँ की तरह उनकी भी फितरी ख्वाहिश थी कि अल्लाह उनके उस्मान को एक बेटा भी अता करे। ये बेला की अपनी भी ख्वाहिश थी, लेकिन इस बेजरर सी ख्वाहिश का कैसा खुमियाजा भुगतना पड़ा था। बच्चे की पैदाइश के वक्त तिब्बी पेचीदगी के बायस बेला ज़िंदगी की बाजी हार गई। बच्चा भी जांबर न हो सका था। सवेरा आठ बरस की और माहा फकत छह बरस की थी। बीबी जान ने पोतियों को अपनी मेहरबान आगोश में समेट लिया था। बच्चियाँ कम उम्र थीं, उन्हें ये बड़ा सदमा भुलाने में ज़्यादा अरसा न लगा था, लेकिन उस्मान बिखर कर रह गया था। उसे दोबारा से ज़िंदगी की तरफ़ लाने का एक ही तरीका था, दूसरी शादी। लेकिन वो शादी का नाम सुनने पर तैयार ना होता था। बीबी जान ने हार ना मानी थी। वो बेटे को मनाने की कोशिश में लगी रही। मेरा दिल नहीं मानता बीबी जान। फिर क्या गारंटी है कि सौतेली माँ मेरी बच्चियों को अपना लेगी? सच तो ये है बेला के बाद उस्मान अपनी हिरो में बोले जा रहा था, लेकिन फिर उसकी निगाह माँ के चेहरे पर पड़ी। उसे एहसास हो गया कि वो कैसी संगीन गलती का मुर्तकिब हो गया है। I am sorry बीबी जान, I am really very sorry. उसने बेसाख्ता माँ के हाथ थाम लिए। माजरत की क्या बात है बेटा? सच तो यही है ना कि मैं भी तुम्हारी सौतेली माँ हूँ। ज़ैनब ने बेटे को जज्बाती अंदाज में घेरा था और वो इस कोशिश में कामयाब भी रही। उस्मान ने तड़प कर उन्हें देखा था। आप जैसी माँ तो दुनिया में कोई हो ही नहीं सकती। तो फिर माँ की बात मान लो बेटा, तुम्हारी ये उजड़ी हुई हालत देखकर तुम्हारी माँ का दिल कैसे कटता है, तुम्हें इसका अंदाज़ा ही नहीं। अभी तुम्हारे आगे सारी ज़िंदगी पड़ी है। जज्बात को एक तरफ़ रखो और हकीकत पसंद बनकर सोचो, जैसे बरसों पहले तुम्हारे बाबा ने सोचा था। अगर वो भी रूही की याद को सीने से लगा कर रखते तो ज़िंदगी आगे कैसे चलती। घर बसा लो मेरी जान, तुम्हारे दिल को आहिस्ता आहिस्ता करार मिल ही जाएगा। उन्होंने मोहब्बत भरे लहजे में मिन्नत की थी।
ठीक है बीबी जान, आप कोशिश करके देख लें। वैसे दो बच्चियों के बाप को कौन रिश्ता देगा? उस्मान जरा मुस्कुराया था। जो तुम्हारे नसीब में होगी, मिलकर रहेगी, उन्होंने मुतमईन अंदाज में जवाब दिया। इस वक्त दोनों माँ बेटे के वहम गुमान में भी ना था कि नसीबों के इस खेल में नौशाबा को उस्मान की शरीक हयात बनने का एहसास हासिल होने वाला है। नौशाबा जो बीबी जान को कतई ना भाती थी और उस्मान ने भी अपनी फुफीजात को कभी भी उस नजर से न देखा था, मगर नौशाबा जाने कब से उस्मान के खामोश इश्क में मुब्तला थी। उसकी बहनों ने पहले भी मिदहत पर दबाव डाला था कि वो मैके में उस्मान और नौशाबा के रिश्ते की बात करे, लेकिन तब मिदहत ने उनका दबाव कबूल ना किया था। मिदहत का यह कसूर अब तक माफ ना हो सका था। और अब बेला के इंतकाल के बाद फरहाना ने बीबी जान से मिलकर खुद ही उस्मान के लिए नौशाबा का रिश्ता पेश कर दिया। नौशाबा हमारी छोटी और लाडली बहन है, माना उसकी उम्र कुछ ज्यादा हो गई है, लेकिन उस्मान से कहीं अच्छा रिश्ता उसे अब भी मिल सकता है। लेकिन उस्मान को इस वक्त जज्बाती सहारे की जरूरत है। अगर अपने ही अपनों का ख्याल न करें तो फिर अपनों का क्या फायदा। फरहाना बोल रही थी और बीबी जान को बरसों पहले का मंजर याद आ रहा था जब आपा भी ने मलीहा का रिश्ता मांगा था। वही अंदाज, वही लहजा इस वक्त फरहाना का था। उनके लबों पर जख्म खोरदा सी मुस्कुराहट फैल गई थी। मैं उस्मान से पूछकर तुम्हें फैसले से आगाह कर दूंगी, उन्होंने फरहाना को रसानियत से जवाब दिया था। मिदहत का भी माँ के पास फोन आ गया था। नौशाबा के मजबूर करने पर फरहाना बाजी को आपके पास आना पड़ा है बीबी जान। वो उस्मान भाई के इश्क में कब से गिरफ्तार है। कभी कभी तो मुझे लगता है उसकी बदनजर बेला भाभी को खा गई। अब नौशाबा को दूसरी बार मौका मिला है कि वो उस्मान भाई की जिंदगी में शामिल हो जाए और वो इस मौके को किसी तौर जाया नहीं करना चाहती। उसी ने फरहाना बाजी और नरगिस बाजी, तुम क्या कहती हो, हम उन्हें इनकार कर दें? बीबी जान ने बेटी की बात काटते हुए इस्तफसार किया। मिदहत एक लम्हे को सोच में पड़ गई थी। मैं क्या बताऊं बीबी जान, वैसे तो नौशाबा में कोई कमी नहीं, खूबसूरत है, तालीम याफ्ता है और उस्मान भाई से मोहब्बत भी करती है, मिजाज तीखा है, लेकिन हम किसी और लड़की को देखकर ये अंदाजा थोड़ी लगा सकेंगे कि उसका मिजाज कैसा है। अगर कोई और अच्छा सा रिश्ता मिल सके तो ठीक, वरना ये ऑप्शन भी सहन में रखें। उस्मान भाई को दो बच्चियों के साथ आइडियल रिश्ता मिलना मुश्किल ही होगा। मिदहत ने हकीकत पसंदाना तज्जिया किया था और जब उस्मान को इस प्रपोजल का पता लगा था तो खिलाफ तवक्का उसने अपनी रजामंदी दे दी थी, लेकिन साथ ही एक शर्त भी आयद कर दी।
मिदहत ने आप लोगों की बहुत चाकरी कर ली है। अगर उवैस उसे और बच्चों को लेकर अलग घर में शिफ्ट हो जाए तो मैं नौशाबा से शादी पर तैयार हूँ। उसने लगी लिपटी रखे बिना फरहाना को मुखातिब किया। अपनी शर्तें अपने पास रखो, हम मरे नहीं जा रहे नौशाबा और तुम्हारी शादी के लिए। वो तिलमिलाती हुई वापस लौटी थी, लेकिन उनकी लाडली बहन उस्मान के लिए मरी ही जा रही थी। उस्मान का मुतालबा नाकाबिले अमल तो नहीं। किराएदारों से दूसरा घर खाली करवा कर उवैस भाई फैमिली समेत वहां शिफ्ट हो जाते हैं, इसमें मसला ही क्या है? मसला उस्मान की सोच का है। वो ये रिश्ता सरासर इसलिए कर रहा है कि वो अपना पाँव हमारे ऊपर रख सके। वो मिथत से की जाने वाली ज्यादतियों का बदला तुमसे लेगा, बेवकूफ लड़की। फरहाना और नरगिस छोटी बहन को समझाना चाह रही थीं, लेकिन वो कोई बात समझने के मूड में ही न थी। फरहाना बाजी, मैं पहले ही ओवर एज हो चुकी हूँ। साल छह महीने में एक आध ओंगा बोंगा रिश्ता आता है। अब अगर मेरे मनपसंद बंदे के साथ मेरा घर बस रहा है तो बसने दें, बात की बात में देखी जाएगी। आप उवैस भाई से कहें कि वो उस्मान की शर्त मान लें। नौशाबा अपनी जिद पर अड़ गई थी, बल्कि उसने शर्म झिझक बालाए ताक रखते हुए खुद ही उवैस से ये बात कर डाली थी। आपने मलिहा को चाहा, वो आपको ना मिल सकी। भाई और ना मिलने का कर्ब क्या होता है ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं। कुदरत ने मुझे उस्मान की जिंदगी में शामिल होने का मौका दिया है और मैं ये मौका जाया नहीं करना चाहती। आप फरहाना बाजी और नरगिस बाजी की बातों का असर मत लें और उस्मान की बीबी जान को हाँ कहलवा दें। लेकिन नौशाबा, उवैस ने भी बहन को कुछ समझाना चाहा था। कोई लेकिन वेकिन नहीं भाई, और हाँ, आप मिथत से अपना लाताल्लुकी भरा बेगाना रवैया बेहतर बना लें। वो आपके बच्चों की माँ है, उसे उसका जायज मुकाम दें, वरना आपके किए की सजा मुझे भुगतना पड़ेगी। नौशाबा बहुत आगे की सोच रही थी। आखिर उसकी जिद रंग ले ही आई। उस्मान ने अपनी बहन के हालात में बेहतरी लाने के लिए जुआ खेला था और वो आज तक ये फैसला करने से कासिर था कि ये जुआ कामयाब हुआ या नाकाम। मिथत को नंदों के तसल्लुत से आजादी मिल गई थी। उवैस के सर्द रवैये की तो खैर वो आदी हो ही गई थी, लेकिन बच्चे बड़े होने के बाद घर में उसकी हैसियत बहुत मजबूत और मुस्तहकम थी। बच्चे माँ पर जान छिड़कते थे और वो अपने बच्चों के साथ बहुत मुतमईन और मसरूर जिंदगी गुजार रही थी। मगर नौशाबा से शादी के बाद उस्मान को अपनी बेटियों की दूरी सहनी पड़ी थी। सिर्फ बीवी की हैसियत से देखा जाता तो नौशाबा एक अच्छी बीवी साबित हुई थी। वो वाकई उस्मान से बहुत मोहब्बत करती थी। अपनी बहनों के बरक्स वो बहुत खिदमत गुजार किस्म की बीवी थी। उस्मान का हर तरह से ख्याल रखती, बल्कि उस पर जान छिड़कती थी। लेकिन उसने सवेरा और माहा की सगी माँ जैसा बनना तो दरकिनार सौतेली माँ बनना भी गवारा ना किया था। उसे उस्मान की बच्चियों से कोई सरोकार ना था। शादी के बाद भी बच्चियां बीबी जान की ही जिम्मेदारी थीं।
और इस ज़िम्मेदारी में उनका हाथ बटाने को रहमत बुआ मौजूद थी। रहमत बुआ जो कई बरसों से घर में कामकाज के लिए आ रही थीं, लेकिन उन्हें मुलाजमा के बजाय घर के फर्द की हैसियत हासिल थी। नौशाबा की तरह सवेरा और माहा को भी इससे कोई सरोकार न था। उन पर शफकत लुटाने को बीबी जान और लाड उठाने को डैडी काफ़ी थे। लेकिन मसला जब हुआ, जब कारोबार की वजह से उस्मान को करीबी शहर शिफ्ट होना पड़ा। उस्मान के बहुत करीबी दोस्त की लेदर मसनूआत की चलती हुई फैक्ट्री थी। कुछ खानदानी मजबूरियों की वजह से वो बिज़नेस वाइंड अप करके मुल्क से बाहर सेटल हो रहा था। उस्मान ने कुल जमा पूंजी इकट्ठी करके वो फैक्ट्री खरीदने का रिस्क लिया था। तजर्बा कामयाब ठहरा। फैक्ट्री उस्मान के पुराने कारोबार की निस्बत ज़्यादा मुनाफे बख्श थी। इस लिहाज से नौशाबा उसके लिए भागवान साबित हुई थी। कुछ ही अरसे बाद उसी शहर में उस्मान ने मुनासिब सा घर भी खरीद लिया था। उसकी ख्वाहिश थी कि सब घर वाले उसके साथ वहाँ रहने लगें। लेकिन घर वालों को उसकी घरवाली के मिजाज का अंदाज़ा था। सो कोई भी वहाँ जाने पर तैयार ना हुआ, ना बीबी जान और ना ही माहा सवेरा। मैं इस घर को छोड़कर नहीं जा सकती उस्मान, इसके चप्पे चप्पे पर मेरी यादें नक्श हैं। बीबी जान का लहजा धीमा मगर कतई था। आप यहाँ अकेली कैसे रहेंगी? वो जानता था कि माँ को मनाना बहुत मुश्किल है, लेकिन उन्हें छोड़कर जाना भी तो नामुमकिन था। मैं अकेली क्यों रहने लगी? मेरी पोतियाँ हैं मेरे पास, फिर रहमत भी तो होती है। उस्मान खामोशी से माँ को देखे गया, फिर गहरी सांस अंदर खींची थी। मैं जानता हूँ आप क्यों नहीं जाना चाह रही, लेकिन आप खुद सोचें, मैं आपके और बच्चियों के बगैर कैसे रह पाऊँगा? खुदा खैर रखे उस्मान, तुम कौन सा परदेश जा रहे हो? ढाई तीन घंटे की मुसाफत है, दस पंद्रह दिन बाद चक्कर लगा लिया करना, हम भी आते जाते रहेंगे, उन्होंने बेटे को तसल्ली दी। और फिर ज़िंदगी इसी डगर पर चल पड़ी। हर वीकेंड पर उस्मान बच्चियों और माँ से मिलने आता था। शुरू शुरू में नौशाबा भी उसके साथ होती थी, लेकिन जब वो नए घर से मानूस हो गई तो उसने हिम्मत से काम लेते हुए अकेले रहने के खौफ पर गलबा पा लिया। हर पाँच छह दिन बाद उस्मान के आबाई घर हाजिरी देना उसके लिए निरी दर्द सरी ही थी। वो अपने घर रहने को ही तरजीह देती थी। स्कूल कॉलेज की छुट्टियों में डैडी के बेपनाह इसरार पर सवेरा और माहा को उनके यहाँ जाकर रहना पड़ता था, लेकिन ये अरसा फरीकैन के जब्त का इम्तिहान होता था। सवेरा और माहा को डैडी पर हक जताती नौशाबा आंटी जहर लगती थीं, तो नौशाबा आंटी को भी डैडी से लाड उठवाती बच्चियाँ जहर से बदतर लगती थीं। लेकिन उस्मान की मोहब्बत और लिहाज में फरीकैन अपनी अपनी नापसंदीदगियाँ दिल में रखने पर मजबूर थे। हाँ, घर वापस जाकर माहा और सवेरा अपने दिल की भड़ास ज़रूर निकालती थी। बीबी जान के सामने हरगिज नहीं कि वो हर गुजरते दिन के साथ ज़्यादा जलाली होती जा रही थी। बचपन के लाड प्यार तो किस्सा पारीना बन गए थे।
घर में सवेरा और माहा के दिल का हाल सुनने को एक बहुत अच्छी खामोश सामे मौजूद थी, हनिया आपी, जो बहुत तहम्मुल से सवेरा और माहा को सुनती थी। फिर मुस्कुराते हुए कोई हल्की फुल्की सी नसीहत कर डालती। सवेरा और माहा अपनी हनिया आपी को बहुत आइडलाइज करती थी और वो थी ही इस काबिल कि उसे चाहा और सराहा जाए। बला की हसीन, जहीन, कमगोर, नरम खूसी हनिया जब शहर के बेहतरीन मेडिकल कॉलेज में उसका एडमिशन हुआ तो एक अरसे तक सवेरा और माहा अपनी सहेलियों में यूं इतराते फिरी जैसे ये कारनामा उन्होंने ही सरंजाम दिया हो। और जब डैडी ने इस खुशी में एक तकरीब मुनक्किद की तो नौशाबा आंटी के सड़े बुसे से चेहरे पर जले भुने तासुरात देखकर उन्हें खूब ही लुत्फ आया था। हनिया आशिर जैसे नजीब हाउस आए एक अरसा बीत गया था। मलिहा ने मरने के बाद अपनी जीती जागती निशानी माँ के पास भेज दी थी। मलिहा शादी के कुछ अरसे बाद ही आशिर के साथ बैरून मुल्क शिफ्ट हो गई थी। नजीब के इंतकाल के चंद माह बाद जब उस्मान की जज्बाती हालत में सुधार आया तो उसने माँ को बताए बगैर बहन से मिलने की कोशिश की। तब पता चला कि आशिर की खालाजाद बहन जो शारजा में मुकीम है, उसने वहीं आशिर को बुलवा लिया है। मलिहा भी उसके साथ थी। वो तीनों बहन भाई मोहब्बत के ऐसे अटूट बंधन में बंधे थे कि दिल में एक दूसरे के लिए कोई बदगुमानी या गलतफहमी टिकती ही ना थी। मलिहा का जो जुर्म बीबी जान की नजर में नाकाबिले माफी था, वो मिदहत और उस्मान की नजर में जुर्म था ही नहीं। वो आशिर को चाहती थी। माँ बाप ने उससे बिना पूछे उसका रिश्ता तय कर दिया और उसने रिश्ता तस्लीम करने से इनकार कर दिया। उसकी छोटी सी गलती जुर्म बन गई। सबसे ज्यादा कसूर आपा बी का था। लेकिन हालात ने कुछ ऐसे पलटे खाए कि मलिहा माँ की निगाहों में हमेशा हमेशा के लिए मातूब ठहरी। लेकिन उस्मान ये भी जानता था कि बीबी जान बज़ाहिर मलिहा नामी वर्क जिंदगी से फाड़ चुकी हैं। उनके लबों पर भूले से भी बेटी का नाम ना आता, लेकिन वो सारी सारी रात उसी बेटी को याद करके रोती भी हैं। मरने वाले पर सब्र आ जाता है, बिछड़ने वाले पर नहीं। कितना अरसा चुपके चुपके वो उसी नाखलफ बेटी के लिए तड़पती थी। और फिर एक दिन आशिर की खालाजाद बहन एक बहुत प्यारी घबराई बौखलाई सी लड़की का हाथ थामे नजीब हाउस पहुंची थी। ये हनिया है, आशिर और मलिहा की बेटी, उन्होंने बताया था। वो ना भी बताती तो बीबी जान मलिहा की निशानी को पहचान चुकी थी। वो हूबहू उनकी मलिहा का अक्स थी। एक रोड एक्सीडेंट में आशिर और मलिहा की डेथ हो गई है। धीमे से अफसुर्दा लहजे में की जाने वाली बात बीबी जान के वजूद के परखचे उड़ा गई थी।
पता नहीं आशिर की बहन आगे क्या कह रही थी, वो गश खा गई थी। पता नहीं आप लोगों के आपस में क्या इख्तिलाफात हुए कि मलिहा यहाँ मुड़ कर ना आई। बहरहाल, इस बारे में ना हमने कुरेदा, ना उसने बताया। मैं जानती हूँ कि आशिर के संग वो बहुत खुश थी, लेकिन उसकी आँखों में मुस्तकिल उदासी ने डेरा डाल रखा था। आशिर की बहन उस्मान से मुखातिब थी। एक्सीडेंट इतना शदीद था कि दोनों मियाँ बीवी मौके पर जाँ बहक हो गए। हनिया घर पर ही थी, कुदरत को बच्ची की ज़िंदगी मकसूद थी, वरना आशिर और मलिहा बेटी को हर पल साथ रखते थे। इकलौती बेटी में जान थी दोनों की। हमारे पास आप लोगों का राब्ता नंबर नहीं था। वैसे तो उस वक्त इत्तला देने का भी कोई फ़ायदा ना होता। चंद घंटों में ही तदफीन कर दी गई थी। आपकी बहुत मेहरबानी। आपने हमारी बेटी को हम तक पहुँचा दिया। उस्मान ममनून हो रहे थे। आशिर मेरा खालाजाद भाई था, लेकिन मुझे भाइयों की तरह ही अज़ीज़ था। उसकी बच्ची भी मुझे कम अज़ीज़ नहीं, लेकिन मेरी अपनी ज़िंदगी का भरोसा नहीं। पिछले दो साल से मैं डायलिसिस पर हूँ। मेरे तीन बेटे हैं, लेकिन तीनों शादीशुदा और बाल बच्चों वाले। हनिया के बेहतर मुस्तकबिल की खातिर मैंने यही सोचा कि इसको इसके अपने वतन और अपनों के पास ले जाऊँ। अगर मैं तंदुरुस्त होती तो शायद मेरे लिए ये फैसला करना आसान ना होता। सोफिया बेगम आबदीदा हो गई थीं। हमसे निढाल मिथत भी भांजी से मिलने फ़ौरन पहुँची थी। मुगीस उनके हमरा था। पहली निगाह में ही मुगीस को वो चुप चुप सी लड़की बहुत अच्छी लगी थी। और उम्र बढ़ने के साथ शऊर बढ़ा तो पता चला कि ये पसंदीदगी तो जाने कब मोहब्बत में ढल चुकी है। हनिया को ननियाल में खाला, मामू और उनके बच्चों की बेलौस मोहब्बत हासिल थी। लेकिन नजीब हाउस में उसकी जात का सबसे मुस्तनद हवाला उसकी सगी नानी, जिन्हें दूसरों की देखा देखी, वो भी बीबी जान कहने लगी थी, उनका उसके साथ अजीब गुरेज भरा रवैया था। हालाँकि रूठी बेटी की हादसाती मौत ने उन्हें बहुत अरसे तक बुरी तरह निढाल किए रखा था। उनकी आँखें हर वक्त मुतवरम रहती, लेकिन हनिया ने उनकी जबान से कभी अपनी माँ के मुतालिक एक लफ्ज न सुना था। उसे हसरत ही रही कि माँ की झलक देती नानी उसे अपने सीने से भींच कर प्यार करें। वो आँसू जो वो अपनी बेटी के लिए दुनिया से छुप कर बहाती थी, वो आँसू नानी नवासी मिलकर बहा लें। लेकिन बीबी जान के सच से रवैये से हनिया अपने खौल में मजीद सिमट गई थी। वो झिझक जो दोनों के माँ बहन रोज अव्वल से कायम थी, बहुत अरसा गुजरने के बाद भी वो उसी तरह बरकरार थी। हनिया इस रवैये से चाहे दिल में हर्ट होती हो, लेकिन वो इजहार न करती थी। वो उनके सर्द और सपाट रवैये की आदी हो चुकी थी।
अगरचे बीबी जान माहा और सवेरा के लिए भी सख्त गिर दादी जान थी, लेकिन वो सख्ती थी सर्द मेहरी नहीं। कभी कभार माहा की बेतुकी और अहमकाना सी बात पर उनके लबों पर मुस्कुराहट दौड़ जाती। तो माहा बीबी जान की हँसी से शय पाकर वो खुद भी हँसते हुए उनसे लिपट जाती। ऐसे में हनिया की आँखों में अजीब सी हसरत उतर आती। लेकिन नानी की तरह उसे भी जज्बात छुपाने में मलका हासिल था। सो कोई उसके दिल का हाल ना पाता था। आजकल बीबी जान की तवज्जो का मरकज सवेरा थी। उनके हिसाब से सवेरा की शादी की उम्र हो चुकी थी। वो शतोमत से उसके लिए रिश्ता तलाश कर रही थी। सवेरा का थोड़ा बढ़ता वज़न उसके अच्छे से रिश्ते की राह में रुकावट साबित हो रहा था। वो बहुत मोटी नहीं थी, लेकिन लड़के वालों को जितनी स्लिम और स्मार्ट लड़की दरकार होती थी, सवेरा उस मयार पर पूरा ना उतरती थी। रहमत बुआ ने एक रिश्ते करवाने वाली ढूंढी थी। वो हर दस पंद्रह दिन में एक रिश्ता लेकर आ जाती। बीबी जान मेहमानों की खातिर तवाज़ो के लिए खातिर ख्वाह एहतमाम करवाती और मेहमानों के रुखसत होने के बाद सवेरा बहुत फुर्सत से बैठकर अपनी खातिर तवाज़ो करती। माहा उसके सामने से प्लेटें उठाती रह जाती। क्या है माहा, सारा दिन किचन में रहमत बुआ के साथ लगी रही हूँ, सख्त थक गई हूँ, इतनी भूख लगी है। सवेरा एक और चिकन रोल अपनी प्लेट में डालती। अगर इसी रफ्तार से तुम्हारे रिश्ते आते रहे तो तुम्हारा वेट कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा। माहा ज़बरदस्ती चिकन रोल की प्लेट उसके हाथ से खींचती। सवेरा मुँह बनाकर रह जाती। पड़ोस में एक नई फैमिली आकर आबाद हुई थी। बीबी जान नए लोगों से ताल्लुकात बनाने के कायल न थी। घर में किसी मर्द की गैर मौजूदगी के बायस बीबी जान लोगों से मिलने मिलाने में बहुत मोहतात तर्ज अमल अपनाती थी। लेकिन पड़ोस में आकर बसने वाली इस नई फैमिली में बहुत प्यारे प्यारे ढेर सारे बच्चे थे। सवेरा को बच्चे बहुत अच्छे लगते थे। उसका बस न चलता कि बच्चों को उठाकर अपने घर ले आए या खुद उनके पास चली जाए। वैसे समझ में नहीं आता इतने ढेर सारे बच्चे हैं किसके। घर में एक बूढ़े से अंकल हैं, वो तो यकीनन बच्चों के दादा होंगे। एक प्यारी सी स्मार्ट खातून हैं, उनके थोड़े मोटे से शौहर हैं। और तो इस घर में से बच्चों की फौज के अलावा मुझे कोई निकलता दिखाई नहीं देता। माहा ने सवेरा को मुखातिब किया। नहीं, कल शाम को जब मैं और हनिया आपी वॉक करके आ रहे थे, एक बंदा बाइक बाहर निकाल रहा था। बहुत गपलू गपलू डैशिंग सा बंदा था। पीछे से एक बच्चा चाचू चाचू कहता उसके पीछे बाहर आया था। सवेरा के कहने पर माहा ने उसे घूर कर देखा था। तौबा है सवेरा, कैसी बातें करती हो तुम? गपलू गपलू डैशिंग सा बंदा। माहा ने उसके लहजे की नकल उतारी थी। जिस तरह एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती, उसी तरह एक शख्स में दो खुसूसियात बैक वक्त इकट्ठी नहीं हो सकती। वो या तो गपलू गपलू होगा या डैशिंग होगा। माहा ने सवेरा का मज़ाक उड़ाया था।
अच्छा भाई, जैसा भी था, मुझे तो अच्छा लगा। खुसूसन जब उसने अपने भतीजे को गोद में उठाकर चटाचट उसके गाल चूमे तो। तो तुम्हारा दिल किया कि उसके भतीजे को झपट कर तुम उसके चटाचट गाल चूम लो। माहा ने हंसते हुए उसकी बात मुकम्मल की। किसके? सवेरा ने गुर्रा कर पूछा। उसकी मोटी अकल में फौरन बात न समाई थी और माहा ने जब उसे घूर कर देखा तो उसे अपनी बात की नामाकूलियत का खुद ही एहसास हो गया था। और अगले दिन उन बच्चों की वालदा मोहतरमा एक बच्ची को गोद में उठाए और दो बच्चों को साथ लिए नजीब हाउस पहुंची थी। नए घर मुंतकिल होने के बाद वो खैर बरकत के लिए घर में कुरान ख्वानी करवा रही थीं और उसमें शिरकत का बुलावा देने आई थीं। सवेरा की तो दिली मुराद पर आई थी। जब सब इब्तदाई तारुफ में मगन थे तो उसने पहले एक बच्चे को पास बुलाकर गोद में बिठाया, चार मिनट बाद दूसरे को, फिर आखिर माँ से उसकी गोद वाली बच्ची भी मांग ली। ये तो तीन बच्चे हैं, बाकी तीन बच्चे वो किसके हैं आप ही? जब महफिल में बेतकल्लुफी का रंग जमा तो माहा ने दिल में कुलबुलाता सवाल पूछ डाला। आयशा शर्मिंदा सी हो गई थी। मेरे ही हैं, माशाल्लाह छह बच्चे हैं मेरे। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खुशी हुई सुनकर, वरना आजकल तो लोग बच्चे दो ही अच्छे वाले मुहावरे पर यकीन रखते हैं। मुझे तो सख्त इख्तिलाफ है इस मंतक पे। बीबी जान ने आयशा के चेहरे पर छाई खजालत मिटाने को ये बात की थी। हम भी इसी मुहावरे पर यकीन रखते थे आंटी। आयशा को हंसी आ गई थी। रेयान और आलियान बच्चे दो ही अच्छे वाले फॉर्मूले का नतीजा थे। सुफियान और सोबान बस ऐसे ही अचानक अचानक तशरीफ ले आए। फिर मेरे मियाँ ससुर और देवर की ख्वाहिश थी कि इन भाइयों की कम अज कम एक बहन तो जरूर होनी चाहिए। बेटी के बिना घर बिल्कुल अधूरा है। बस अल्लाह ने दो रहमतें इकट्ठी भेज दी। सनाइला ये रही और आयला घर में सो रही है। हंसमुख सी आयशा ने अपने छह बच्चों की तफसीलात से आगाह किया था। माहा सवेरा के साथ बीबी जान को भी ये मिलनसार सी लड़की बहुत अच्छी लगी थी। उसे जबरदस्त सी चाय पिलाकर कुरान ख्वानी में शिरकत का वादा किया गया था और फिर दोनों घरानों में आना जाना शुरू हो गया था। ये आना जाना ये रंग लाया कि दो माह बाद आयशा सवेरा के लिए अपने गपलू गपलू डैशिंग से देवर का रिश्ता ले आई। अहमर को देखकर और उससे मिलकर माहा को सवेरा की बात मानना पड़ी थी। वाकई कोई शख्स बढ़े वजन के बावजूद डैशिंग लग सकता था। उस्मान ने हर तरह की छानबीन और जांच पड़ताल के बाद बीबी जान को अहमर के मुतालिक ओके रिपोर्ट दी थी। बीबी जान को तो पहले ही ये फैमिली बहुत शरीफ, मिलनसार और खुश अखलाक लगी थी। उन्होंने इस्तिखारा करने के बाद उन लोगों को हाँ कहलवा दी थी।
सवेरा के ससुराल वालों की ख्वाहिश पर मंगनी की रस्म भी मुनक्किद की गई। तवील अरसे बाद नजीब हाउस में ऐसी खुशियों भरी शाम उतरी थी। मिदहत अपने तीनों बच्चों समेत एक रोज कबल पहुँच चुकी थी। उस्मान और नौशाबा तीन चार दिन पहले ही पहुँच चुके थे। ये एक छोटे पैमाने पर मुनक्किद किया गया फैमिली फ़ंक्शन था, लेकिन निदा, तलहा और माहा ने खूब ही रौनक लगाई। आयशा के छह अदद प्यारे प्यारे बच्चे तकरीब में सबकी निगाहों का मरकज थे। आयशा की ट्विंस बेटियों में एक हनिया की गोद में थी, दूसरी रहमत बुआ के पास थी। उन्हें बीबी जान ने किसी काम से पुकारा था। मुगीस बेटा, जरा एक मिनट को सनाइला को पकड़ना, मैं अभी आई। रहमत बुआ को मुगीस ही फारिग नज़र आया। सो उसकी गोद में बच्ची मुंतकिल करती बीबी जान की बात सुनने लपकी। मुगीस बच्ची को कंधे से लगाए हनिया के पास आन खड़ा हुआ। सफ़ेद लिबास में वो उसे आसमान से उतरी हूर लग रही थी। सवेरा की जेठानी मज़े से फ़ोटो सेशन करवा रही हैं और बच्चे संभालने की ज़िम्मेदारी हमारे सुपुर्द कर दी। उसने हनिया को शगुफ्तगी से मुस्कुराते हुए मुखातिब किया। वो कुछ ना बोली, महज मुस्कुरा दी। आप इतनी कमगो क्यों हैं डॉक्टर साहबा? ये कमगोई हमेशा मेरी बोलती बंद कर देती है। कभी तो कुछ बोल लिया करें ताकि मेरे कुछ बोलने का भी जवाब पैदा हो सके। उसने ठंडा सांस भरते हुए हनिया को मुखातिब किया। इतनी छोटी बच्ची है आपकी गोद में, इसकी गर्दन के नीचे हाथ रखें। डॉक्टर साहबा बोली भी तो क्या? मुगीस जी भर कर बदमजा हुआ था। उसी लम्हे माहा वहाँ से गुजरी थी। ब्यूटीफुल, वो उन्हें साथ साथ खड़ा देख कर रुक गई। बेसाख्ता लबों से तौसीफी कलमा भी बरामद हुआ। हनिया ने उसे घूरा था। आप दोनों इजाज़त दें तो एक तस्वीर ले लूँ। उसने अपना मोबाइल वाला हाथ आगे किया। हनिया की घूरती निगाहों का उस पर मतलब असर न हुआ था। आयशा बाजी शायद मुझे ढूंढ रही हैं। हनिया तेज़ी से मंजर से गायब हुई थी। माहा और मुगीस एक दूसरे को देखकर हंस पड़े थे। I hope Mughis भाई इस घर में बहुत जल्द एक मजीद मंगनी की रस्म अदा की जाएगी। उसने शरारती अंदाज में मुगीस को मुखातिब किया। I hope so Maha. Mughis भी धीरे से मुस्कुरा दिया था। बीबी जान के वहमो गुमान में ना था कि उनकी चुपचाप कमगो और शर्मीली सी नवासी अपनी माँ के नक्श कदम पर चलते हुए अपनी मर्ज़ी से अपने जीवन साथी का इंतखाब कर सकती है। ड्राइंग रूम में इस वक्त डॉक्टर उमर हाशिम की माँ और दो बहनें मौजूद थीं। बहुत शाइस्तगी से उन्होंने बीजान से हनिया का रिश्ता मांगा था। हमें मायूस मत लौटाइएगा आंटी, उमर हमारा इकलौता लाडला भाई है। हमारा भाई यकीनन आप लोगों के मेयार पर पूरा उतरेगा। फिर हनिया आपको खुद उमर के मिजाज और आदतों से आगाह कर देगी। दोनों पाँच साल इकट्ठे पढ़े हैं, हाउस जॉब भी इकट्ठे की है और फिर इत्तेफाक से एक ही हॉस्पिटल में जॉब भी मिल गई। उमर के मुतालिक हनिया की गवाही ही सबसे मोतबर होगी। आप हनिया से पूछकर अपने दिल की तसल्ली कर लीजिए। डॉक्टर उमर की बहन ने शगुफ्तगी से मुस्कुराते हुए बीबी जान को मुखातिब किया।
उसे क्या अंदाजा था कि आम से पैराए में की जाने वाली ये बात बीबी जान के दिलो दिमाग में कैसा उधम मचा चुकी है। अभी दो चार दिन पहले ही की तो बात थी। मिदहत ने उनसे टेलीफोन पर बात की थी। सवेरा की मंगनी में तो ओवैस किसी मसरूफियत की वजह से ना आ सके थे, लेकिन अगले हफ्ते मैं और ओवैस आपके पास आ रहे हैं बीबी जान, मिदहत ने माँ को मुस्कुराते हुए बताया। सौ बार आओ, तुम्हारा अपना घर है, उन्होंने भी मुस्कुरा कर कहा था। मैं और ओवैस अपने घर के लिए आपके घर से कुछ मांगना चाहते हैं बीबी जान। मिदहत ने सरप्राइज बरकरार रखने की खातिर साफ बात न की थी, लेकिन वो बेटी के खुशी से खनकते लहजे से उसकी बात का मफहूम पा गई थी। तमानियत की लहर उनके रगो पै में दौड़ गई थी। बज़ाहिर वो हनिया से जितना मर्जी ला ताल्लुकी भरा रवैया रवा रखती थी, लेकिन सच तो यही था कि उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश यही थी कि वो अपनी दोनों पोतियों और इकलौती नवासी को अपनी जिंदगी में ही उनके घर बार का कर दें। सवेरा की मंगनी में उन्होंने मुगीस को हनिया की जानिब वालिहाना तकते हुए देखा तो दिल में बेसाख्ता दुआ की थी कि उनका ये प्यारा सा नवासा उनकी जान से प्यारी नवासी का नसीब बन जाए। वो चाहती तो मिथत से इस बारे में बात कर सकती थी, लेकिन फिर ये ख्याल जहन को जकड़ लेता था कि हनिया मलिहा और आशिर की बेटी है। बेशक एक उम्र गुजार लेने के बाद उवैस मिदहत के लिए नरम खू और ख्याल रखने वाले शौहर का रूप धार चुका था। मिदहत ने भी मोहब्बत के बजाय उवैस की तवज्जो पर ही कनात कर ली थी। उन्हें इंतजार था कि मिदहत उवैस की रजामंदी के साथ मुगीस के लिए हनिया का हाथ मांगे और उनकी दुआएं मुस्तजाब हुई थीं। पता नहीं उवैस आसानी से मान गया था या मिदहत को उसे कायल करने में मेहनत करना पड़ी थी। उनके लिए तो यही बहुत था कि उवैस और मिदहत इकट्ठे हनिया का हाथ मांगने आ रहे थे, लेकिन उन्होंने सोच रखा था कि जब उनकी बेटी यहाँ आकर इशारों किनायों के बजाय खुलकर बात करेगी तो वो उसे रजामंदी देने से कबल उसके सामने हनिया को बुलाकर उसकी रजामंदी भी दरियाफ्त करेंगी। वो माजी की गलती नहीं दोहराना चाहती थी, लेकिन लगता था तारीख अपने आप को दोहराने पर तुली है। मोहब्बत के सफर में मुगीस को अपने बाप की तरह नामुराद रहना था। उनकी नवासी ने माँ की तरह उन्हें एतमाद में लिए बगैर अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद ही कर डाला था। उनकी भोली भाली नवासी जिस पर उन्हें दिल ही दिल में टूट कर प्यार आता, वो उसे लाताल्लुकी अख्तियार करके उसकी माँ के किए की सजा उसे देती थी। लेकिन ऐसा करते हुए उनका अपना दिल कैसे कर लाता था, कोई नहीं जानता था। अपनी दानिश में वो मुगीस जैसे बंदे से उसका रिश्ता तय करके हनिया की जिंदगी भर की महरूमियों की तलाफी कर रही थीं। लेकिन हनिया ने अपनी जिंदगी का फैसला खुद करने को तरजीह दी थी। जाहिर है वो अपनी माँ की तरह ज़ी शऊर और पढ़ी लिखी लड़की थी, उसे ऐसा करने का पूरा हक था। तनफ़ुर भरी तंजिया मुस्कुराहट एक लम्हे को उनके चेहरे पर नमूदार होकर गायब हो गई। वो ड्राइंग रूम में बैठे मेहमानों की जानिब मुतवज्जा हुई।
शुक्र है वक्त अभी उनके हाथ से न निकला था। मिदहत ने अभी सिर्फ इशारे किनायों में बात की थी। वो हनिया के मुस्तकबिल का फैसला हनिया की मर्जी से करने के लिए आजाद थी। वो नहीं चाहती थी हनिया भी मलिहा वाले अंजाम से दो चार हो। जब बेटियां वालदैन को एतमाद में लिए बगैर अपनी जिंदगी के फैसले अपनी मर्जी से करने लगें तो जोर जबरदस्ती से उनके फैसले बदलवाने के बजाय उनके फैसले के आगे सर तस्लीम खम कर देना ही ऐन दानिशमंदी है। ये सबक उनकी जिंदगी के तल्ख तरीन तजर्बे का निचोड़ था। उन्होंने मजीद देर करना मुनासिब न समझा। वो मिथत और उवैस की आमद से पहले इस किस्से को मंतकी अंदाज से निपटाना चाहती थी। सो एक बुर्दबार सी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते हुए उन्होंने डॉक्टर उमर की वालदा को मुखातिब किया था। मेरी अपनी ख्वाहिश भी यही थी कि हनिया को उसी के प्रोफेशन से वाबस्ता किसी शख्स का साथ नसीब हो जाए। आप लोगों से मिलकर मुझे वाकई बहुत खुशी हुई है। जिस चाहत और मोहब्बत से आपने मेरी नवासी का रिश्ता मांगा, ये हमारी इज्जत अफजाई है। मैं चाहती तो आपसे रस्मी तौर पर सोचने की मोहलत मांग सकती थी, लेकिन जैसा कि आपने कहा कि उमर हनिया का देखा भाला है, इतने अरसे तक दोनों इकट्ठे पढ़े हैं, तबीयत और मिजाज का अंदाजा तो हो ही जाता है। जिंदगी बच्चों ने गुजारनी है, उनकी जहनी मुताबिकत कायम हो जाए तो हमें और क्या चाहिए। मुझे ये रिश्ता मंजूर है। दिल के दर्द को दिल में दबाकर बहुत नरम मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते हुए बीबी जान ने उन लोगों को मस्बत अंदिया दे दिया था। इतना फौरी इकरार उन लोगों के लिए भी गैर मुतवक्का था, फिर भी उनकी खुशी का कोई ठिकाना न था। हम आपका शुक्रिया किस मुंह से अदा करें। बेशक हम बहुत आस लेकर आए थे, लेकिन अंदाजा न था कि आप हमारी दरख्वास्त को फौरन शर्फ कबूलियत बख्श देंगी। खुशी के मारे डॉक्टर उमर की मां की आंखों में नमी उतर आई। मेरी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं बेटा, मेरी अपनी यही ख्वाहिश है कि मैं जल्द अज जल्द हनिया के फर्ज से सुबुकदोश हो जाऊं। उसके माँ बाप सलामत होते तो और बात थी। जब आप लोगों से मिलकर मेरा दिल मुतमईन हो गया है तो रस्मी बातों में वक्त ज़ाया करने का क्या फायदा। उन्होंने गोया फौरी इकरार की तौजीह पेश की थी। बिल्कुल ठीक कहा आपने, अगर हनिया घर पर है तो उसे बुलवाइए, बाकायदा रस्म तो धूमधाम से करेंगे। मैं उसे शगुन के तौर पर अपनी ही अंगूठी पहना देती हूँ। डॉक्टर उमर की माँ का चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। बीबी जान ने मुस्कुराकर सर हिला दिया। सवेरा और माहा बाजार गई हुई थीं। उन्होंने किचन में मसरूफ रहमत बुआ को आवाज दी थी कि वो हनिया को उसके बेडरूम से बुला लें। नाइट ड्यूटी करने के बाद वो बहुत गहरी नींद सो रही थी जब रहमत बुआ ने उसे बीबी जान का पैगाम दिया था।
कौन मेहमान है? मुझे किससे मिलवाने के लिए उठाया है? वो हैरान होती ड्राइंग रूम तक आई थी। ड्राइंग रूम में डॉक्टर उमर की वालदा और बहनों को देखकर वो ठिठक कर रुकी। आंटी, आप लोग यहाँ कैसे? खुशदिली से उन्हें सलाम करके उसने अपनी हैरत का भी इजहार किया था। बीबी जान ने एक चुपती हुई निगाह अनजान बनती नवासी पर डाली। जब वो उमर की माँ बहनों से वाकिफ थी तो उसकी आमद से कैसे लाइल्म हो सकती थी? हाथ आगे करो हनिया। उमर की वालदा तुम्हें अंगूठी पहनाने आई हैं। बीबी जान ने गोया उसके हवास पर बम गिराया था। बेयकीनी से उसने नानी को देखा। उसके तासुरात से बेनियाज डॉक्टर उमर की वालदा ने खुशी खुशी उसका हाथ अपने हाथ में लेते हुए अंगूठी पहना दी थी। हम मार्केट तक गए थे, दूसरी दुनिया तक नहीं। आपने हमारे पीछे से हनिया आपी का रिश्ता भी तय कर दिया। माहा चीख रही थी। आहिस्ता बोलो, तुम्हारा रिश्ता तय नहीं किया जो यूं उछल रही हो। जिसका रिश्ता तय किया है उसकी पसंद पर तय किया है। उस्मान का नंबर मिलाकर दो मुझे, मैं उसे आगाह कर दूं। माहा उनकी बात सुनी अनसुनी करती हनिया के कमरे की तरफ बढ़ी थी। सवेरा भी उसके पीछे लपकी। तुम्हारा भी जवाब नहीं रहमत, फौरन बच्चियों को रिपोर्ट दी। बीबी जान ने अंदर का गुस्सा रहमत बुआ पर निकाला। वो खफीफ सी होकर फिर बावर्ची खाने में घुस गईं और वहां माहा हनिया के कमरे का दरवाजा बजा बजा कर थक चुकी थी। मैं सो रही हूँ माहा, मेरे सर में शदीद दर्द है, प्लीज तंग ना करो। हनिया ने बंद दरवाजे के पीछे से ही जवाब दिया था। माहा ने अपने पीछे खड़ी सवेरा को देखा। सवेरा भी हैरत से गंग खड़ी थी। बीबी जान ने अपनी सगी नवासी से सोतेलापन दिखा दिया ना, मुझे इसी चीज का खदशा था। उसने गुस्से से सर झटका था। आहिस्ता बोलो माहा, बल्कि आओ अपने कमरे में, हनिया आप ये अभी दरवाजा नहीं खोलेंगी और उनका मौकिफ लिए बगैर मामला पूरी तरह हमारी समझ में नहीं आएगा। सवेरा धीरे से उसे समझाती उसका हाथ पकड़कर कमरे में ले गई थी। रात के खाने के बाद दोनों ने फिर हनिया के कमरे का रुख किया। सच शुक्र इस बार दरवाजा खुला मिला। हनिया नमाज से फारिग होकर जाय नमाज तय कर रही थी। उसकी सूजी हुई मुतवरम आंखें और गुलाबी नाक देखकर अंदाजा लगाना चंदा मुश्किल न था कि वो इतने घंटों तक मुतवातिर रोती रही है। खाना खाने क्यों नहीं आई आप? कम अज कम बीबी जान को आपकी शक्ल तो देखने को मिलती। वो तो यही समझ रही होंगी कि आप शर्मा कर कमरे से बाहर नहीं निकल रही। माहा ने जरा तेज लहजे में हनिया को मुखातिब किया। माहा, सवेरा ने उसे फहमाइशी अंदाज में टोका। बीबी जान का कहना है कि उन्होंने आपकी पसंद का एहतराम करते हुए डॉक्टर साहब के घर वालों को हाँ की। मैं ये बात तस्लीम कर ही नहीं सकती कि आप किसी शख्स में इन्वॉल्व होंगी। तो क्या वो शख्स आपकी मोहब्बत में गिरफ्तार था और कुछ उसका बायोडेटा तो बताएं। माहा जरा के मूड में थी। मेरा कुलीग है वो, हनिया ने मुख्तसर सा जवाब दिया था। रोने की वजह से उसकी आवाज बहुत बोझल और भारी हो रही थी। आपके इल्म में था कि उसके घर वाले आपका रिश्ता लेकर आ रहे हैं? हनिया ने धीरे से नफी में गर्दन हिला दी।
क्या वो आपको पसंद करते हैं हनिया आपी? सवेरा ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। सलाम दुआ और प्रोफेशनल बातों के अलावा हमारी आपस में कभी बात तक नहीं हुई और बीबी जान ये समझ बैठी कि मैं डॉक्टर उमर को पसंद करती हूँ और मैंने लाइफ पार्टनर का इंतखाब अपनी मर्ज़ी से किया है। हनिया की आवाज़ भरा गई थी। खैर, किसी को पसंद करना जुर्म तो नहीं। और सच तो ये है कि डॉक्टर उमर न सही, मगर किसी और को तो आप चाहती ही हैं, मगर इस चाहत का आपने कभी इजहार नहीं होने दिया। माहा के कहने पर सवेरा ने उसे घूरा, मगर वो आज साफ़ साफ़ बात करने के मूड में थी। चाहत पर किसी का अख्तियार नहीं माहा, लेकिन मैंने अपनी जात से मुतालिक हर फैसले का अख्तियार बीबी जान को सौंप रखा था। मैं आज तक अपनी माँ के करदा या शायद ना करदा जुर्म की सजा भुगतती आई हूँ। मैंने कोशिश की कि मैं अपने किरदार की मजबूती से बीबी जान का दिल जीत लूँ। शायद इस बहाने वो मेरी माँ का कसूर भी भुला दें, लेकिन सारी उम्र फूंक फूंक कर कदम रखने के बाद भी मेरे हिस्से में ये बेएतबारी आई। हनिया बुरी तरह रो पड़ी। सवेरा ने उसे कंधे से लगाकर चुप करवाने की कोशिश की थी। मैं मिशाल की शादी में एक बार डॉक्टर उमर की वालदा और बहनों से मिली थी। मिशाल के ससुराली उमर वगैरह के रिश्तेदार हैं। हम एक ही टेबल पर बैठे थे। हमारी अच्छी गपशप हुई थी। वो फैमिली मुझे बहुत अच्छी लगी थी। लेकिन मुझे हैरत है कि उन्होंने बीबी जान से गलत बयानी से काम क्यों लिया? मेरी और उमर की कमिटमेंट का ज़िक्र क्यों किया? और उन अजनबी लोगों की बातों पर बीबी जान ने एक पल में एतबार कर लिया। मेरी ज़िंदगी का हर पल उनके सामने गुजरा। मैं फिर भी एतबार के लायक न ठहरी। सदमे से हनिया का बुरा हाल हो रहा था। आप सिर्फ़ ये सोचकर हलकान हो रही हैं कि बीबी जान ने आपका एतबार न किया। जरा मुगीज भाई का सोचें, जब उन्हें पता चलेगा कि आपने किसी और के नाम की अंगूठी पहन ली तो वो तो जीते जी मर ही जाएँगे। मेरी मुगीज से कोई कमिटमेंट नहीं थी, वो धीरे से बोली थी, मगर आँखों में फिर से आँसू उमड़ आए। आप फ़िक्र ना करें हनिया आपी, मैं आपको आपका एतबार भी लौटाऊँगी और मोहब्बत भी। माहा ने उसे ठोस लहजे में यकीन दहानी करवाई थी। तुम ये सब कैसे करोगी माहा? अपने कमरे में वापस आकर सवेरा ने पूछा। बहन की सलाहियतों से वो बखूबी वाकिफ थी, फिर भी फितरी तजस्सुस आड़े आ रहा था। सबसे पहले डॉक्टर उमर का पत्ता साफ़ करना ज़रूरी है और उसके लिए डॉक्टर साहब की तबीयत साफ़ करना ज़रूरी है। मैं कल अस्पताल जाकर उससे मिलने लगी हूँ, माहा ने अपने इरादे से आगाह किया। अगर बीबी जान को पता लग गया तो? सवेरा फिक्रमंद होकर बोली थी। मुझे सुबह आठ बजे जगा देना। माहा उसके सवाल का जवाब दिए बिना लिहाफ सर तक तान कर सो गई थी।
अस्सलाम वालेकुम नाजिया आपी। ओपीडी की सीढ़ियां चढ़ते हुए उसे हनिया की कुलीग नजर आ गई थी। माहा ने लपक कर उसे जा लिया। माहा, तुम यहाँ कैसे? खैरियत? नाजिया उसे जानती थी, सो सलाम का जवाब देकर हैरत का भी इजहार किया। नाजिया के साथ खड़े उसके एक कुलीग की वजह से वो खुलकर अपने यहाँ आने का मकसद न बता सकी। बस सीधे स्वभाव ये पूछा था, डॉक्टर उमर हाशिम कहाँ होंगे? मुझे उनसे मिलना है। ओह, नाजिया खुशगवार अंदाज में हंसी थी। यूं कहो ना, होने वाले जीजा जी से मिलने आई हो। नाजिया की बात से पता चल गया था कि वो सारे किस्से से वाकिफ है। अल्लाह न करे कि डॉक्टर उमर मेरे जीजा जी बने। उसने कड़वा सा मुंह बनाया था। नाजिया उसकी बात सुनकर बौखला सी गई थी। ये हैं डॉक्टर उमर, तुम इनसे बात करो, मैं अभी आई। एक लम्हे के लिए बौखला तो माहा भी गई। क्या पता था नाजिया के साथ खड़ी हस्ती डॉक्टर मौसूफ की ही है। मैं हनिया आपी की कजन हूँ। डॉक्टर साहब की घूरती जांचती निगाहों से खाइफ होकर उसने फौरन तारुफ करवाया। मैं चाय पीने कैफे तक जा रहा था, आइए वहां चलकर बात करते हैं। उमर ज़हीन बंदा था, समझ गया था कि बात की नौइयत ऐसी होगी कि यूं सीढ़ियों पर खड़े खड़े बात नहीं हो सकेगी, सो उसे कैफे चलने की ऑफर की। माहा भी बिना किसी हिचकिचाहट के मान गई थी। डॉक्टर हनिया का मोबाइल कल से ऑफ है, वो आज ड्यूटी पर भी नहीं आई। मैं समझ तो गया था कि कल कमांडो एक्शन की तर्ज पर मेरे घर वाले जो रिश्ता जोड़ कर आए हैं वो सही से जुड़ा नहीं, कुछ न कुछ गड़बड़ जरूर है। मैं अभी नाजिया से इसी बारे में बात कर रहा था, वो हनिया की बहुत अच्छी दोस्त है, लेकिन फिर आप चली आई। आप डॉक्टर हनिया के घर से आई हैं, आप ही बताएं कि मसला क्या है। डॉक्टर उमर ने चाय के साथ स्नैक्स का ऑर्डर देकर उसे मुखातिब किया। वाह जी वाह, इसे कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। मसला आपका पैदा करता है और आप मुझसे पूछ रहे हैं कि मसला क्या है। माहा चटक कर बोली थी। डॉक्टर उमर के चेहरे पर एक लम्हे को खफीफ सी मुस्कुराहट दौड़ गई। लड़की काफी दिलचस्प मालूम होती थी। मुझे वाकई कुछ अंदाजा नहीं, जब ही तो मैं आपको यहाँ लेकर आया हूँ कि हम सुकून से बैठकर बात कर सकें। उमर ने उसे रसानियत से मुखातिब किया। आपके घर वालों ने मेरी दादी जान से गलत बयानी से काम लिया। उन्होंने कहा कि आप और हनिया भी एक दूसरे को पसंद करते हैं। मेरी दादी ने इसी बुनियाद पर रिश्ता पक्का कर दिया, हालांकि हनिया आपी आपको सख्त नापसंद करती हैं। माहा ने लगी लिपटी रखे बिना साफ साफ बात करने की ठानी थी। बात में जोर पैदा करने को हनिया की नापसंदीदगी का भी जिक्र कर दिया। उमर सर हिलाकर उसकी बात सुनता रहा।
आपको गलत फहमी हुई है। मेरे घर वालों ने कतन ऐसा ज़िक्र नहीं किया होगा। हनिया और मैं कई बरसों से एक दूसरे को जानते ज़रूर हैं, लेकिन ये रिश्ता सौ फ़ीसद मेरे घर वालों की पसंद पर तय होने जा रहा है। डॉक्टर उमर ने वजाहत ज़रूरी समझी थी। यानी आप हनिया आपी को पसंद नहीं करते? माहा ने तस्दीक करना चाहिए। हनिया बहुत अच्छी लड़की है, ऐसी लड़की जिसका खुद ब खुद एहतराम करने को जी चाहे। लेकिन मोहब्बत वोहब्बत का कोई चक्कर नहीं। इनफैक्ट हमारी एक और कुलीग की शादी में मेरे घर वालों ने हनिया को देखा, वो उन्हें बहुत पसंद आई। मैंने शादी का डिपार्टमेंट अपनी वालदा के सुपुर्द ही कर रखा था। इत्तेफाक से उनकी पसंदीदा लड़की मेरी कुलीग निकल आई। लेकिन मैंने अम्मी को कह दिया था कि रिश्ता आप खुद लेकर जाएँ। हनिया और मेरा रोज का आमना सामना होता है, अगर वहाँ से इनकार होता है तो मामला वहीं खत्म हो जाएगा। कम अज कम हमें एक दूसरे का सामना करने में झिझक तो महसूस नहीं होगी, इसलिए मैंने इस बारे में हनिया से तज़किरा तक न किया। मेरी दानिस्त में ये एक इंतहाई शरीफाना अमल है। आप जाने किस बुनियाद पर मुझसे जिरह करने आ गई। उमर के कहने पर माहा एक लम्हे को खामोश हो गई। उससे कोई जवाब न बन पड़ा था। अगर हनिया को इस रिश्ते पर ऐतराज है तो आप लोगों को कल ही इनकार कर देना चाहिए था। हनिया की मर्ज़ी के बगैर हाँ क्यों की? मेरी वालदा तो शायद उन्हें रिंग भी पहना आई हैं। हमारे घर में खुशियाँ मनाई जा रही हैं। आप लोगों को चाहिए कि मेरे घर वालों तक अपना इनकार पहुँचा दें। इसमें इतना परेशान होने की क्या ज़रूरत है? वो माहा की परेशानी भांप गया था, जब ही उसे रसानियत से मुखातिब किया। आप हमारे घर आकर मेरी दादी से वजाहत दें कि आपके और हनिया आपी के बीच कोई कमिटमेंट नहीं थी। आपकी दादी मेरी क्या लगती हैं भाई? वो हैरान हुआ। जब आप हनिया आपी को पसंद भी नहीं करते, रिश्ता टूटने से आपको कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, तो एक जरा सी वजाहत देने से आपका क्या जाता है? वो उस पर बिगड़ी थी। लगता नहीं हनिया आपकी कज़न है, वो इतनी कमगो है और आप? क्या मैं? माहा ने तुनक कर पूछा था। नाश्ते में हरी मिर्चों वाला ऑमलेट लेना बंद कर दें, अफाका होगा। चलता हूँ। चाय का आखिरी घूंट लेकर वो उठ खड़ा हुआ था। माहा हक्का बक्का होकर रह गई। अजीब बेनियाज सा बंदा था। वो जो कुछ सोच कर घर से आई थी, सिचुएशन उसके बिल्कुल बरक्स थी। मैं इतनी दूर से अपने घर वालों से छुप कर आपसे मिलने आई, आप मुझे यूँ छोड़कर चल पड़े। हैरानी और खफकी में खासा फजूल फिक्रा लबों से बरामद हुआ और अगर डॉक्टर उमर के चेहरे पर बेसाख्ता मुस्कुराहट न उभरती तो उसे पता भी न चलता कि वो क्या बोल चुकी है। ये मेरे ड्यूटी आवर्स हैं और वैसे भी मेरा ख्याल था बात क्लियर हो गई। डॉक्टर हनिया मुझे सख्त नापसंद करती हैं। आपकी दादी ने उनसे बिना पूछे मेरी अम्मी को हाँ कर दी। आप उल्टा मेरी जवाब तलबी करने पहुँच गईं। मैंने वजाहत कर दी कि इस मामले में मेरा कोई ताल्लुक ही नहीं। आपके घर वाले मेरे घर वालों से मिलकर बल्कि सिर्फ़ एक फ़ोन कॉल करके बात खत्म कर दें। So simple.
खैर, ये तो मैंने ऐसे ही बोल दिया था कि हनिया आपी आपको सख्त नापसंद करती हैं। दरअसल मेरी फुप्पो के बेटे हैं मुगीस भाई, वो हनिया आपी से बेहद मोहब्बत करते हैं। हनिया आपी भी उन्हें चाहती हैं, लेकिन ये बड़ी पाकीज़ा सी खामोश मोहब्बत थी। अब मेरी फुप्पो उन्हें बाज़ाब्ता तौर पर मुगीस भाई से मंसूब करने आ रही थी कि दरमियान में आपकी फैमिली टपक पड़ी। पता नहीं आपकी अम्मी वगैरह ने कुछ ऐसा कहा या फिर वाकई मेरी बीबी जान को गलत फहमी हुई। आप हमारी फैमिली हिस्ट्री से वाकिफ नहीं। बेचारी हनिया आपी को नाकर्दा गुनाह की सजा भुगतनी पड़ी है। मुझे आपसे सिर्फ इतनी सी फेवर चाहिए थी कि आपके घर वाले ये वजाहत कर दें कि वो ये प्रपोजल अपनी मर्जी और खुशी से लाए, आपकी और हनिया आपी की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं। माहा ने इस बार बहुत तहम्मुल, रसानियत और स्वभाव से बात की थी। बहुत बेहतर। और कोई हुक्म? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। और कोई हुक्म से क्या मुराद? पहले आपने मेरे कितने हुक्म मान लिए? माहा को जरा गुस्सा सा आया। पल पल मूड बदलती इस लड़की से मिलकर उमर को वाकई मजा आया था। उसका जी चाहा कि उसे थोड़ा सा मजीद गुस्सा दिलाकर उसके लबों से अपने लिए कुछ मजीद सुने, लेकिन उसने दिल की ख्वाहिश को दिल में ही दबा लिया था। आप बेफिक्र होकर घर जाइए, हनिया को भी तसल्ली दे दीजिए। हमारी तरफ से ये रिश्ता खत्म समझिए। मेरे घर वाले आपके घर वालों से राब्ता करके ये बात कर लेंगे। Thank you, thank you so much. आपने तो मसला ही हल कर दिया। अल्लाह आपको खुश रखे। इस बार माहा ने खुश होते हुए उसका शुक्रिया अदा किया। उमर मुस्कुरा दिया था। हनिया बुखार में फूंक रही थी। सवेरा उसके माथे पर पट्टियां रख रही थी। पास ही मुतफक्किर सी बीबी जान बैठी थी। डॉक्टर बाजवा को कब से फोन मिला रही हूँ, कोई फोन उठा ही नहीं रहा। घर पर कोई मर्द नहीं, किस तरह इसे डॉक्टर तक लेकर जाएं? बेसुध पड़ी हनिया को देखकर बीबी जान बुरी तरह परेशान हो रही थी। इसी परेशानी में उन्हें माहा से पूछना भी याद न रहा कि वो उनसे पूछे बिना कहाँ गई थी जो इतनी देर बाद वापसी हुई है। हनिया आपी दुनिया की वाहिद लड़की हैं जिन्हें बात पक्की होने की खुशी में बुखार चढ़ गया। माहा ने बीबी जान को कनखियों से देखते हुए कहा था। वो जवाब में कुछ न बोली थी। कितने घंटों से भूखी प्यासी कमरे में बंद हैं हनिया आपी, और हम ऐसे संगदिल लोग के वजह पूछने की जहमत भी गवारा न की। बीबी जान की खामोशी से शह पाकर माहा ने एक और तंज कर डाला। सवेरा उसे खामोश रहने का इशारा करती रही, मगर माहा ने उसके इशारों पर तवज्जो देना कतन जरूरी न समझा था। उसी लम्हे हनिया कराही थी। माहा लपक कर उसके पास गई। बुखार की शिद्दत से हनिया पर गुनूदगी छा रही थी। वो कुछ बड़बड़ाई थी। ये बड़बड़ाहट माहा की समझ में भी न आई, लेकिन उससे जरा फासले पर बैठी बीबी जान तक उस बड़बड़ाहट की ट्रांसलेशन पहुंचाना जरूरी समझा था। बीबी जान मुझ पर एतबार करें, उसने खुद कलामी के से अंदाज में हनिया की बात दोहराई थी।
क्या हो गया है हनिया भी होश करें, सब एतबार करते हैं आप पर। माहा ने जज्बाती होकर उसके गाल थपथपाए। सवेरा गहरी सांस अंदर खींचते हुए उसकी ओवर एक्टिंग मुलाहिजा कर रही थी। मिदहत बेटा पहुँच गई हैं। उसी लम्हे रहमत बुआ ने कमरे में झाँक कर इतला दी। बीबी जान एक पल को मुतफक्किर हुई थी, लेकिन अगले लम्हे ही वो पुरसुकून हो गई। चलो शुक्र है, डॉक्टर के पास ले जाने का मसला तो हल हुआ। मिदहत की गाड़ी में ले जाते हैं हनिया को। बीबी जान के पेश नजर इस वक्त सिर्फ और सिर्फ हनिया की बिगड़ती तबीयत थी। दूसरी तमाम बातें सहन से महव हो चुकी थीं। रहमत बुआ ने बताया, हनिया की तबीयत बहुत खराब है। क्या हुआ है हनिया को? मुतफक्किर और मदहोश मिदहत फुप्पो सीधी हनिया के कमरे में ही आई। उनके पीछे मुगीस का परेशान चेहरा नमुदार हुआ। जो होना था हो गया, अब आप लोग आए हैं तो सब कुछ सही हो जाएगा। माहा के सर से जैसे मनो टनो वजन उतर गया था और फिर वाकई सब कुछ सही हो गया था। माहा ने बिला वजह डॉक्टर उमर के पास जाने की जहमत की थी। अपनी खाला की मेहरबान बाहों का लम्स पाकर हनिया ऐसे टूट कर रोई के मिदहत को उसे संभालना दुश्वार हो गया। नवासी की उजड़ी बिखरी हालत देखने के बाद बीबी जान को मजीद किसी सफाई की जरूरत न थी। पशेमानी के शदीद एहसास ने उन्हें लपेट में ले लिया था, लेकिन हनिया चुप रह रहकर थक चुकी थी। उसने रो रो कर नानी को यकीन दिलाया था कि वो उसे गलत समझी हैं। डॉक्टर उमर से उसका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। आपने डॉक्टर उमर से मेरा रिश्ता तय कर दिया, मैं इस फैसले के खिलाफ नहीं जाऊंगी। मैं आपका हर फैसला मानूंगी बीबी जान, लेकिन आप मुझ पर एतबार तो करें। आपकी बेटी ने आपके एतमाद को ठेस पहुंचाई थी, लेकिन आपकी नवासी ने कोई ऐसा काम नहीं किया। आप नवासी पर एतबार करें और बेटी की खता माफ कर दें। अब तो मेरी माँ को मरे हुए भी इतना अरसा गुजर गया है बीबी जान। वो बिलक बिलक कर रो रही थी। बीबी जान से मजीद जब्त ना हुआ। उन्होंने नवासी को सीने से चिमटा लिया था। वो उसका मुंह चूम रही थीं, उसे प्यार कर रही थीं। उनकी आंखों से मुसलसल आंसू गिर रहे थे। गलती सिर्फ बच्चों से नहीं होती, गलती बड़ों से भी होती है। मुझे माफ कर दे मेरी बच्ची, मेरी मलिहा की निशानी। उन्होंने फिर उसे खुद से चिमटा लिया था। मिदहत और मुगीस मामले से लाइल्म थे और हैरान और परेशान से खड़े थे। क्या बात है बीबी जान, बताइए तो सही। और हनिया, तुम यूं रो रो कर क्यों हालत खराब कर रही हो? चलो डॉक्टर के पास। मिदहत ने पहले माँ और फिर भांजी को मुखातिब किया। मैं मेडिसिन ले लूंगी खाला, हनिया ने नकाहत भरे लहजे में जवाब दिया। उसकी आंखों में अब भी आंसू थे, लेकिन शायद ये खुशी के आंसू थे। बीबी जान का शफीक लम्स और मोहब्बत भरे बोसे। आज तो जिंदगी का खुशकिस्मत तरीन दिन था।
उवैस मियाँ नहीं आए? बीबी जान ने खुद को संभालने की कोशिश करते हुए मिदहत को मुखातिब किया। तलहा का प्रैक्टिकल था आज। निदा और तलहा कल अपने पापा के साथ पहुँच जाएँगे। मुझे तो मुगीस आज ज़बरदस्ती ले आया। कह रहा था जाने क्यों दिल बेचैन सा हो रहा है। शाम तक उस्मान भाई और नौशाबा भी पहुँच रहे हैं। मैंने उन्हें भी फ़ोन कर दिया था। मिदहत ने बताया था। बीबी जान महज हुंकारा भरकर खामोश हो गईं। हनिया को आराम करने दें। आइए, बाहर चलकर बात करते हैं। मिदहत बीबी जान को उनके कमरे में ले गईं। मुगीस भी माँ के पीछे गया था। अब बताएँ बीबी जान, क्या मामला है? मेरा तो दिल डूब रहा है। इतनी खुशी खुशी मैं आपके पास आई थी, उस्मान भाई को भी फ़ोन करके बुलवाया। हनिया क्या कह रही थी? आपने किससे उसका रिश्ता तय कर दिया? मिदहत मदहोश अंदाज में माँ को मुखातिब कर रही थी। मुगीस भी बेचैन होकर नानी की शक्ल देख रहा था। बीबी जान फिर रो पड़ी थी। मैं डर गई थी मिथत। माजी वाला किस्सा फिर ना दोहराया जाए। मैंने अपनी बच्ची का एतबार ना किया। अनजाने में फिर माजी वाली गलती दोहरा दी। हनिया से पूछा तक नहीं। शदीद रंज और गुस्से ने मेरी अकल सलब कर ली। बिना सोचे समझे उन लोगों को हाँ कर दी। लड़के की माँ हनिया को अंगूठी तक पहना गई। बीबी जान ने रोते हुए अपनी गलती का एतराफ किया। मिदहत और मुगीस को तो जैसे सांप सूंघ गया था। मैं हनिया को आपसे मांगने आ रही थी बीबी जान, और आपने किसी और को जबान दे दी। रंज, हैरत, अफसोस, क्या कुछ नहीं था मिदहत के लहजे में। मुगीस भी बेदम सा होकर सोफे पर बैठ गया। उसकी बेचैनी बेसबब नहीं थी। पशेमानी और पछतावे के शदीद एहसास के जेर असर बीबी जान रोए जा रही थीं। जब दरवाजे से कान लगाकर कार्रवाई सुनती माहा से मजीद ज़ब्त न हुआ और वो अंदर आ गई थी। प्लीज़, आप लोग इतनी टेंशन मत लें। बीबी जान ने गलत फहमी की बुनियाद पर उन्हें हाँ कह दी। अब तो बात क्लियर हो गई है। डॉक्टर उमर के घर वालों को इनकार कर देंगे। उसने सबको टेंशन से निकालना चाहा था। मिदहत हनूज सर पकड़े बैठी थी। मुगीस लब कुचल रहा था और आहनी आसाब वाली बीबी जान अब भी आँसू बहा रही थी। आपने वाकई उन्हें जबान दे दी बीबी जान? मिदहत अब तक बेयकीनी के आलम में थी। रिलैक्स पुप्पो, हम उनकी अंगूठी वापस करके अपनी जबान वापस ले आएँगे। माहा ने फिर तसल्ली दी थी, लेकिन कोई उसकी जानिब मुतवज्जा ही ना था। शाम को उस्मान और नौशाबा भी पहुँच गए थे। मामला उस्मान के इल्म में आया। खिलाफ तवक्का वो बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान न हुए थे। ये कोई ऐसा बड़ा मसला नहीं, जैसा कि बीबी जान ने बताया कि वो शरीफ, वजादार और खानदानी लोग हैं। हम सलीके स्वभाव से उनसे माजरत कर लेंगे। माना कौल से फिरना अच्छी बात नहीं, लेकिन जब ज़िंदगी भर का मामला हो तो महज कौल निभाने की खातिर अनचाहे रिश्ते जोड़ना सरासर हिमाकत है। हमें माजी की अलमनाक रिवायत से सबक सीखना होगा।
उस्मान ठोस लहजे में बोले थे। सबके तने आसाब जरा ढीले पड़े थे। उस्मान पहली फुर्सत में डॉक्टर उमर के यहाँ जाना चाहते थे, लेकिन उससे पहले उमर की वालदा अपनी बड़ी बेटी के हमरा खुद ही पहुँच गई थीं। डॉक्टर उमर ने अपनी कमिटमेंट निभाई थी। किस शाइस्तगी से उन लोगों ने बात की थी। हनिया की दोस्त नाजिया के ज़रिए पता चला कि आप लोगों को ये गलत फहमी हुई कि उमर और हनिया एक दूसरे को पसंद करते हैं, इसीलिए आप लोगों ने इकरार कर लिया। ऐसी कोई बात नहीं आंटी, हम हनिया से उसकी एक सहेली की शादी में मिले थे। हनिया हमें बहुत पसंद आई। इत्तेफाक से उस रोज ये तज़किरा करना भूल गए थे। इसके लिए हम माजरत ख्वाह हैं और वैसे भी रिश्ते आसमानों पर बनते हैं। अगर आप लोगों की रजामंदी नहीं है तो इस बात को यहीं खत्म समझिए। डॉक्टर उमर की वालदा ने बात मुकम्मल की तो ड्राइंग रूम में बैठे सब लोगों के दिलो दिमाग पर से भारी बोझ हट गया। मेहमानों को कोल्ड ड्रिंक सर्व करती माहा ने डॉक्टर उमर की अक्लमंदी को सराहा था। अगर वो लोग नाजिया का हवाला न देते तो ये वजाहत मुमकिन न होती कि उनके इल्म में सारा मामला कैसे आया और इस पहलू पर माहा बीबी ने गौर ही न किया था। बहरहाल एक बहुत बड़ी टेंशन का खात्मा हो गया था। ड्राइंग रूम में मौजूद मेहमान और मेजबान खुश दिली से एक दूसरे से गपशप करने लगे तो वह हनिया को ढूंढती ढूंढती घर के अकबी लॉन में पहुँच गई। हनिया को भी खुशखबरी सुनाना ज़रूरी था ना। उम्मीद है मेहमानों के जाते ही मिदहत फुप्पो आपको मुगीस भाई के नाम की अंगूठी पहना देंगी। बस अब आप मुगीस भाई को मनाने का तरीका सोचें, वो आपसे सख्त रूठे बैठे हैं। उसने हनिया को शरारती अंदाज में मुखातिब किया। हनिया ने नासमझी से उसे देखा था। अब इतनी अनजान मत बने, आप खुद ही तो कह रही थी कि बीबी जान अगर आपने डॉक्टर उमर से मेरा रिश्ता तय कर भी दिया तो मैं आपका फैसला कबूल करूँगी। बस आप मुझ पर एतबार करें। उसने हनिया के लहजे की नकल उतारी। मुगीस वाकई नाराज़ हैं क्या? हनिया को फिक्र दामनगीर हुई। नाराज़ हैं भी तो इतना फिक्र करने की क्या ज़रूरत है भाई? मुगीस भाई के कान में जाकर तीन लफ्ज बोल दें, खुद ही मान जाएँगे। उसने मुस्कुराते हुए राह सुझाई। कौन से तीन लफ्ज? हनिया ने उसे बुरी तरह घूरा था। माहा जरा गड़बड़ाई थी। अब मान भी जाए ना, बस यही तो बोलना है। उसने बात संभाली। हनिया के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। ये तीन नहीं, पाँच लफ्ज हैं, हनिया ने मुस्कुराते हुए तस्हीह की। अब और ना हटा दें, फिर तो तीन ही बचेंगे ना। माहा बीबी, अगर आप मुझे मौका दें तो मैं तीन, पाँच या सात लफ्ज खुद ही बोल लूँ। और ये डिसइंफॉर्मेशन क्यों फैला रही हैं कि मैं हनिया से नाराज़ हूँ? जाने कब मुगीस उसके पीछे आकर खड़ा हुआ था। उसने मुस्कुराकर माहा को मुखातिब किया। वो खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। जानती हूँ, आप हनिया आपी से नाराज़ हो ही नहीं सकते और इसमें कमाल आपका नहीं, हमारी हनिया आपी है ही इतनी अच्छी कि कोई उनसे नाराज़ हो ही नहीं सकता।
इतने बरसों से बीबी जान बिला वजह नाराज़ थी। शुक्र है आज इस नाराजी का भी खात्मा हुआ। वो हँसी थी। इतने में फूले सांसों के साथ सवेरा भी उसे ढूंढती हुई यहाँ पहुँच गई। माहा, तुम्हारा रिश्ता आया है, उसने माहा को फिलफौर इत्तला दी। कहाँ से? उसने हक्का बक्का होकर पूछा। डॉक्टर उमर के घर वालों ने अब तुम्हें प्रपोज किया है। सवेरा ने उसके हवासों पर बम गिराया था। अभी मैंने अधूरी बात सुनी, तुम्हें बताने के लिए आई थी, अब दोबारा वहीं जा रही हूँ। सवेरा तेज़ी से वापस मुड़ी थी, माहा भी उसके पीछे लपकी थी। हमें आपकी फैमिली बेहद पसंद आई है। हमारी ख्वाहिश है उमर का रिश्ता इसी खानदान की किसी बच्ची से जुड़ जाए। आगे आपका जो भी फैसला होगा हमें कबूल है। डॉक्टर उमर की डिसेंट सी वालदा ने जाते समय एक बार फिर सबको हैरान किया था। मेरी दो भतीजियाँ हैं, सवेरा की तो मंगनी हो चुकी, माहा के लिए अभी हमने कुछ नहीं सोचा, मिथत फुप्पो ने मतानत से कहा। जी जी माहा, हम माहा की ही तो बात कर रहे हैं, उमर की आपा पुरजोश हुई थीं। उसकी वालदा ने हल्का सा खंकार कर बेटी को मजीद पुरजोश होने से रोका। आप लोगों से मिलकर हमें भी बहुत अच्छा लगा। एक मुलाकात साहबजादे से भी कर लें, फिर बाहमी मशवरे से आपको जवाब से आगाह कर देंगे, उस्मान ने शाइस्तगी से जवाब दिया। जी जी जरूर। मुतमईन अंदाज में उन लोगों की वापसी हुई थी। ड्राइंग रूम में फिर गोल मेज कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हो गई। बहुत अच्छी सुलझी हुई फैमिली थी। उस्मान ने पहली राय दी थी और माशाअल्लाह हमारी बच्चियाँ इतनी प्यारी हैं कि लोग पहली निगाह में ही फरीफ्ता हो जाते हैं। महज चंद लम्हों के लिए माहा कोल्ड ड्रिंक सर्व करने अंदर आई थी और उन लोगों ने माहा को पसंद कर लिया। मिथत फुप्पो के ख्याल में सारा कमाल घर की बच्चियों की प्यारी प्यारी सूरतों का था। लोग वाकई अच्छे हैं, लेकिन अब कोई फैसला जल्दबाजी में मत करना और माहा से जरूर पूछ लेना, वो मेरी बहुत कटखनी पोती है, बीबी जान ने मुस्कुराकर बेटे को मुखातिब किया। उस्मान ने मुस्कुराकर असबात में गर्दन हिला दी। मुझे आज सुबह से मुँह धोने की फुर्सत नहीं मिली और मिथत फुप्पो का ख्याल है कि डॉक्टर उमर की माँ बहनों ने मुझे पहली निगाह में पसंद कर लिया। माहा को इस बयान की सदाकत पर रत्ती बराबर यकीन न आया था। उसे जब से ये बात पता लगी थी वो कमरे में बेचैनी से चक्कर काट रही थी। खैर सुबह तो तुम मुँह धोकर ही डॉक्टर साहब से मिलने गई थी। यकीनन उन्होंने ही अपनी अम्मी के सामने तुम्हारा नाम लिया होगा, सवेरा पुरयकीन लहजे में बोली। ये कोई बात है भला? हनिया आप ही से जुड़ा रिश्ता तोड़ने आए थे और मुँह उठाकर मेरा रिश्ता मांग लिया। बज़ाहिर तो वो बंदा ठीक ठाक लगता है, डॉक्टर है, पर्सनालिटी भी ठीक ठाक है, फिर आखिर उसे रिश्तों की ऐसी क्या कमी है कि जिस घर की एक लड़की से रिश्ता जुड़ते ही टूट गया, अगले दिन दूसरी लड़की का रिश्ता मांगने पहुँच गए।
कहना क्या चाहती हो? सवेरा ने पूछा। उस बंदे में यकीनन कोई ना कोई ऐसी खामी है जिसकी वजह से उसके घर वाले अजनबी और अनजान लोगों में ऐसे झटपट उसका रिश्ता तय कर रहे हैं। बीबी जान को बता दो कि मैं किसी मशकूक शख्स का साथ कबूल नहीं कर सकती। बात तो सही है, वो बंदा इतना काबिल डॉक्टर है, भला उसे रिश्तों की क्या कमी होगी। पहले हमारी भोली भाली सी हनिया आपी से रिश्ता जोड़ना चाहा। बीबी जान ने फौरी इकरार कर लिया तो उनकी इतनी हिम्मत बंधी कि आज हनिया आपी को छोड़कर तुम्हारा रिश्ता मांग लिया। उनका ख्याल होगा बगैर किसी छानबीन और जांच पड़ताल के हम इस बार भी हाँ कर देंगे। लेकिन तुम बहुत अक्लमंद हो माहा, जिस पहलू पर तुमने सोचा मेरा तो उस तरफ ध्यान ही न गया था। सवेरा ने न सिर्फ बहन की साजिशी थ्योरी से इत्तेफाक कर लिया था बल्कि उसकी अक्लमंदी को भी सराहा था। फखर से माहा की गर्दन तन सी गई। वाकई दूर और नजदीक में उससे अक्लमंद और कौन था। कल शाम को डैडी की वापसी है, फिर दस पंद्रह दिन से पहले वो कहाँ आ पाएंगे, इसलिए फिलहाल तो ये मामला मुलतवी समझो। इस अरसे में मैं डॉक्टर उमर की असलियत जान ही जाऊंगी। माहा के पास इस बारे में कोई वाज़ेह हिकमत अमली तो न थी, लेकिन उसे अपनी सलाहियतों पर पूरा भरोसा था। सवेरा ने बहन के पुरयकीन लहजे पर बहुत मुतासिर होकर उसे देखा। वो वाकई सब कुछ कर सकती थी। मिदहत फुप्पो की फैमिली वापस जा चुकी थी। उन्होंने हनिया और मुगीस की मंगनी के बजाय शादी की तारीख तय करवा ली थी। दो माह बाद उनकी शादी थी। हनिया के चेहरे पर बिखरा गुलाल देखकर बीबी जान अल्लाह का शुक्र अदा करते न थकती। माहा और सवेरा भी हनिया को मुगीस के हवाले से खूब ही छेड़ती। डॉक्टर उमर के घर वालों ने एक बार फिर फोन पर राब्ता करके बीबी जान को फैमिली समेत अपने यहाँ मदऊ किया था। उन्हें यकीन दहानी करवा दी गई कि उस्मान जब दोबारा चक्कर लगाएंगे तो जरूर उन लोगों को शर्फ मेजबानी बख्श दी जाएगी। हनिया माहा की साजिशी थ्योरी से इत्तेफाक ना करते हुए उसे मुसलसल डॉक्टर उमर की अच्छाइयां गिनवाती और उसके हक में कायल करने की कोशिश में लगी हुई थी। हनिया आपी, आप बहुत मासूम हैं, जमाने की चालाकियों से आप आगाह ही नहीं। हो सकता है कि आपकी बातें दुरुस्त हो और ये सब मेरा वहम हो, लेकिन मैं उस बंदे से सिर्फ एक बार मिली हूँ। जब तक उससे एक दो बार मजीद ना मिल लूं मेरा दिल मुतमईन नहीं होगा। उसने आखिर दिल की बात कह ही डाली। वैसे तो उमर खुद भी तुमसे मिलना चाह रहा है, लेकिन मैंने उससे कहा। हनिया ने बात अधूरी छोड़ी थी। चंद लम्हों के लिए कुछ सोचा, फिर दोबारा माहा को मुखातिब किया।
अगर चाहो तो कल हॉस्पिटल आकर मिल लो उससे। माहा ने भी थोड़ा सा सोचने के बाद धीरे से असबात में गर्दन हिला दी। मैं चार बहनों का इकलौता भाई हूँ। मेरे वालिद हयात नहीं, खानदान में मेरे वालिद ही सबसे बड़े थे। वैसे भी हमारे खानदान में मेरी बहनों के अलावा लड़कियों की खासी किल्लत है और फैमिली की सबसे बड़ी लड़की मुझसे चौदह साल छोटी है। ये वजह है कि मेरा फैमिली में रिश्ता तय नहीं हो सका। हनिया ने मुझे बताया था कि आप मेरे बारे में खासे तहफ़्फ़ुज़ात रखती हैं। मैं मरहलावार सब बातों का जवाब देने को तैयार हूँ। पूछिए, और क्या पूछना है? बहुत सुकून से कोहनिया मेज पर टिकाए वो माहा से मुखातिब था। बंदा साफ़ को था। माहा ये जानती थी, लेकिन वो छूटते ही पहली बात ये करेगा, ये उसने न सोचा था। वो दिल ही दिल में कुछ शर्मिंदा सी हुई। पता नहीं हनिया आपी ने इसे क्या कुछ पता डाला था। देखिए, डॉक्टर उमर, शादी ज़िंदगी भर का मामला है। दिल की पूरी तसल्ली के बगैर कोई रिश्ता कैसे जोड़ा जा सकता है? उसने बहुत मुदब्बर बनकर अपनी सफ़ाई दी। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। उमर ने भी संजीदगी से उसकी बात की तायीद की, लेकिन उसकी भूरी आँखें मुस्कुरा रही थीं। अपनी कुलीग्स लड़कियों के अलावा मेरी किसी लड़की से हेलो हाय नहीं। मोबाइल मैंने सिर्फ़ फ़ोन सुनने और अलार्म लगाने के लिए रख रखा है। सिगरेट में नहीं पीता। बड़ों का अदब करता हूँ, छोटों का लिहाज करता हूँ। मरीजों से बहुत खंदा पेशानी से पेश आता हूँ। ये तो मेरी कुछ अच्छाइयाँ हैं। हाँ उससे का कुछ तेज हूँ, लेकिन शायद साल में दो तीन बार ही आता है। खाने पीने में बहुत नखरे करता हूँ, लेकिन इसमें भी मेरा कसूर नहीं। इकलौता हूँ, इसलिए माँ बहनों ने बिगाड़ दिया और इसी इकलौतेपन की वजह से मेरी अम्मी और बहनें जल्द अज जल्द मेरे सर पर सहरा देखने की ख्वाहिशमंद हैं। मेरी शादी उन लोगों की ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश बन चुकी है। इसी जल्दबाजी में इन्होंने उसी रोज आपके घर वालों के सामने दूसरी बार मेरा रिश्ता पेश कर दिया। हालाँकि मैंने इनसे कहा था, यानी इस रिश्ते में आपकी मर्ज़ी शामिल नहीं? माहा ने उसकी बात काटी थी। माहा बीबी, आप नतीजा बहुत जल्द अखज कर लेती हैं। बात पूरी तो हो लेने दिया करें। वो जरा खफा हुआ था, फिर गहरी सांस अंदर खींचते हुए उसे दोबारा मुखातिब किया। एक जोक सुनाऊं आपको? बहुत संजीदगी से उसने माहा से पूछा, फिर उसके जवाब का इंतज़ार किए बिना शुरू हो गया। ट्रेन के एक कंपार्टमेंट में दो ही मुसाफिर थे। आधी रात का वक्त था। एक मुसाफिर ने दूसरे से पूछा, आपको भूतों पर यकीन है? दूसरे ने कहा, नहीं। ये सुनकर पहला मुसाफिर पलक झपकते में गायब हो गया। बहुत संजीदगी से उसने ये डरावना सा लतीफा सुनाया था। माहा को हँसी तो खाक आती, उसे तो सुनाने का मकसद भी समझ न आया था।
जिस तरह मुसाफिर को भूतों पर यकीन नहीं था, उसी तरह मुझे भी लव एट फ़र्स्ट साइट पर यकीन नहीं था। लेकिन जो मुसाफिर के साथ हुआ, वही मेरे भी साथ हुआ। किस मासूमियत से इजहार मोहब्बत फरमाया गया था, फिर भी माहा बुरी तरह बौखला गई थी। वो तो सिर्फ़ इन्वेस्टिगेशन करने आई थी। क्या खबर थी डॉक्टर मौसूफ इस तरह की बात भी कर सकते हैं। अब अगर आप चाहें तो मैं आपके साथ कोर्ट जाकर आपको बयान हल्फी भी तैयार करवा कर दे सकता हूँ कि मैं हरगिज़ किसी मशकूक सरगर्मी में मुब्तला नहीं। मेरे घर वालों ने आपके घर जाकर आपका रिश्ता मांगा। वो सिर्फ़ पहली निगाह की मोहब्बत का मामला है। इसके सिवा हमारे पस पर्दा अजाइम कुछ नहीं है। वो अब मुस्कुरा रहा था। माहा बीबी की सारी तेज़ी तरारी हवा हो गई। इन्वेस्टिगेशन जाए भाड़ में। उस शख्स की नरम नरम सी बोलती निगाहों का सामना अब माहा के बस की बात न थी। जब बीबी जान को पता चलेगा कि मैंने आपसे मुलाकात की है तो वो मेरा जो हशर करेंगी, आप जानते हैं? बस मैं अब चलती हूँ। उसने मेज पर धरा अपना हैंडबैग उठाया। उमर उसकी इतनी अचानक रवानगी पर हरगिज़ तैयार न था। उसने बौखला कर उसे रोकने की कोशिश की। आज मेरा ड्यूटी का ऑफ़ था। मैं इतनी दूर से घर वालों को बताए बगैर आपसे मिलने आया। आप मुझे यूँ छोड़कर कैसे जा सकती हैं? कमाल की याददाश्त थी उस बंदे की। ऐसे ही तो डॉक्टर नहीं बना था। अच्छा ऐसे खूनख्वार निगाहों से मत घूरें, बैठ जाएँ। और रही बात आपकी बीबी जान की तो कौन बताएगा उन्हें? सिर्फ़ हनिया आपकी यहाँ आमद से वाकिफ हैं। क्या आपको हनिया पर एतबार नहीं? वो पूछ रहा था। मुझे हनिया आपी पर एतबार क्यों ना होगा? और जहाँ तक बात है बीबी जान को बताने की तो उन्हें कोई और क्यों बताएगा? उन्हें मैं खुद बताऊँगी। बीबी जान वैसे तो हमारी दादी हैं, लेकिन वो मेरे लिए माँ की जगह हैं। माओ से हरगिज कोई बात नहीं छुपानी चाहिए। खुसूसन जब लड़कियाँ किसी को पसंद करने लगे तो सबसे पहले ये बात अपनी माँ को बतानी चाहिए। माँ राज़ी होगी तो मामले को मंतकी अंजाम तक वही पहुंचाएगी, और अगर माँ मना कर दे तो लड़कियों को बिना किसी जरह के माँ की बात मान लेनी चाहिए। माहा फलसफियाना मूड में आ चुकी थी। डॉक्टर उमर के चेहरे पर बेसाख्ता मुस्कुराहट उभर आई। तो गोया आप मुझे पसंद करने लगी हैं। पूरी तकरीर में उसे यही नुक्ता समझ में आया था। माहा फिर गड़बड़ाई थी। आप ऐवें अंदाजे मत कायम करें। वैसे भी मुझे डॉक्टर्स कतन अच्छे नहीं लगते। खुद को संभालते हुए उसने जरा बेनियाजी भरा जवाब दिया। ओह, तो गोया आपको अपनी हनिया आपी भी कतन अच्छी नहीं लगती? इस बंदे से तो बहस करना ही फजूल था, लेकिन आगे भी माहा थी। हनिया आपी मेरी कजन हैं और फिर लेडी डॉक्टर हैं। मैंने ये बात लेडी डॉक्टर्स के बारे में नहीं कही थी। क्या बरजस्ता जवाब था। उसने दिल में खुद को दाद भी दी थी।
अब आपकी खातिर मैं लेडी डॉक्टर तो बनने से रहा, उमर ने ठंडी सांस भरकर कहा और इस बार ना चाहते हुए भी माहा को हंसी आ गई। ये बंदा भी उसकी तरह बेतुकी बातें करने में माहिर है। अगर डैडी और बीबी जान इसे ओके कर देते हैं तो जिंदगी मजे में गुजरना थी और डॉक्टर उमर भी मुस्कुराते लबों के साथ बिल्कुल यही बात सोच रहा था। दोनों की निगाहें मिली और दोनों फिर हंस पड़े थे।
ये नॉवेल तो पहुंचा अपने इख्तिताम तक। अगर नॉवेल अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और फीडबैक देना हरगिज़ ना भूलें। बहुत जल्द मिलते हैं किसी नए नॉवेल के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।